हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम क्रांति और आज मैं अपने सभी बच्चों के लिए लेकर के आई हूं नया अध्याय, नया चैप्टर, मजेदार चैप्टर, काफी आसान सा चैप्टर जिसको और भी आसान बना करके हम अपनी इस कक्षा में पढ़ने वाले हैं। तो कौन सा चैप्टर है? ये है आपका छठा अध्याय जिसका नाम है वैद्युतचुंबकीय प्रेरण, electromagnetic induction जिसके नाम से हम जानते हैं इसको। और ये चैप्टर आपका बहुत ही मजेदार चैप्टर है और आपका जो आगे आने वाला चैप्टर है वो इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड रहेगा, इसलिए इस चैप्टर को आप लोगों को बहुत ही बहुत ही ध्यान से आप लोगों को पूरा अच्छे से पढ़ना है। और ये चैप्टर जो है आपका पिछले चैप्टर जो गतिमान आवेश और चुंबकत्व यानी कि चुंबक के बारे में आप लोगों ने जो भी कॉन्सेप्ट समझा है उस पर बेस्ड होगा आपका ये छठा अध्याय। और जो आपने कक्षा दसवीं में पढ़ रखा है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, उसमें आप लोगों ने वैद्युतचुंबकीय प्रेरण भी पढ़ा होगा, वहां पर वहां पर भी इस चैप्टर का आपको बेसिक्स मिलेगा। तो वो चीजें अगर आप लोगों की क्लियर रहेगी तभी आपको ये अध्याय जो है बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। ओके गाइस एवरीवन, जल्दी से फटाफट से सारे बच्चे ज्वाइन हो जाएंगे। कौन कौन बच्चे आ गए हैं, लगातार कमेंट्स आप लोगों के आ रहे हैं, देखकर काफी अच्छा लग रहा है आप लोगों के कमेंट्स देख करके। और जल्दी से इस वीडियो की लिंक आपको अपने सभी दोस्तों को शेयर कर डालना है, इंस्टा, WhatsApp, टेलीग्राम, हर जगह हर जगह आप लोगों को इस वीडियो की लिंक तुरंत अभी के अभी शेयर कर दो। शेयर ना, अभी शेयर करो। जो बच्चे नए आए हैं तो नए बच्चों के लिए मैं कहना चाहूंगी बेटा सबसे पहले आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकॉन हिट कर लेना है ताकि आप लोगों को क्लासेस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। और हर अध्याय की तरह इस अध्याय को भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम एनिमेशन के माध्यम से आसान करके आसान करके समझने वाले हैं। आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आएगा। और बिल्कुल आप लोग यहां पर भी देख पा रहे हो कुछ तो भी हो रहा है, है कि नहीं? यहां पर क्या हो रहा है? वैद्युतचुंबकीय प्रेरण हो रहा है। अच्छा, ये टॉपिक में हम लोग कौन-कौन से टॉपिक इस चैप्टर में हम कवर करने वाले हैं इसको भी हम थोड़ा बहुत देख लेते हैं, डिस्कशन कर लेते हैं इसके ऊपर। आप लोग देख पा रहे हो आ, इसके टॉपिक्स आप देख पा रहे हो। चुंबकीय फ्लक्स के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। जैसे हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स पढ़ा था, बिल्कुल उसी से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट आपका चुंबकीय फ्लक्स का भी रहेगा। फैराडे का प्रेरण का नियम, फैराडे का प्रेरण का नियम बहुत ही आसान, मजेदार, बिल्कुल आपको दिखाऊंगी मैं एनिमेशन के माध्यम से। और थोड़ा बहुत आप लोगों ने ये टेंथ में भी पढ़ा है, तो जल्दी से जब तक कि मैं आप लोगों को टॉपिक्स बता रही हूँ थोड़ा याद करो, अपने दिमाग को फ्लैशबैक पे लेकर के जाओ और याद करो क्या पढ़ा था। लेंज का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम आप लोगों को पढ़ना है। स्वप्रेरण के बारे में आप लोगों को पढ़ना है, स्वप्रेरण गुणांक मतलब कि स्वप्रेरकत्व, ये बहुत काम आने वाला है आप लोगों को प्रत्यावर्ती धारा में, तो इसका कॉन्सेप्ट आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए।
और इसके बाद समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व। तो बिल्कुल ये समतल वृत्ताकार कुंडली जो है ये वही कुंडली है जो आप लोगों ने गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व में बायोसेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग में जो आप लोगों ने पढ़ा था। इसके बाद आप लोगों ने एम्पियर के अनुप्रयोग में परिनालिका के बारे में पढ़ा था। तो परिनालिका का स्वप्रेरकत्व कितना होता है, कैसा होता है, ये भी हम लोगों को इस चैप्टर में देखना है। इसका मतलब आप लोगों का जो गतिमान आवेश वाला चैप्टर है वो भी आप लोगों का क्या है, इस चैप्टर से रिलेटेड है। आगे बढ़ते हैं, प्रेरक कुंडलियों का संयोजन। अब हम लोग यहाँ पर प्रेरक कुंडलियां देखेंगे। बिल्कुल प्रेरक कुंडलियां इस तरह से, इनका हम लोगों को क्या करना होगा, संयोजन करना होगा। जैसे हम लोगों ने विद्युत धारा वाले अध्याय में प्रतिरोध देखा था, फिर हम लोगों ने प्रतिरोधों का संयोजन किया। इसके पहले हम संधारित्र देखे थे, संधारित्रों का संयोजन किए। यहां पर प्रेरकत्व बिल्कुल प्रतिरोध और संधारित्र की तरह ही यहां पर हमारा प्रेरकत्व भी है, जिसका हम लोगों को यहां पर श्रेणी क्रम समानांतर क्रम संयोजन देखना होगा। अन्योन्य प्रेरण तथा प्रेरकत्व, तो जो प्रेरकत्व हम लोगों को प्रेरक कुंडलियों से जो मिलेगा, उस अगर दो दो प्रेरक कुंडलियों को हम पास में लेकर के आते हैं तो किस तरह से अन्योन्य प्रेरण, मतलब एक दूसरे के कारण किस तरह से प्रेरण होता है, वो हम लोगों को इस टॉपिक में देखना है। और इसके बाद आगे दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व, मतलब कि जैसे हम लोगों ने जो है पहले प्रेरकत्व देखा था यहाँ पर एक कुंडली में और एक परिनालिका में, उसी तरह से हम लोगों को यहाँ पर दो कुंडली में और दो परिनालिका में अन्योन्य प्रेरकत्व देखना है। ठीक है, इसके बाद हम लोगों को स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व में क्या संबंध होता है, इसका हम लोगों को पूरा जो है समराइज जो है बिल्कुल तुलना करके हम लोगों को यहाँ पर देखना है। समरी, गतिक विद्युत वाहक बल, गतिक विद्युत वाहक बल, ये आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके रिलेटेड आप लोगों को जो है क्वेश्चन आएगा, जो इलेक्ट मतलब आप जो ईएमएफ पढ़ोगे, ईएमएफ पढ़ोगे यहाँ पे आप लोगों को मोशनल ईएमएफ जिसको हिंदी में बोलते हैं गतिक विद्युत वाहक बल। इसके बाद भंवर धाराएं, भंवर धाराएं इसको अंग्रेजी में बोलते हैं एडी करंट्स। तो इसके रिलेटेड भी आप लोगों को, अगर आप कंपटीशन एग्जाम की बात करोगे तो आप लोगों को इन दो टॉपिक के रिलेटेड क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा कंपटीशन एग्जाम में। इसके अलावा आप लोगों को जो अन्योन्य प्रेरकत्व और स्वप्रेरकत्व, जिसको हम लोग जो है अन्योन्य प्रेरकत्व को एम से प्रदर्शित करते हैं और स्वप्रेरकत्व को हम लोग एल से प्रदर्शित करते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आप लोगों को एग्जाम में जो है मिलता है। तो इसलिए ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेंज लॉ का भी आप लोगों को क्वेश्चन एग्जाम में मिलता है। और देखो चैप्टर छोटा सा है पर इसके क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे खासे मिल जाएंगे, इसलिए आप लोगों को इस चैप्टर को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। ये चैप्टर हम एक ही लेक्चर में पूरा खत्म कर देने वाले हैं, तो ध्यान से आप लोगों को देखते जाना है, ध्यान से आप लोगों को देखते जाना है। ये चैप्टर को, ये चैप्टर को मैं आप लोगों का शुरू करूंगी बिल्कुल जहां से आप लोगों ने टेंथ में छोड़ा था। ठीक है, टेंथ में आप लोगों ने कहां से छोड़ा था तो मैं याद दिलाना चाहूंगी। याद करो सभी बच्चे, कमेंट के माध्यम से मुझे बताएंगे कहां पर छोड़ा था टेंथ में विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव में विद्युत चुंबकीय प्रेरण आपका एक टॉपिक था electromagnetic induction, क्या पढ़ा था उसमें, किसी को याद है? यस और नो? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे यस और नो। फैराडे का नियम एक एक्सपेरिमेंट था, क्या एक्सपेरिमेंट था कि हम लोगों ने क्या लिया था, एक परिनालिका जैसा इस तरह का कॉइल जो आप लोग देख रहे हो, मतलब एक तार को हम लोगों ने ऐसे गोल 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 क्या कर लिया था, बिल्कुल इस तरीके से जैसा यहाँ पर चित्र में फिगर में दिखाई दे रहा है, इस तरीके से हमने इसको लपेट लिया था और इसमें हमने इसको हम लोगों ने इस तरह से लपेट लिया था। और इसके पास जब हम क्या लेकर के आ रहे थे, एक, एक चुंबक को लेकर के आ रहे थे। एक चुंबक को जब हम इसके पास लेकर के आ रहे थे तो यहां पर इस कॉइल पर या फिर इस लपेटी गई कुंडली पर विद्युत धारा उत्पन्न हो रही थी। ये विद्युत धारा उस चुंबक को बार-बार ला, पास लाने और दूर ले जाने के कारण, पास लाने और दूर ले जाने के कारण प्रेरण से उत्पन्न हो रही थी। जैसे कि मैं आप लोगों को मोटिवेशन देती हूँ, राइट, मोटिवेशन देती हूँ तो क्या हो जाता है, जी जान में आग लग जाता है, बिल्कुल दिमाग में आग लग जाता है और आप जो है एकदम डट के पढ़ाई करते हो। कैसे पढ़ाई करते हो? एकदम डट के पढ़ाई करते हो, है कि नहीं? तो बिल्कुल जैसे आप लोग बिल्कुल एकदम डट के पढ़ाई करते हो, उसी तरीके से यहां पर जब चुंबक को आसपास में बार बार पास लाते हैं फिर दूर ले जाते हैं, पास लाते हैं तो दूर ले जाते हैं, तो वहां पर क्या होता है, विद्युत धारा जो है प्रेरण से उत्पन्न होता है, जिसको हम लोग यहाँ पर जो है फैराडे के नियम में पढ़ते हैं। तो इसको हम लोग अभी एनिमेशन के माध्यम से समझेंगे। रेडी गाइस एवरीवन? एनिमेशन के माध्यम से समझने के लिए कौन कौन बच्चे रेडी हो, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। ओके चलो वेरी गुड, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे सारे के सारे बच्चे। और मैं अब आप लोगों को फैराडे का जो एक्सपेरिमेंट है वो आप लोगों को दिखाने जा रही हूं। यहां पर आप लोग देख पा रहे हो एक कुंडली है, ठीक है, एक कुंडली है। अभी इसको हम रिलेट करेंगे बिल्कुल टेंथ से भी और जो गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व में हम लोगों ने पढ़ा वहां पर से भी, ठीक है। ये जो हम लोगों ने एक तार लिया है सिंपल, इस तार का जो बीच का हिस्सा है इसको इस तरीके से हम लोगों ने क्या कर दिया है, बिल्कुल लपेट दिया है, जैसे कि हम लोगों ने परिनालिका में पढ़ा था, ठीक है। इसको हम कॉइल भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, कॉइल भी बोलते हैं। परिनालिका में जैसे कुंडली भी बोलते हैं, परिनालिका में जैसा हम लोगों ने लपेट दिया था वैसा ही। परिनालिका के केस में हम लोगों ने क्या कराया था, परिनालिका के केस में हम लोगों ने यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाह करवाया था, ठीक है, विद्युत धारा प्रवाहित करवाया था, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हुआ था, जिसकी वजह से यहाँ पर जिसकी वजह से यहाँ पर जो है विद्युत धारा उत्पन्न हो रही थी और अंदर में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था। पर यहां पर हम लोग क्या करेंगे, पर यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यहां पर हम लोग जो है एक मतलब कि यहाँ पर हम लोगों ने एक डिफ्लेक्शन मेजर करने के लिए, मतलब कि विद्युत धारा का डिफ्लेक्शन किधर, मतलब दिशा को ज्ञात करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक लगा रखा है यंत्र। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस कुंडली के पास में देखो ये यंत्र हम लोगों ने रखा रखा है कि इसका जो विद्युत धारा को ये देखेगा, ये विद्युत धारा को देखेगा कितना इसमें चेंजेस आ रहा है, कितना परिवर्तन आ रहा है। और ये जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का कॉन्सेप्ट जो है फैराडे जी ने 19वीं शताब्दी में, 19वीं शताब्दी में इसका जो है बिल्कुल खोज किया था। और ये एक्सपेरिमेंट के अंतर्गत क्या हो रहा है अब आप लोगों को बिल्कुल देखते जाना है, ठीक है। बिल्कुल आप लोगों को एक कॉइल लेना है, बिल्कुल इस तरीके से क्या लेना है, एक कॉइल लेना है। और इस कॉइल के पास, इस कॉइल के पास हम लोगों ने एक जो है मतलब यहाँ पर विद्युत धारा को नापने के लिए एक यंत्र लगा रखा है। और इस कॉइल के पास, ठीक है, इस कॉइल के पास, इस कॉइल में हम लोग देखेंगे कि कितने बार हम लोगों ने कितने फेरों में इसको लपेटा है, ठीक है, कितने फेरों में लपेटा है। और देखो यहाँ पर विद्युत धारा को मापने के लिए हम लोगों ने कौन सा यंत्र लगा रखा है, जाहिर सी बात है यार विद्युत धारा को नापने के लिए अमीटर होता है। क्या होता है, अमीटर होता है। और इस कॉइल के पास एक छड़ चुंबक लेंगे हम लोग, इस कॉइल के पास एक छड़ चुंबक को बार बार हम लोग यहाँ पर लाएंगे और दूर करेंगे। छड़ चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो है किस तरीके से बनता है ये तो आप सभी को पता है, है कि नहीं, एक आप सभी को पता है। हम लोगों ने इस चुंबक का जो नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल, उसको हम लोगों ने इस कॉइल के तरफ रखा है और साउथ पोल को हम लोगों ने दूर की तरफ रखा है। चुंबकीय बल रेखाएं आप लोग यहाँ पर एनिमेशन में देख पा रहे हो, आप सभी को पता है कि कैसे बनती है चुंबकीय बल रेखाएं, ठीक है। अब हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, दूर किया। अब हम लोग क्या किए, इस चुंबक को पास लेकर के गए। देखो वहां पे क्या हो रहा है, देखो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो इसके फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, यहां पर आप लोगों को मुक्त इलेक्ट्रॉन्स आप लोगों को दिखाए जा रहे हैं। ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स जो है ये क्या करना कर, चालू करेंगे, गति करना चालू करेंगे, ठीक है। तो गति करेंगे तो इनकी दिशा क्या होगी ये हम लोगों को यहां पर अमीटर की रीडिंग से पता चलता जाएगा। जब हम लोग पास लेकर के आते हैं, ठीक है, जब हम लोग पास लेकर के आते हैं तो यहां पर जो विद्युत धारा की गति है वो आप लोगों का इस तरह से, ये जो ब्लू लाइन दिखाई दे रहा है, है ना, इस तरीके से क्लॉकवाइज, है ना, क्लॉकवाइज मतलब कि क्या बोलते हैं इसको, दक्षिणावर्त, ठीक है, इस तरह से घूमता है। और देखो दक्षिणावर्त घूम रहा है, घूम रहा है, देखो ब्लू कलर में दक्षिणावर्त। उसके बाद जब हम दूर लेकर के जाते हैं तो ये वामावर्त घूमने लगता है, वामावर्त घूमने लगता है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर जो है विक्षेप उत्पन्न हो रहा है। किसमें, विद्युत धारा में विक्षेप उत्पन्न हो रहा है। एक बार जो है बिल्कुल जब दक्षिणावर्त घूमेगा तो उसकी मात्रा बढ़ेगी, फिर उल्टा घूमेगा तो उसकी मात्रा घट के फिर नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ेगी, विपरीत दिशा में विक्षेप उत्पन्न होगा। और बिल्कुल कैसे हो रहा है आप लोग देख पा रहे हो। जब हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर, जब हम लोगों ने यहाँ पर जो है नॉर्थ पोल को हम लेके आए, ध्यान से समझना यहाँ पर किसको लेकर के आए, जब हम लोगों ने यहाँ पर नॉर्थ पोल को हम लोग लेकर के आए, है ना, मतलब कि उत्तरी ध्रुव को जब हम पास में लेकर के आए तो उत्तरी ध्रुव को पास में लाने से यहाँ पर क्या हुआ, इस तरीके से दक्षिणावर्त, और जब दूर ले गए तो वामावर्त। तो जब ये पास और दूर हम बार बार लेकर के जा रहे हैं, इसको ध्यान से देखना यहाँ पर, ठीक है, जब हम इसको पास और दूर लेकर के जा रहे हैं ना, तो ये मतलब कि ये दिशा बदल क्यों रही है, इसका कारण मैं आप लोगों को समझाती हूं। जैसे कि यहां पर चित्र में आप लोग देख सकते हो कि उत्तरी ध्रुव जब पास में आया ना, तो क्या होगा, उत्तरी ध्रुव जब पास में आया तो यहां पर इस कॉइल के इस दिशा में, जैसे कि परिनालिका में आप लोगों ने देखा था कि विद्युत धारा बहाने से क्या हो रहा था, यहां पर हम बैटरी लगाते थे अमीटर की जगह में, और बैटरी लगाने से यहां पर विद्युत धारा प्रवाहित होती थी, जिसकी वजह से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता था। यहां पर क्या हो रहा है, चुंबकीय क्षेत्र के को इस कॉइल के, इस कुंडली के पास में लाने के कारण इसमें विद्युत धारा उत्पन्न हो रहा है। ठीक उल्टा हो रहा है परिनालिका का, ठीक है, शेप परिनालिका के जैसा है, पर यहां पर चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव के कारण यहां पर क्या उत्पन्न हो रहा है, प्रेरण से विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। जैसे ही हम इसके उत्तरी ध्रुव को इस कॉइल के पास में लेकर के आते हैं तो यहां पर इसके इस डायरेक्शन में उत्तरी ध्रुव ही उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, उत्तरी ध्रुव उत्पन्न होगा। और आप लोगों को पता है कि जब समान ध्रुव होते हैं तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, और जब विपरीत ध्रुव होते हैं तो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो यहां पर प्रेरण के कारण, जब यहां पर प्रेरण के कारण, जब यहां पर प्रेरण के कारण, ठीक है, ध्यान से देखना, यहां पर प्रेरण के कारण जब विद्युत, हाँ ये मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी, जब यहां पर जो है क्या हो रहा है, बिल्कुल प्रेरण के कारण जब विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है तो यहां पर नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल मतलब इस कॉइल के पास नॉर्थ पोल बन रहा है, है ना, नॉर्थ पोल बन रहा है, और, और ये क्या करेगा, ये इसको प्रतिकर्षित करेगा, ठीक है, प्रतिकर्षित करेगा। इसका मतलब ये होगा कि जब इस चुंबक को, इस चुंबक को अगर हम लोगों को कॉइल के पास लाना होगा, इस चुंबक को हमको क्या करना होगा, अगर इस चुंबक को हमको कॉइल के पास लाना होगा तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल मेहनत, वर्क करना पड़ेगा, कार्य क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि भाई यहां पर क्या हो रहा है, उत्तरी ध्रुव बन रहा है और यहां पर प्रतिकर्षण होगा इनके बीच में, तो हमको वापस जबरदस्ती उसके पास लेकर जाना होगा, तो क्या करना पड़ेगा, कार्य तो करना पड़ेगा विरोध में, क्योंकि प्रतिकर्षण के विरोध में हम लोगों को कार्य करना पड़ेगा, जिसकी वजह से यहां पर क्या आएगी, ऊर्जा होगी। क्या होगी यहां पर, और ऊर्जा होगी, और यही ऊर्जा जो हम कार्य कर रहे हैं इसको पास में लाने के लिए, यही ऊर्जा यहां पर जो है विद्युत धारा के रूप में बदलती है। किसके रूप में बदलती है, विद्युत धारा के रूप में। मतलब कि अगर हम लोगों ने इसको पास लाने के लिए यांत्रिक, मतलब हम लोगों ने पास लाने के लिए यहां पे यांत्रिक ऊर्जा लगाया, मतलब कि बल लगाया, ठीक है, तो बल लगाया हम लोगों ने, ताकत लगाया, जिसके कारण जिसके कारण वो ऊर्जा जो है प्रेरित धारा में बदली, प्रेरित धारा में बदली, यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। और विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होने के कारण यहाँ पर इस कॉइल में क्या उत्पन्न हुआ, दक्षिणावर्त प्रेरित धारा उत्पन्न हुआ। ठीक है, बात समझ में आई, क्लियर है? और अच्छे से हम समझेंगे, इसको समझ जाओगे तो आगे के कॉन्सेप्ट आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम दूर लेकर के जाएंगे, मान लो, ठीक है, इसको हम क्या करेंगे, दूर लेकर के जाएंगे। देखो ये पास ला रहे थे तब, अब हम लोग जो है दूर लेकर के जाएंगे। ठीक है, क्या करेंगे हम यहाँ पर, दूर लेकर के जाएंगे। तो दूर लेकर के जाएंगे तो फिर इसके जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इसमें विक्षेप उत्पन्न होगा और दिशा बदल लेंगे। वो दूर लेकर के जाएंगे तो क्या करेंगे वो लोग, दिशा बदल लेंगे। अब की बार जब दिशा बदलेंगे तो आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर रेड कलर आप लोगों को दिखा रहा है, तो यहाँ पर प्रेरित धारा की दिशा बदल जाएगी। क्या हो जाएगी यहाँ पर, बिल्कुल प्रेरित धारा की दिशा बदल जाएगी। अब हम लोगों को दूर ले जाने के लिए काम करना पड़ेगा, मेहनत, क्योंकि दिशा बदल जाएगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नॉर्थ पोल के जगह साउथ पोल बन जाएगा। ठीक है, मतलब विपरीत पोल बन जाएगा। और विपरीत पोल बनने के कारण, मतलब कि विपरीत ध्रुव होने के कारण आकर्षण होगा, और आकर्षण होगा इसका मतलब जो है कि जो चुंबक है इस कॉइल से दूर जाना नहीं चाहेगा, हमको उसको दूर ले जाने के लिए मेहनत करना होगा। दूर ले जाने के लिए मेहनत करेंगे तो वहां पर भी हम क्या करेंगे, वहां पर भी हम ऊर्जा लगा रहे हैं। ठीक है, दूर ले जाने के लिए ऊर्जा लगा रहे हैं, तो अब की बार यांत्रिक ऊर्जा जो है प्रेरित धारा में बदलेगी, यांत्रिक ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा में बदलेगी। पर अब की बार हम लोगों को आकर्षण के विपरीत हम लोगों को क्या करना पड़ रहा है, मेहनत करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से यहां पर क्या होगी, इस कॉइल में जो धारा की दिशा है वो बदल जाएगी। धारा की दिशा बदलने के कारण फिर वहां पर क्या हो जाएगा, धारा की दिशा बदलने के कारण, है ना, वहां पर जो हम लोगों को विक्षेप मिल रहा था मीटर में, अमीटर में जो हम लोगों को विक्षेप मिल रहा था वो क्या हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, वो विपरीत हो जाएगा। तो ये मैंने आप लोगों को जो है क्या बताया, ये इसके बारे में जो मैंने अभी आप लोगों को बताया है, ठीक है, वो क्या है, वैद्युतचुंबकीय प्रेरण। ठीक है, वैद्युतचुंबकीय प्रेरण, ये जो एक्सपेरिमेंट फैराडे ने किया, इस एक्सपेरिमेंट के आधार पर, इस एक्सपेरिमेंट के आधार पर फैराडे ने क्या किया, दो प्रकार के नियम दिए। फैराडे ने क्या किया, दो प्रकार के नियम दिए। तो एक एक करके हम दोनों नियमों को पढ़ेंगे। ठीक है, तो फैराडे का जो पहला नियम है वो क्या कहता है, फैराडे का जो पहला नियम है वो क्या कहता है कि जब भी किसी बंद परिपथ में गुजरने वाले, है ना, जब भी किसी बंद परिपथ में गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। अब इस चुंबकीय फ्लक्स के बारे में भी मैं आपको समझाऊंगी, ठीक है, पर एक बार जो है इसके नियम को देख लो, ठीक है। तो चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है, परिवर्तन होता है, तो परिपथ में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। ठीक है, क्या प्रेरित होता है, विद्युत वाहक बल, मतलब कि जो विद्युत धारा प्रेरित होकर के जो हम लोगों को मिल रही थी वो विद्युत वाहक बल के कारण मिल रही थी। किसके कारण मिल रही थी, विद्युत वाहक बल के कारण मिल रही थी, जिससे परिपथ में प्रेरित धारा बहने लगती है। वही मैंने बताया ना, अभी मैंने आप लोगों को जो एनिमेशन बताया उसमें मैंने आप लोगों को सीधे सीधे ये बता दिया कि हम लोगों को रिजल्ट के रूप में क्या मिलता है, प्रेरित विद्युत धारा, जिसका कारण क्या होता है, जिसका कारण होता है ये विद्युत वाहक बल, ठीक है। और ये विद्युत वाहक बल का कारण क्या होता है, तो ये विद्युत वाहक बल का कारण ये होता है कि ये जो चुंबकीय फ्लक्स है इसमें जब परिवर्तन होता है तब, ठीक है। तो इसको भी समझ लेंगे अभी हम, ठीक है। यह धारा केवल तभी तक बहती है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन जारी है, मतलब कि अगर फ्लक्स में बार-बार जो है चेंजेस होता रहेगा तभी तक, तभी तक बस होगा क्या, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। अगर परिवर्तन होना बंद हो जाएगा, ठीक है, अगर परिवर्तन होना बंद हो जाएगा तो विद्युत वाहक बल भी नहीं मिलेगा। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए जैसे कि मैं आप लोगों को एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूंगी कि आप लोगों ने जैसे वेग में परिवर्तन के कारण हम लोगों को त्वरण मिल रहा था, है ना, तो जब तक कि वेग में परिवर्तन होता रहेगा तब तक के त्वरण मिलता रहेगा। अगर वेग में परिवर्तन होना बंद हो जाएगा, मतलब कि कोई भी गाड़ी किसी ना किसी वेग से चल तो रही है, पर अगर एक जैसे मतलब एक ही स्पीड में चलने लगी, अगर स्पीड में चेंज होना बंद हो गया तो वहां पे त्वरण नहीं मिलता। ठीक वैसे ही यहां पर भी हो रहा है, फ्लक्स को हम लोग प्रदर्शित करते हैं फाई से, और इस फाई में अगर जो है समय के साथ परिवर्तन होना अगर बंद हो जाएगा तो हम लोगों को जो है ये विद्युत वाहक बल नहीं मिलेगा, विद्युत वाहक बल भी मिलना बंद हो जाएगा। विद्युत वाहक बल मिलना बंद हो गया मतलब कि प्रेरित धारा भी नहीं मिलेगी। तो ये हम लोगों को विद्युत चुंबकीय प्रेरण के केस में प्रेरित धारा पाने के लिए हम लोगों को इस चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होना जरूरी है ताकि हम लोगों को जो है विद्युत वाहक बल मिल सके। ये क्या है आप लोगों का विद्युत वाहक बल, ठीक है। और उसके बाद चुंबकीय फ्लक्स बढ़ने पर विपरीत दिशा में, अब ये धारा की दिशा के बारे में हम लोग जो है एक बार समझ लेंगे, एक बार समझ लेंगे। पहले हम लोग सेकंड नियम को देख लेते हैं कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स की, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। अब ये जो पहला और दूसरा नियम है ना, इसको मैंने अभी आप लोगों को क्योंकि एक्सपेरिमेंट दिखाया ना, तो जस्ट मैंने आप लोगों को बताया कि दो नियम मिले, इसको और एक बार हम लोग समझेंगे, पर इससे पहले हम लोग जो है चुंबकीय फ्लक्स को एक बार और समझ लेते हैं, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स को एक बार और समझ लेते हैं, इसके बाद हम लोग वापस से हम लोग दोनों नियम को समझेंगे। फैराडे का एक्सपेरिमेंट आप लोगों को समझ में आ गया, ये आप लोगों ने दसवीं कक्षा में पढ़ा था, ठीक है। फैराडे का एक्सपेरिमेंट दसवीं कक्षा में पढ़ा था, तो मैंने वहां से रिलेट करके आपको पढ़ाना शुरू किया है। आगे अब हम लोग ट्वेल्थ का सिलेबस को डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले हम लोगों को ट्वेल्थ के सिलेबस को समझने के लिए चुंबकीय फ्लक्स को समझना होगा, ठीक है। तो ये चुंबकीय फ्लक्स क्या है, जैसे कि आप लोगों ने विद्युत फ्लक्स पढ़ा था, ठीक है, क्या पढ़ा था आप लोगों ने, विद्युत फ्लक्स। तो विद्युत फ्लक्स को भी हम लोग क्या कर रहे थे, फाई से प्रदर्शित कर रहे थे। विद्युत फ्लक्स को भी हम फाई से प्रदर्शित कर रहे थे।
यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स को भी आप लोगों को फाई से ही प्रदर्शित करना है। और ये जो विद्युत फ्लक्स था ये आप लोगों का विद्युत क्षेत्र की वजह से उत्पन्न हो रहा था। किसकी वजह से? विद्युत क्षेत्र की वजह से। ठीक इसी प्रकार से ये जो चुंबकीय फ्लक्स है आप लोगों का, ये जो चुंबकीय फ्लक्स है ये आप लोगों का चुंबकीय क्षेत्र की वजह से होगा। ठीक है, किसकी वजह से होगा? चुंबकीय क्षेत्र की वजह से। अब याद करो, विद्युत फ्लक्स को तो सभी को याद होगा कि वहां पर क्या हो रहा था कि मान लो कि कोई भी एक इस तरीके से क्या है, एरिया है, क्षेत्रफल है, पृष्ठ है, सतह है, ठीक है, कोई भी इस तरीके से अगर कोई सतह है और यहां पर से कितनी चुंबक, कितनी विद्युत बल रेखाएं गुजर रही है, तो इनकी जो संख्या थी, इन बल रेखाओं की जो संख्या थी, विद्युत बल रेखाओं की जो संख्या थी, यही आप लोगों का क्या कहला रहा था, यही आप लोगों का जो है विद्युत फ्लक्स कहला रहा था। ठीक है, विद्युत फ्लक्स कहला रहा था। विद्युत फ्लक्स को हम लोगों ने इस तरीके से पढ़ा था। अगर हम जो है ये विद्युत फ्लक्स और ये जो क्षेत्रफल सदिश हम लोगों ने पढ़ा था, इसके सदिश, ये क्षेत्रफल सदिश जो हम लोगों ने पढ़ा था, इन दोनों सदिशों के अदिश गुणनफल के बराबर होता है। ठीक है, चुंबकीय विद्युत फ्लक्स की बात हम कर रहे हैं और विद्युत फ्लक्स जो है इस तरीके से विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल सदिश, क्षेत्रफल सदिश किसको बोलते हैं, याद आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? क्षेत्रफल सदिश जो है, अगर मान लो कोई भी सतह है, अगर मान लो कोई भी सतह है, इस सतह के हम जो है बिल्कुल अभिलंबवत, किस तरीके से मैं आप लोगों को बता रही हूं, तो जैसे कि यहाँ पर एक पेज है, ठीक है, मान लो कि ये आप लोगों का क्या है, ये आप लोगों का सतह है, ठीक है, तो इसके लिए हम लोग अगर क्षेत्रफल सदिश देखेंगे तो इस तरीके से होता था आप लोगों का क्षेत्रफल सदिश सतह के अभिलंबवत। तो सतह के अभिलंबवत जो मैंने यहाँ पर लिया, मान लेती हूँ कि मैंने क्षेत्रफल सदिश को जो है डेल्टा ए से प्रदर्शित किया। दोनों ही यहाँ पर क्या है, ये जो विद्युत क्षेत्र और ये जो क्षेत्रफल सदिश दोनों ही सदिश राशि है। इन दोनों सदिश राशियों का जब हम क्या करते थे, अदिश गुणनफल करते थे, तो वहां से हम लोगों को इस सतह से कितनी विद्युत बल रेखाएं गुजर रही है इनकी संख्या हम लोगों को मिलती थी। और जब इसको हम सॉल्व करके लिखते थे तो इसको हम लोग जो है अदिश रूप में ई ए कॉस थीटा इस तरीके से लिखते थे, क्योंकि यहां पर जो क्षेत्रफल सदिश और विद्युत क्षेत्र के बीच में, क्षेत्रफल सदिश और विद्युत क्षेत्र के बीच में जो यहां पर कोण बन रहा था थीटा, ठीक है, इसी कोण से मतलब यहां पर हम लोग जो है सदिश और अदिश राशि को जैसे हम लोगों ने समझा था बिल्कुल गुणनफल को कैसे प्रदर्शित करते हैं, तो वहां से हम लोग जो है इसको प्रदर्शित कर रहे थे। इसको मैं डिटेल में ऑलरेडी बता चुकी हूं और ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी। अब मैं चुंबकीय फ्लक्स में आती हूं, तो सीधी सी बात है सेम आप लोगों का विद्युत फ्लक्स के जैसा ही है आपका चुंबकीय फ्लक्स। चुंबकीय फ्लक्स में क्या होगा, ये जो है आप लोगों का ये क्या है, ये आप लोगों का चुंबकीय क्षेत्र है, ये सतह है, ठीक है, ये क्या है, है सतह है। इस सतह से क्या हो रहा है, इस सतह से, इस सतह से कितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गुजर रही है, ठीक है, जैसे चुंबकीय विद्युत बल रेखाएं बन रही थी वैसे ही क्या बन रही है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बन रही है। तो यहां पर कितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो है इस सतह से होकर के गुजर रही है, इसकी संख्या चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। और यहां पर भी हम लोगों को क्या देखना पड़ेगा, क्षेत्रफल सदिश देखना पड़ेगा। तो मान लो मान लो कि जैसे कि यहाँ पर ये जो सतह है, बिल्कुल यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस तरीके से एक्स एक्सिस पर है मान लो, ठीक है, और यहाँ पर ये जो सतह है बिल्कुल इस तरीके से कैसा रखा हुआ है, अभिलंबवत, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे खड़ा रखा है, खड़ा रखा है और ये चुंबकीय बल रेखाएं गुजर रही है, ठीक है। तो क्षेत्रफल सदिश कैसा रखेगा, अभिलंबवत होगा। तो अभिलंबवत क्षेत्रफल सदिश का मतलब ये यहाँ पर दिखाया गया है, देखो ये क्षेत्रफल सदिश आप लोगों को दिखाया गया है अभिलंबवत, ठीक है। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जो है आपका जो चुंबकीय क्षेत्र है, आपका जो चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो है और जो आपका यहाँ पर क्षेत्रफल सदिश है, इन दोनों के बीच का जो थीटा कोण है वो क्या है, शून्य है। थीटा कोण है वो क्या है, शून्य है, ठीक है। तो बिल्कुल जैसे हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स के लिए सूत्र को लिखा था, ठीक वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स के लिए भी सूत्र लिखना होगा। और यहाँ पर जो चुंबकीय फ्लक्स के लिए सूत्र लिखोगे इसको भी आप लोगों को फाई अक्षर से प्रदर्शित करना होगा। ये आपका हो जाएगा क्या, चुंबकीय क्षेत्र बी, और यहाँ पर ये डेल्टा ए हो जाएगा क्या, डेल्टा ए हो जाएगा आप लोगों का क्षेत्रफल सदिश, ठीक है। क्या हो जाएगा, डेल्टा ए क्षेत्रफल सदिश। फिलहाल जो है इस तरीके से आ, बिल्कुल बल रेखाओं के अभिलंबवत खड़ी रखा हुआ है, ये बल रेखाएं जो है बिल्कुल गुजर रही हैं, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का थीटा जीरो है, पर आप लोगों को ये तो मैंने क्योंकि विद्युत फ्लक्स से रिलेट करके समझाया तो डायरेक्टली बता दिया, ठीक। अगर आप लोगों को मान लो कि कोई पूछता है परीक्षा में आप लोगों को लिखना है, तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, चुंबकीय फ्लक्स के लिए बिल्कुल ये जो है परिभाषा लिखोगे, चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र बी है जिसमें कौन सा क्षेत्रफल स्थित है, ये बिल्कुल ये वाला जो गोल आ, सफेद कलर का जो क्षेत्रफल है वो आप लोगों का तल यहाँ पर स्थित है, और ये तल कैसा है, बिल्कुल लंबवत है, किसके, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखा हुआ है, ठीक है। इस चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत सतह जो रखा हुआ है इससे कितना कितना चुंबकीय क्षेत्र रेखा गुजर रहा है, इसकी जो संख्या है वो क्या कहलाती है, चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। और बिल्कुल इसको अगर जो है आप लोगों को अगर सूत्र के रूप में लिखना है तो आप लोग जो है बिल्कुल इस तरह से लिखोगे, ठीक है। क्षेत्रफल सदिश भी आप लोगों को पता है। अगर हम क्या करेंगे इसके आगे, अगर हम क्या करेंगे इसके आगे इस सतह को अगर हम तिरछा कर देंगे, अगर मान लो कि लंबवत ना रख करके मान लो कि ऐसे ऐसे रख दूं या फिर ऐसे रख दूं, ऐसे रख दूं या फिर ऐसे रख दूं, जैसे हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स में पढ़ा था ठीक वैसे ही यहां पर भी हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। अगर मान लो कि मैंने यहां पर आ, बिल्कुल सतह को ना करके आप लोग क्या कर सकते हो, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा भी बदल सकते हो। जैसे कि आप लोगों ने, आप लोग यहां पर देख पा रहे हो, यहां पे आप लोग देख पा रहे हो ये जो है क्या है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा, ये बिल्कुल आप लोग ब्लैक कलर से यहां पर देख पा रहे हो, बिल्कुल ये आप लोगों की चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा आप लोगों को दिखाई दे रही है इस दिशा में।
ये चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा मैं ऐसे बना देती हूँ, बिल्कुल हम लोगों ने क्या किया है, इस चुंबकीय क्षेत्र रेखा मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा को हम लोगों ने यहाँ पर बदल दिया है, सतह की दिशा को बदलने के बजाय सतह अभी भी उसी तरीके से है जैसे रखी थी, और चुंबकीय बल रेखाएं इस तरह से गुजर रही है। तो अब जब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर देखो क्षेत्रफल सदिश तो जैसा हमारा था पहले वैसा ही यहाँ पर है, अभिलंबवत क्षेत्रफल सदिश, ये देखो बिल्कुल डेल्टा ए अभिलंबवत क्षेत्रफल सदिश। पर यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र है हमारा, चुंबकीय क्षेत्र बल रेखाओं की जो दिशा है इस तरीके से, और इनके बीच में क्या बन रहा है, अब एक तरह से थीटा कोण बन रहा है, ठीक है। ये जो थीटा कोण बन रहा है इसकी वजह से अब अगर आप लोगों को चुंबकीय फ्लक्स को रिप्रेजेंट करना होगा तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, ये बिल्कुल ये हो जाएगा इस तरीके से बी ए कॉस थीटा के रूप में। कॉस थीटा के रूप में कैसे हुआ, तो जाहिर सी बात है, सिंपल सी बात है कि यहाँ से अगर आप क्या लोगे, दो घटक लोगे, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, ये वाला घटक आपका बी साइन थीटा हो जाएगा और ये वाला घटक आपका क्या हो जाएगा, बी कॉस थीटा वाला घटक हो जाएगा, है कि नहीं। और आप लोगों को यहाँ पर जब यहाँ पर फ्लक्स निकालना है, चुंबकीय फ्लक्स मतलब कि किस सतह से कितनी बल रेखाएं, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गुजर रही है, उसकी संख्या अगर आप लोगों को निकालना है तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को गुणा करना पड़ेगा। तो आप लोगों को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स मिल जाएगा। लिखना है तो कैसे लिखोगे, किसी तल से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स उस तल के क्षेत्रफल तथा तल के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के घटक के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है, घटक के गुणनफल के बराबर होता है। ये आप लोग जो है कंक्लूजन में लिख सकते हो, कंक्लूजन में लिख सकते हो। ये जो लिखा था आप लोगों ने चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा लिखी थी, ठीक है, ये क्या है, चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा है। और जो अगला मैंने आप लोगों को बताया ये क्या है आप लोगों का कंक्लूजन, है ना, मतलब कि आखिरी में क्या मिला ये आप लोगों को बताना है। जल्दी से डायग्राम बना लो, दोनों ही डायग्राम जल्दी से बना लो फटाफट से, ठीक है। और बिल्कुल अब एक चीज ये भी है, अगर हम लोगों को जैसे कि यहाँ पर कैलकुलेशन करना है, है ना, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पूरे सतह के लिए ना करके, हम लोग पूरे सतह के लिए ना करके, जैसे कि ये जो क्षेत्रफल सदिश ले रहे हैं हम डेल्टा ए, ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं, ये छोटे से क्षेत्रफल के लिए अगर हम लेकर करें, जैसे कि हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स के लिए देखा था छोटे से क्षेत्रफल के लिए, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे इसको, बिल्कुल यहाँ पर छोटे से क्षेत्रफल के लिए ले रहे हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, इसको डेल्टा से लिख प्रदर्शित कर रहे हैं। किससे प्रदर्शित कर रहे हैं, डेल्टा से। अब ये छोटे से क्षेत्रफल से अगर हम लोगों को क्षेत्रफल सदिश यहाँ पे डेल्टा ए लिखे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर जो हमारा विद्युत फ्लक्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डेल्टा फाई, है ना। थोड़े अब इसका मान लो कि पूरे का निकालना है, तो पूरे का निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होता है, दोनों पक्षों में समाकलन करना होता है। तो आगे चल के अगर आप लोगों को कैलकुलेशन करने के लिए आएगा तो वहां पर आप इस तरीके से कर सकते हो। इसके रिलेटेड आप लोग क्वेश्चन भी देख सकते हो, क्विकली क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो। तो एक यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा हम ट्राई करते हैं सॉल्व करने का। क्या लिखा है यहाँ पर, zero point zero six metre square यहाँ पर क्षेत्रफल आप लोगों को दिया हुआ है, zero point zero six.
मीटर स्क्वायर, ठीक है, वाला वर्गाकार लूप, वर्गाकार लूप दिया हुआ है, ओके, ठीक है। इस पर क्या है, क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र 1.2 टेस्ला, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र कितना दिया हुआ है आप लोगों को, 1.2 टेस्ला, और चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है और इस तल, इसका तल क्षेत्र की दिशा से 30 डिग्री के कोण पर है, ठीक है। मान लो कि ये आप लोगों के क्षेत्रफल की दिशा है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से 30 डिग्री के कोण पर हमारा क्या रखा हुआ है, तल। इसका तल क्षेत्र की दिशा के 30 डिग्री के कोण पर रखा हुआ है, ठीक है। तो 30 डिग्री के कोण पर रखा हुआ है, मान लो कि वर्गाकार तल है तो इस तरीके से 30 डिग्री के कोण पर हम लोग बनाते हैं, ठीक है। अब हम लोगों को क्या निकालना पड़ेगा, इसका, इस तल का क्षेत्रफल सदिश निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तल का जो क्षेत्रफल सदिश है, ये जैसे कि मान लो आपका तल है, इसका क्षेत्रफल सदिश इसके अभिलंबवत होगा, है ना, ये हो गया डेल्टा ए, क्षेत्रफल सदिश हम लोगों ने लिख दिया। इसका मतलब क्या होगा कि यहां पर ये जो कोण है ये क्या हो जाएगा आप लोगों का 90 माइनस 30 डिग्री, मतलब कि 60 डिग्री। इसका मतलब चुंबकीय क्षेत्र के साथ ये जो क्षेत्रफल सदिश है वो कितने कोण पर है, 60 डिग्री के कोण पर है, ठीक है। तो जो हम लोगों को चुंबकीय फ्लक्स का फॉर्मूला मिला है बी ए कॉस थीटा, तो यहां पर थीटा का मान 30 डिग्री नहीं होगा, यही गलती बच्चे एग्जाम में करते हैं, तो इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। यहां पर जो थीटा का मान है, चुंबकीय फ्लक्स 1.2 और क्षेत्रफल 0.06 और कॉस 60 डिग्री, ये आप लोगों को रख के सॉल्व करना है और आप लोगों का आंसर आ जाएगा। चलो फटाफट से कर लो सॉल्व, कर लो भाई, सॉल्व कर लो फटाफट से। आया आंसर? कर लेना इसको, आप सॉल्व कर लेना, मैंने बता दिया है कि क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। अगला सवाल देख लेते हैं, चुंबकीय क्षेत्र यहां पर आप लोगों को दिया हुआ है, चुंबकीय क्षेत्र का मान B बराबर शून्य दशमलव तीन जे टेस्ला, ठीक है, B बराबर शून्य दशमलव तीन जे टेस्ला, और इसमें तार का एक लूप रखा गया है, तार का एक लूप रखा गया है, ये आप लोगों का क्या है, बिल्कुल ये इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र है। तार का लूप, तार का लूप किस डायरेक्शन में रखा गया है देखते हैं, क्षेत्रफल सदिश, ये देखो बिल्कुल ये आप लोगों को सदिश रूप में दिया हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पे कोण नहीं दिया है कि कितने कोण पे रखा हुआ है। अब सदिश रूप में दिया हुआ है तो आप लोगों को चुंबकीय फ्लक्स अगर ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करोगे, सदिश रूप में आपको दिया है तो इसका क्या करोगे, दो सदिशों का अदिश गुणनफल, दो सदिशों का अदिश गुणनफल कैसे करते हो आप लोगों ने पढ़ा होगा, जब आप लोगों ने सदिश पढ़ा होगा तब आप लोगों ने पढ़ा होगा, दो आई कैप प्लस पांच जे कैप माइनस तीन के कैप, क्या आएगा आंसर, दो सदिशों का अदिश गुणनफल करने पर क्या आएगा आंसर, जल्दी से बताएंगे कमेंट में, एवरीवन जल्दी से कमेंट में आंसर बताएंगे क्या आएगा आंसर।
तो बेटा इसका आंसर आप लोगों का सीधी सी बात है, यहाँ पर पांच तिया पंद्रह, ये एक दशमलव पांच जे, नहीं जे, जे गुण जे क्रॉस जे क्या होता है, वन होता है, तो ये एक दशमलव पांच है ना, एक दशमलव पांच आप लोगों का आंसर आएगा। अब ये बताओ कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या लिखेंगे? चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर, जैसे कि आप लोगों का विद्युत फ्लक्स का मात्रक होता था, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक भी आप लोगों को क्या लिखना है, वेबर में लिखना है। ठीक है, अब यहाँ पर दो, दो सदिशों का अदिश गुणनफल हो रहा है और ये जो राशि हम लोगों को मिल रही है ये कैसी राशि मिल रही है हम लोगों को, अदिश राशि मिल रही है। ठीक है, तो ये छोटी छोटी बातें आप लोग खुद से कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अब हम लोगों ने चुंबकीय फ्लक्स को तो समझ लिया, अब वापस से हम आ जाते हैं फैराडे के प्रथम नियम और सेकंड नियम से। दोबारा से आप लोगों को समझा रही हूं, दोबारा से समझा रही हूं, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना है, ध्यान से आप लोगों को सुनना है कि जब किसी बंद परिपथ से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स, मतलब कि जैसे कि बंद परिपथ की अगर बात करें तो जैसे कि मैंने ये परिपथ बनाया, इस परिपथ से कितनी, मतलब कि कितनी बल रेखाएं गुजर रही है, कितनी बल रेखाएं गुजर रही है, यही हमारा क्या मिल रहा था हम लोगों को, चुंबकीय फ्लक्स मिल रहा था। तो किसी बंद परिपथ से, जैसे इसके आगे जब हम लोग इस तरीके से क्या लेंगे, कॉइल लेंगे, ठीक है, तो ये कॉइल जो होंगे क्या होंगे, बिल्कुल ही यहाँ पर जो है इनका परिपथ हम लोगों ने क्या कर रखा है, यहाँ पे हम लोग अमीटर लगा देंगे और इसको हम लोगों ने परिपथ को क्या कर रखा है, बंद कर रखा है। ठीक है, तो किसी बंद परिपथ से, ठीक है, किसी बंद परिपथ से कितना चुंबकीय फ्लक्स गुजर रहा है, ठीक है, और इस गुजरने वाले में फ्लक्स में परिवर्तन कितना हो रहा है। देखो अब परिवर्तन कब होगा, जब हम लोग क्या करेंगे, बार बार इस चुंबकीय क्षेत्र को बार बार क्या, देखो सतह को तो हम लोग इसके क्षेत्रफल को तो बदल नहीं सकते, इसका क्षेत्रफल तो वही रहेगा, है ना, क्षेत्रफल वही रहेगा। हम लोग किसको बदल सकते हैं, तो हम लोग बदल सकते हैं अपने इस चुंबकीय क्षेत्र को। चुंबकीय क्षेत्र को क्या करेंगे, बार बार चेंज करेंगे, बदलेंगे। तो चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव की वजह से हमारा क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव की वजह से यहां पर ये हम लोगों का बदलेगा, ये बदलेगा। तो जब ये बदलेगा फ्लक्स तो किसके साथ बदलेगा, समय के साथ बदलेगा। ठीक है, तो ये क्या है, जब बदलेगा तो ये क्या है, फ्लक्स में परिवर्तन, फ्लक्स में परिवर्तन को हम लोग इस तरह से लिखेंगे। ठीक है, इस तरह से देखो ध्यान से सुनते जाओ, मैं गारंटी दे रही हूं कि आप लोगों को एक एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से आसान भाषा में, आपकी भाषा में मैं आप लोगों को समझाऊंगी। फ्लक्स में परिवर्तन समझ में आ गया। तो क्या होता है, किसी बंद परिपथ में गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है, जब परिवर्तन होता है तो परिवर्तन के कारण परिपथ में परिपथ में क्या उत्पन्न होता है? विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है प्रेरण के कारण। जैसे कि मैं आप लोगों को जब मोटिवेट करती हूं तब आप लोगों के दिमाग में करंट दौड़ता है और आप लोग क्या कर पाते हो? पढ़ाई कर पाते हो। उसी तरीके से हम लोग क्या कर रहे हैं, किसी बंद परिपथ में जब क्या कर रहे हैं, चुंबकीय फ्लक्स में यहाँ पर क्या कर रहे हैं, समय के साथ परिवर्तन कर रहे हैं, तो इसकी वजह से क्या उत्पन्न हो रहा है? इसकी वजह से विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है। विद्युत वाहक बल, ये विद्युत वाहक बल के बारे में हम लोगों ने जो है विद्युत धारा वाले चैप्टर में पढ़ा था, याद होगा आप लोगों को विद्युत वाहक बल किसको बोलते हैं, ठीक है। विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है और इस विद्युत वाहक बल की वजह से क्या हो रहा है, इस परिपथ में विद्युत धारा प्रेरित हो रही है, ठीक है। ये विद्युत धारा किसके कारण प्रेरित हो रही है? तो इस चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण यहाँ पर क्या हो रही है, विद्युत धारा जो है प्रेरित हो रही है, ठीक है। अब इसके बाद ये प्रेरित धारा बहने लग गई। धारा केवल तभी तक बहेगी, धारा केवल तभी तक बहेगी जब तक कि क्या होगा, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा। अब चुंबकीय फ्लक्स में, अब चुंबकीय फ्लक्स बढ़ेगा, चुंबकीय फ्लक्स बढ़ने पर विपरीत दिशा में धारा उत्पन्न होगी, मतलब कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन अगर बढ़ेगा, ठीक है, तो धारा कैसी उत्पन्न होगी, विपरीत दिशा में। अगर ये चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन जो है घटेगा, मतलब चुंबकीय फ्लक्स जब घटेगा तो क्या होगा, समान दिशा में धारा उत्पन्न होगी, समान दिशा में धारा उत्पन्न होगी, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स जब बढ़ेगा, चुंबकीय फ्लक्स जब बढ़ेगा तो क्या हो रहा है, विपरीत दिशा में यहाँ पर विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है, घट रहा है तो समान दिशा में। एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किसके हुआ कारण हुआ, यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाओं में जब हम परिवर्तन करेंगे तब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, जिसके कारण क्या हो रही है, विद्युत वाहक बल जैसे प्रेरणा प्रेरित होकर उत्पन्न हो रहा है, और इस विद्युत वाहक बल के कारण जो है धारा उत्पन्न हो रही है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को पता है कि विभवांतर लगाते हैं तो विभवांतर के समानुपाती क्या उत्पन्न होता है, विद्युत धारा उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर विद्युत वाहक बल के कारण विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है, ठीक है, क्योंकि जो हमारा ई समानुपाती होता है किसके, धारा के, इसी वजह से विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने के कारण यहाँ पर विद्युत धारा भी प्रेरित होकर के उत्पन्न हुई, ठीक है। अब ये हुई, अब ये धारा कब तक उत्पन्न होगी, जब तक कि हम लोग क्या कर रहे हैं, जब तक कि हम लोग फ्लक्स में परिवर्तन कर रहे हैं। अगर हम लोग समय के साथ फ्लक्स में परिवर्तन करना बंद कर दे, अगर परिवर्तन जो है, अगर फ्लक्स मौजूद रहेगा, फ्लक्स मौजूद रहेगा पर उसमें परिवर्तन नहीं होगा, है ना, चेंज नहीं होगा, ठीक है। फ्लक्स में परिवर्तन अगर शून्य हो जाएगा तो कोई भी प्रकार की विद्युत धारा नहीं उत्पन्न होगी, विद्युत धारा का मान क्या हो जाएगा, बिल्कुल जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विद्युत धारा का मान जो है बिल्कुल जीरो हो जाएगा। इस वजह से फ्लक्स में परिवर्तन होना जरूरी है प्रेरित विद्युत धारा के लिए, ठीक है। प्रेरित विद्युत धारा को हम जो है छोटे आई से प्रदर्शित कर रहे हैं, इस तरीके के आई से प्रदर्शित कर रहे हैं। हाँ, अब इसमें दिशा की बात हो रही है तो अगर क्या होगा कि फ्लक्स जो है बढ़ेगा तो क्या हो रहा है, विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में प्रेरित धारा, है ना। और फ्लक्स जब घटेगा तो क्या हो रहा है, समान दिशा में, समान दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होगी। यही क्या लिखा है, प्रथम नियम में लिखा है। तो प्रथम नियम को मैंने यहां पर आप लोगों को समझा दिया है। अब हम द्वितीय नियम की बात करते हैं। तो द्वितीय नियम को समझ लेते हैं कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स की संख्या में परिवर्तन के अनुक्रमानुपाती होता है। किसके अनुक्रमानुपाती होता है? फ्लक्स में परिवर्तन के अनुक्रमानुपाती होता है। जाहिर सी बात है यार कि फ्लक्स में परिवर्तन के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ, तो जो विद्युत वाहक बल का मान है वो किसके, किस पर निर्भर करेगा? फ्लक्स में कितना समय के साथ परिवर्तन हो रहा है उसके ऊपर निर्भर करेगा। जितना समय के साथ परिवर्तन होगा उसी समान अनुपात में क्या होगा, उसी समान अनुपात में यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। और ये जो विद्युत वाहक बल है जो प्रेरित होकर के इस विद्युत फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न हो रहा है, ये किस, ये, ये जो है किसके समानुपाती होगा? ये आप लोगों की विद्युत धारा के भी समानुपाती होगा, क्योंकि जितना विद्युत वाहक बल प्रेरित होकर उत्पन्न होगा प्रेरित धारा भी उतनी ही उत्पन्न होगी। दिशा की बात हम लोगों ने जो है पहले नियम में देख लिया था। दिशा की बात हम लोगों ने क्या किया था, पहले नियम में देख लिया था। और यहाँ पर जब हम समानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तो इसको हम लोग जो है minus D phi by D T से लिखते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो प्रेरित विद्युत धारा है वो आप लोगों की विपरीत दिशा में क्यों उत्पन्न हो रही है, ठीक है। जब फ्लक्स बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, जो आई है प्रेरित विद्युत धारा है विपरीत दिशा में उत्पन्न हो रही है, विपरीत दिशा में, है ना। और जब फ्लक्स जब घट रहा है तो समान दिशा में प्रेरित धारा समान दिशा में उत्पन्न हो रही है। इसका कारण यही है, यहां पर ये जो माइनस चिन्ह लग रहा है वो इसी के कारण लग रहा है, ठीक है, किसी के कारण लग रहा है, माइनस चिन्ह, माइनस चिन्ह जो है इसी के कारण लग रहा है। इसको हम लोग जो है लेंज के नियम में भी पढ़ेंगे आगे चल करके। फिलहाल आप जो है प्रथम द्वितीय नियम को जल्दी से लिख लो, प्रथम नियम और द्वितीय नियम को जल्दी से लिख लो। लिख लिया? ओके, द्वितीय नियम को भी लिख लो जल्दी से फटाफट। चलो इसके बाद ये परिभाषा में हम लोगों ने किसी बंद परिपथ के लिए पढ़ा था, मतलब किसी एक बंद परिपथ के लिए पढ़ा था, ठीक है। किसके लिए पढ़ा था? किसी एक पर, बंद परिपथ के लिए हम लोगों ने पढ़ा था। पर हम लोगों ने जो फैराडे का एक्सपेरिमेंट देखा है, फैराडे के एक्सपेरिमेंट में हमारे पास बहुत सारे बंद परिपथ थे, मतलब इस तरह की क्या थी हमारे पास, इस तरह की कुंडली थी, है ना, इस तरह की कुंडली थी। तो यहाँ पर जो है बहुत सारे बंद परिपथ है, मतलब कि फेरों की संख्या है यहाँ पर कितने, मान लो कि यहाँ पर एन फेरों की संख्या है, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने किसी एक बंद परिपथ के लिए देखा, अगर बहुत सारे बंद परिपथ हो, मतलब कि फेरों की संख्या ज्यादा हो, एक से अधिक हो, तो वहां पर विद्युत वाहक बल का मान क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus N D phi by D T हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, minus N D phi by D T. N क्या है, कुंडली में कितने फेरों की संख्या है वो यहां पर निर्भर करती है, ठीक है। इसके अलावा अब ये जो बंद परिपथ है, ये जो बंद परिपथ है, अब इस ये तार है, आखिरकार आखिरकार तो है तार, तो इसमें क्या होगा, कुछ ना कुछ प्रतिरोध भी होगा। क्या होगा, कुछ ना कुछ प्रतिरोध भी होगा। तो ये जो प्रेरित विद्युत धारा है, ये जो प्रेरित विद्युत धारा है जो मैंने आप लोगों को बताया था विद्युत वाहक बल के समानुपाती होगा, ये प्रेरित विद्युत धारा यहाँ पर क्या होगा, विद्युत वाहक बल बटे जो इस कॉइल में, इस कुंडली में जितना प्रतिरोध होगा ई बटे आर, इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं। अब यहाँ से अगर हम विद्युत वाहक बल का मान यहाँ पर रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एन बटे R D phi by D T, इस तरीके से भी आप लोग इसको लिख सकते हो, ठीक है। और इस ये फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया है, पर कॉन्सेप्ट के आधार पर ही हम लोगों ने फॉर्मूला लिखा है, याद करने की कुछ भी जरूरत नहीं है, पर इसके रिलेटेड आप लोगों को क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आप लोगों को पूछा जा सकता है, ठीक है। अब जाहिर सी बात है विद्युत धारा है तो यहाँ पर एम्पियर होगा, और ये विद्युत वाहक बल है तो यहाँ पे क्या होगा, वोल्ट होगा, फ्लक्स है तो वेबर होगा, और चुंबकीय क्षेत्र है तो वेबर पर मीटर स्क्वायर। सबका मात्रक याद है कि नहीं? यस और नो लिख लिया तो जल्दी से कमेंट में बता दो, लिख लिया तो जल्दी से कमेंट में बता दो। अच्छा, ये जो आई है, ये जो विद्युत धारा है, तो यहाँ पर फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है, है ना, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। पर कहीं ना कहीं यहाँ पर मैं आप लोगों को छोटा सा बॉक्स बना करके बताना चाहूंगी। एक और चीज आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जब आप लोगों ने विद्युत धारा पढ़ा था तो ये विद्युत धारा किसके कारण उत्पन्न हो रही थी, समय के साथ जो आवेश में परिवर्तन हो रहा था उसके कारण। ये सामान्य विद्युत धारा आई है, ये क्या है, सामान्य विद्युत धारा आई है, ठीक है, सामान्य विद्युत धारा आई। पर यहां पर अगर हम प्रेरित धारा की बात करें, ठीक है, प्रेरित धारा की बात करें तो यहां पर क्या हो रहा है, विद्युत वाहक बल के कारण, फ्लक्स में परिवर्तन के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ और फ्लक्स में परिवर्तन के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ, जिसके कारण यहाँ पर प्रेरित धारा उत्पन्न हुई। तो ये प्रेरित धारा के कारण यहाँ पर जाहिर सी बात है कि आवेश, आवेश भी, आवेशित भी होगा, है ना, आवेशित भी होगा। तो अगर हम यहाँ पर I D T, मतलब कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस समय को इधर पक्षांतर कर देंगे, समय को क्या करेंगे, पक्षांतर कर देंगे, तो यहाँ पर से हमारे को क्या मिल जाएगा, आवेश का मान मिल जाएगा, ठीक है, आवेश का मान मिल जाएगा कि इस प्रेरित विद्युत धारा में कितना आवेश है। ये भी हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो ये भी आप लोगों को पूछ सकता है, और यहाँ पर ये भी आप लोगों को पूछ सकता है। यहाँ पर जैसे आप लोगों ने क्या किया है, प्रेरित धारा का मान रखा है, तो इसके लिए अगर आपको आवेश पूछेगा तो आवेश पूछेगा तो क्या करोगे आप, बिल्कुल ऐसे कर दोगे इस तरीके से, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो, आप लिख लो फटाफट से, फॉर्मूला को हम समराइज कर लेंगे, बिल्कुल समराइज कर लेंगे। जब आगे चल करके जब आपका एग्जाम टाइम आएगा तो उस, इस टाइम पे हम लोग ऑब्वियसली One Shot हर चैप्टर के हम देखते हैं, तो बिल्कुल उस समय भी देखेंगे, पर फिलहाल आप लोगों को समझना है, खुद से भी आप लोगों को नोट्स बनाने के साथ साथ शॉर्ट नोट्स भी आप लोगों को जो है बिल्कुल बनाते रहने चाहिए, ठीक है। अब हम आ जाते हैं कहाँ पर, लेंज के नियम पे। कहाँ पे आ गए हम, लेंज के नियम पे आ गए। तो लेंज का नियम क्या कहता है, लेंज का नियम क्या कहता है, तो बिल्कुल ये मैंने आप लोगों को जो फैराडे का एक्सपेरिमेंट आप लोगों को दिखाया था, तो वहां पर भी मैंने आप लोगों को पूरा थ्योरी, पूरा कहानी आपको समझा दिया था। अब यहां पर मैं दोबारा से आप लोगों को समझा रही हूं, ठीक है। जो आप लोगों ने ये E बराबर minus D phi by D T देखा, ठीक है, यहाँ पर ये जो माइनस साइन होता है ये किसके कारण होता है? लेंज लॉ के कारण होता है, लेंज के नियम के कारण होता है। लेंज का नियम क्या कहता है एक बार हम देख लेते हैं परिभाषा में कि इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार किसी परिपथ में जो प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही है, ठीक है, मान लो कि ये परिपथ है और इस परिपथ में क्या हो रहा है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, चुंबकीय फ्लक्स में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, D phi by D T, जिसकी वजह से क्या उत्पन्न हुआ, विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ, जिसकी वजह से प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो गई। तो यहाँ पर जैसे कि मान लो कि ये विद्युत धारा उत्पन्न हुई, ठीक है, ये विद्युत धारा क्या हो गई, उत्पन्न हो गई, ठीक। तो इसकी दिशा भी नहीं पता है, दिशा को हम लोग समझेंगे यहाँ पर, दिशा को अभी हम लोग डिटेल में समझेंगे। तो ये प्रेरित विद्युत धारा की जो दिशा है सदैव इस प्रकार होती है कि वह उसके कारण का विरोध करती है, ठीक है, क्या करती है, वह उसके कारण का विरोध करती है। कारण क्या है, विद्युत वाहक बल। ये क्या करेगी, ये जो प्रेरित विद्युत धारा है इस विद्युत वाहक बल का क्या करेगी, विरोध करेगी। क्या करेगी, विरोध करेगी। इसी वजह से हम लोगों ने देखा था कि जब फ्लक्स बढ़ेगा तो विपरीत दिशा में विद्युत धारा उत्पन्न होगी और जब फ्लक्स घटेगा तो समान दिशा में विद्युत धारा उत्पन्न होगी। क्यों हो रहा है ये? विरोध के कारण हो रहा है। किसका विरोध हो रहा है? जिसके कारण पैदा हो रहा है उसी का विरोध कर रहा है। आजकल होता है ना, माँ बाप अपने बच्चे, मतलब बच्चे जो है अपने ही माँ बाप का विरोध करने लग जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस प्रेरित विद्युत धारा की माँ कौन है? इस प्रेरित विद्युत धारा की माँ है ये विद्युत वाहक बल। अब ये प्रेरित विद्युत धारा क्या करने लग गई? अपनी ही माँ का विरोध करने लग गई, ठीक है, अपनी ही माँ का क्या करने लग गई? विरोध करने लग गई, जिससे वह स्वयं से मतलब कि जिस मतलब कि जिससे वो खुद उत्पन्न हुआ है, जिससे वो खुद पैदा हुआ है, उसका विरोध करने लग गया। ऐसा होता क्यों है? तो ऊर्जा संरक्षण के नियम के कारण होता है। ये ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। कैसे? ये जो माइनस चिन्ह लग रहा है बिल्कुल इस विरोध को ही प्रदर्शित करता है, ठीक है। क्या करता है ये माइनस चिन्ह जो है इस विरोध को ही प्रदर्शित करता है, ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। इसको हम समझते हैं वापस से फैराडे के एक्सपेरिमेंट में जो आप लोगों को मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया था वहीं से हम लोग समझेंगे इसको, ठीक है, वहीं से हम लोग इसको समझेंगे। लिख लो फटाफट से सबसे पहले तो, चलो यहीं पर समझते हैं हम इसको। पहले इसको लिख लो फटाफट से, इसको मैं थोड़ा समराइज करके फिर से इस तरीके से लिख देती हूँ। सबसे पहले ये परिभाषा नोट कर लो, है ना, ये परिभाषा नोट कर लो। यहाँ पे क्या हो रहा है, बिल्कुल जो विद्युत वाहक बल है, है ना, ये इस तरीके से लिखा जाता है। ये है फैराडे का सेकेंड लॉ, है ना, दूसरा नियम, दूसरा नियम फैराडे का द्वितीय नियम है। तो फैराडे के द्वितीय नियम के अनुसार E बराबर minus D phi by D T, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, कोई भी बंद परिपथ है, इससे क्या हो रहा है, इसमें जो क्या हो रहा है, इस बंद परिपथ में क्या हो रहा है, चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होने के कारण फ्लक्स में चेंज हो रहा है, ठीक है। फ्लक्स में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, और इस फ्लक्स में चेंज के कारण विद्युत वाहक बल मिल रहा है, जिसके कारण क्या हो रहा है, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। ये जो प्रेरित विद्युत धारा है जिसके कारण उत्पन्न हुई है, जिसके कारण उत्पन्न हुई है उसी का क्या कर रही है, ये यहाँ पर विरोध कर रही है, उसी का यहाँ पर क्या कर रही है, विरोध कर रही है। और ये इसको हम लोग जो है फैराडे का एक्सपेरिमेंट का जो हम लोगों ने डायग्राम देखा था, बिल्कुल इस तरीके से हम वापस से बनाते हैं। ये देखो, ये परिनालिका की तरह शेप में हम लोगों ने बनाया है। यहाँ पर हम लोगों ने क्या लगाया हुआ है, अमीटर लगाया हुआ है, ठीक है। अब इसके पास हम लोग क्या करेंगे, इसके पास हम लोग एक छड़ चुंबक को लेकर के आएंगे। तो जैसे ये उत्तरी ध्रुव और ये दक्षिणी ध्रुव, होता क्या है कि जब हम लोग इस छड़ चुंबक के, इसको थोड़ा ऊपर बना देते हैं भाई, ये ऊपर बना दिए, इसको क्या करते हैं, जब उत्तरी ध्रुव को मैं क्या करूंगी, यहाँ पर पास लेकर के आऊंगी, ठीक है, पास लेकर के आऊंगी, तब यहां पे क्या होगा, यहां पर जो है ना उत्तरी ध्रुव ही उत्पन्न हो जाएगा, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में क्या होगा, इन दोनों के बीच में प्रतिकर्षण देखा जाएगा। क्या देखा जाएगा, प्रतिकर्षण, ठीक है, क्या देखा जाएगा, प्रतिकर्षण। अब क्योंकि प्रतिकर्षण हो रहा है, मतलब कि ये नेचुरली प्राकृतिक रूप से क्या करेंगे, एक दूसरे से दूर जाने का प्रयास करेंगे। क्या करेंगे, दूर जाने का प्रयास करेंगे। अब दूर जाने का प्रयास ये कर रहे हैं और हम इसको पास लाने का प्रयास कर रहे हैं। इसके मतलब क्या कर रहे हैं हम, ये विरोध में, इस प्रतिकर्षण के, इस प्राकृतिक घटना के विरोध में हम लोग क्या कर रहे हैं, इसके विरोध में हम कार्य कर रहे हैं, ठीक है, विरोध में हम लोग कार्य कर रहे हैं। तो कार्य करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर क्या लगाना पड़ रहा है, बल लगाना पड़ रहा है। और जब यहां पर हम लोग बल लगा रहे हैं तो ये जो बल है, ये जो बल है वो क्या हो रहा है, ये जो यांत्रिक ऊर्जा हम लगा रहे हैं वो जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है। किसमें परिवर्तित हो रही है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है, ठीक है, जो कि हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा के रूप में यहाँ पर प्राप्त हो रही है, ठीक है। पर यहाँ पर विरोध में कार्य किया गया है, ठीक है, और यहाँ पे विरोध में कार्य किया गया है, यांत्रिक ऊर्जा लगाई गई, बल लगाया गया, जिसकी वजह से हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हुई। जितना बल हम लगाएंगे, जितना बल हम लगाएंगे उतना ही हम लोगों को धारा क्या होगा, प्रेरित होकर के यहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पर जो है ऊर्जा जो है, जो ताकत लगाए हम, वो ऊर्जा किसमें बदल गई, प्रेरित विद्युत धारा में। तो इस तरह से क्या है, ये ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। और क्योंकि हम लोग यहाँ पर विरोध में कार्य कर रहे हैं, इस वजह से यहाँ पर लेंज के नियम के अनुसार क्या होता है, जिसके कारण उत्पन्न हुआ है उसका विरोध करता है। ये क्या करता है, जिसके कारण उत्पन्न होता है उसका विरोध करता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया, लेंज के नियम को समझ लिया, ठीक है। अगर नोट करना चाहो तो कर लो, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। इस लेंज के नियम को हम एनिमेशन के माध्यम से भी एक बार देख सकते हैं और आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आएगा जब आप लोग इसको एनिमेशन के माध्यम से देखोगे। तो आर you guys, बिल्कुल, तो भाई सब बच्चे रेडी हो, रेडी हो एनिमेशन के माध्यम से समझने के लिए? बहुत मजा आएगा, पर आप लोगों को ध्यान से देखते जाना है जो भी चीजें मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया है, देखते जाओ ध्यान से।
ये देखो क्वाइल है यहाँ पर, है ना, क्वाइल है, एक परिपथ है, एक परिपथ है, एक परिपथ यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, चुंबक को हिलाने के बजाय कॉइल को हिला दे रहे हैं, ठीक है, उल्टा कर रहे हैं, बात वही हो रहा है, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, जैसे ही हम दूर लेकर के जा रहे हैं, जैसे ही दूर लेकर के जा रहे हैं तो धारा की दिशा है जो बिल्कुल इस तरीके से दक्षिणावर्त, और जैसे ही पास लेकर के आ रहे हैं वामावर्त, देखो बदल रही है दिशा, ठीक है। चार केसेस हम लोगों को यहाँ पर देखना है। तो सबसे पहला सिनारियो हम यहाँ पे देख रहे हैं उत्तरी ध्रुव के पास। उत्तरी ध्रुव के पास अगर हम लोग क्या करते हैं, इस तार को, इस कुंडली को अगर हम पास लेकर के आते हैं और फिर दक्षिणी ध्रुव के पास हम पास लेकर के आते हैं, फिर दक्षिणी ध्रुव से हम जब दूर लेकर के जाते हैं और उसके अलावा जब हम उत्तरी ध्रुव से दूर लेकर के जाते हैं, सारी चीजें, तो इसको थोड़ा स्पीड से हम लोग देख लेते हैं क्योंकि हम लोगों ने काफी ज्यादा इसको समझ तो लिया ही है और थोड़ा क्विकली हम इसको देख लेते हैं। ये तो परिनालिका वाला केस हो गया था। परिनालिका वाले केस में हम लोगों ने क्या किया था, इसी कॉइल में विद्युत धारा हम लोगों ने लगाया था। तो विद्युत धारा लगाने से यहाँ पर आ, मतलब विद्युत सेल लगाया था, सॉरी विद्युत सेल लगाने से इस तार में विद्युत धारा उत्पन्न हुई थी। एक बार फिर से समझना, ये सोलेनॉइड का केस है, वापस से याद करो, कंफ्यूज नहीं होना है। सोलेनॉइड के केस में क्या हुआ था, सोलेनॉइड के केस में हम लोगों ने इस परिनालिका पर, इस परिनालिका पर जो है हम लोगों ने विद्युत सेल लगाया था, ठीक है, विद्युत सेल लगाया था और विद्युत सेल लगाने से, हाँ यहां पर थोड़ा वीडियो को पॉज करते हैं। यहां पर हम लोगों ने विद्युत सेल लगाया था, इस विद्युत सेल के लगाने के कारण यहां पर तार में विद्युत धारा बहना शुरू हुआ था और इस विद्युत धारा बहने के कारण इस कॉइल के अंदर हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र मिला था। पर यहाँ पर हम जस्ट उल्टा कर रहे हैं, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ये सेल को हटा के हम लोग यहाँ पर क्या लगा देंगे, अमीटर लगा देंगे जो प्रेरित धारा को नापेगा, ठीक है, उसमें कितना विक्षेप हो रहा है उसको भी देखेगा। इस बार हम क्या करेंगे, विद्युत धारा प्रवाहित ना करके हम चुंबक को लेकर के आएंगे इसके पास, और चुंबक को हम लोग क्या करेंगे, दूर पास लेकर के आएंगे। परिनालिका के केस में भी यहाँ पर आप लोगों को ध्रुव उत्पन्न हो रहा था, आप लोगों ने देखा था उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव जो है उत्पन्न हो रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम लोग लेंज लॉ, लेंज लॉ का पढ़ाई कर रहे हैं, जब लेंज लॉ को समझ रहे हैं, तो जब हम लोगों ने यहाँ पे देखो नॉर्थ पोल के जब हम इसको पास लेकर के आए, ठीक है, तो यहाँ पर भी क्या उत्पन्न हो गया, नॉर्थ पोल ही उत्पन्न हो गया और ये क्या एक दूसरे से प्रतिकर्षित होना शुरू हो गया, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। अब पास लेकर के आने के लिए यहाँ पर हम लोगों को मेहनत करना पड़ा, कार्य करना पड़ा, ठीक है। इसका सेकंड अगर आ, मेहनत करना पड़ा, कार्य करना पड़ा, जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर क्या हो गया, अब आ, अब आगे अगर नेक्स्ट केस में, अगर सेकंड केस में देखेंगे तो जब हम इससे दूर लेकर के जा रहे हैं, तो जब हम दूर लेकर के जा रहे हैं तो दूर लेकर के जाते समय क्या होगा, देखो यहां पर समझो, सेकंड केस को आराम से समझो थोड़ा सा।
जब हम क्या कर रहे हैं, इसको दूर लेकर के जा रहे हैं, तो दूर लेकर के जाते समय यहाँ पर जो है दक्षिणी ध्रुव बन गया, मतलब कि इन दोनों के बीच में प्राकृतिक रूप से आकर्षण होगा और प्राकृतिक रूप से जो आकर्षण हो रहा है, एक दूसरे को खींच रहा है, उसके विरोधी हम लोगों को बल लगाना पड़ेगा, इसको दूर ले जाने के लिए कार्य करना पड़ेगा। और यही कार्य क्या होगा, यही कार्य जो है यहाँ पर जो है प्रेरित धारा के रूप में बदलेगा, यांत्रिक ऊर्जा जो है आप लोगों की विद्युत ऊर्जा के रूप में बदलेगी और यहाँ पर जो डायरेक्शन है आप लोगों को दिखाया गया है इस तरीके से होगा, ठीक है। जब दक्षिणी ध्रुव उत्पन्न होगा तो इस तरीके से जो क्लॉकवाइज आप लोगों को दिखा रहा है, घड़ी का सुई जिधर घूमता है उस दिशा में, और इसके पहले वाले केस में घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में, ठीक है। तो ये याद रख लो आप लोगों को, क्योंकि दिशा में कंफ्यूजन हो सकता है, दिशा में डेफिनेटली आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है। तो ये सेकंड केस। अब थर्ड केस हम लोग देख रहे हैं कि अब अब पीछे वाला है ना, दक्षिणी ध्रुव के पास जब हम लोग लेकर के आ रहे हैं तो यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव उत्पन्न हो रहा है और इन दोनों के बीच में समान समान ध्रुव होने के कारण प्रतिकर्षण हो रहा है और इस प्रतिकर्षण के विरुद्ध पास लाने के लिए हमको मेहनत करना पड़ रहा है। अब जब दूर लेकर के जाएंगे तब क्या होगा, तो वैसे ही जैसे उत्तर वाले उत्तरी ध्रुव वाले में हुआ था, दूर लेकर के जाते समय विपरीत ध्रुव बनेगा। यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर नॉर्थ पोल बनेगा, विपरीत ध्रुव बनेगा। और इस विपरीत ध्रुव के कारण क्या होगा, इस विपरीत ध्रुव के कारण फिर हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। ये देखो, ठीक है, तो ये चार सिनेरियो, ये चार केसेस हम लोगों ने देखे, ठीक है, ये चार केसेस हम लोगों ने देखे। जब हम क्या कर रहे थे, पास ला रहे थे तो एक जैसा पोल बन रहा था, दूर ले जा रहे थे तो विपरीत पोल बन रहा था, और हर बार क्या हो रही थी, दिशा अलग अलग हो रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर बस वही जो मैंने आप लोगों को समझाया कि विरोध में, विरोध में हम लोगों को क्या करना पड़ रहा है, कार्य करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो रही है, अलग दिशा जो है उत्पन्न हो रही है, ठीक है। और ये हम लोगों ने समझ लिया है, ये हम लोगों ने समझ लिया है। लेंज के नियम को जल्दी से नोट कर लो। हाँ भाई, नोट कर लिया, कर लिया नोट। तो भाई अभी हम लोगों ने लेंज के नियम तक के जो भी देखा है उस पर बेस्ड कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन हम लोग करेंगे। सभी बच्चे रेडी हैं, जल्दी से कमेंट में लिख करके बताएंगे। आप लोगों के लिए एमसीक्यू क्वेश्चंस कुछ लेकर के मैं आई हूं जिस पर हम बात करेंगे यहां पर। तो ये एमसीक्यू क्वेश्चन आप लोगों के पास सामने में जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को। एक चुंबक एक बंद चालक के निकट स्थित है, ठीक है, एक कोई बंद चालक है, बंद परिपथ के पास कोई चुंबक अगर स्थित है तो चालक में धारा उत्पन्न की जा सकती है। हाँ, ऑप्शन है आपके, अगर केवल और केवल चुंबक जो है गतिशील हो, दूसरा ऑप्शन है चालक और चुंबक के बीच आपेक्षिक गति हो, तीसरा ऑप्शन है केवल चालक गतिशील हो, ठीक है, समझना ऑप्शंस को। चौथा ऑप्शन है चुंबक और चालक दोनों गतिशील हो।
कौन सा ऑप्शन सही होगा? सोचने वाली बात है, सोचना पड़ेगा आप लोगों को, बिल्कुल सोचना पड़ेगा। ध्यान से आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन को पढ़ सकते हो, ध्यान से पढ़ो। मैंने आप लोगों को फैराडे का एक्सपेरिमेंट बताया, लेंज का नियम भी आप लोगों को समझाया, और ये चीज मैंने आप लोगों को बिल्कुल एनिमेशन के माध्यम से बार बार आप लोगों को चीजें समझाई है। जल्दी से आंसर करेंगे, ए बी सी या डी, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा भाई? जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी क्विकली आंसर करेंगे। अरे भाई मैंने आप लोगों को समझाया था ना कि आ, मतलब मैंने जब आप लोगों को समझाया था तब मैं क्या करा रही थी, चुंबक को जो है बिल्कुल इस विद्युत परि, इस बंद परिपथ के पास, विद्युत नहीं, इस बंद परिपथ के जो है मैं पास लेकर के आ रही थी, फिर दूर लेकर के जा रही थी, पास लेकर के आ रही थी, फिर दूर लेकर के जा रही थी। और एक वीडियो मैंने दिखाया था, उसमें मैंने क्या किया था, उसमें मैंने जो है आप लोगों को परिपथ को चुंबक के पास लाते हुए दिखाया था और परिपथ को चुंबक से दूर ले जाते हुए दिखाया था। याद है कि नहीं? अभी अभी एक घंटे पहले ही हम लोगों ने, आधे घंटे पहले ही पढ़ा है, बिल्कुल आधे घंटे पहले ही पढ़ा है, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा कि चालक और चुंबक के बीच में क्या होना चाहिए, चालक और चुंबक के बीच में आपेक्षिक गति होनी चाहिए, तब हम लोगों को यहां पर क्या मिलेगा, प्रेरित धारा उत्पन्न होकर के मिलेगी। किसमें? चालक में, जो बंद परिपथ बनाया गया है इसमें हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होकर के मिलेगी, ठीक है। चलो ओके, क्लियर है सभी को। अगले एमसीक्यूज क्वेश्चन की तरफ हम जाते हैं। तो अब अगला क्वेश्चन जो है आपके सामने यहां पर स्क्रीन पर क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन को समझना बहुत ही आसानी से समझ में आएगा आपको। जब किसी कुंडली के निकट, ठीक है, ये हमारी कुंडली है, इसके निकट चुंबक का क्या रखा हुआ है, दक्षिणी ध्रुव रखा हुआ है, है ना। दक्षिणी ध्रुव को क्या ला कर रहे हैं हम लोग, इस कुंडली के पास ला रहे हैं। तब इसमें उत्पन्न प्रेरित विद्युत धारा की दिशा क्या होगी? फंस गए अब तो। अब ये कुंडली है, चुंबक का जो दक्षिणी ध्रुव है उसको हम पास लेकर के आ रहे हैं, तो यहां पर जो विद्युत धारा उत्पन्न होगी उसकी दिशा क्या होगी, वामावर्त होगी। कभी वामावर्त या कभी दक्षिणावर्त होगी, दक्षिणावर्त होगी या फिर इनमें से कोई नहीं। अभी देखो इसमें मैंने आप लोगों को जो चार केसेस आप लोगों को बताए थे, उन चार केसेस में से एक केस आप लोगों को दिया हुआ है, दक्षिणी ध्रुव को सामने रखा हुआ है और सामने जब रखा है तो इसको पास ला रहे हैं, दूर नहीं ले जा रहे हैं, केवल पास ला रहे हैं। तो जब हम पास लेकर के आएंगे तो सबसे पहली बात, जब भी हम लोगों को पास इसको लेकर के आ रहे थे तो यहां पर क्या उत्पन्न हो रहा था, यहां पर एक जैसा ध्रुव उत्पन्न हो रहा था। चलो मैं हिंट कर रही हूं, आंसर आपको बताना है, ठीक है। जब हम पास लेकर के आ रहे थे तो इनके बीच में एक जैसा ध्रुव उत्पन्न हो रहा था, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में क्या हो रहा था, प्रतिकर्षण हो रहा था। और जब प्रतिकर्षण हो रहा था तो हम लोगों को इस प्रतिकर्षण के विरोध में क्या करना पड़ रहा था, इस प्रतिकर्षण के विरोध में हमको कार्य करना पड़ रहा था। ये जो कार्य हम कर रहे थे यही जो है यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रही थी, जिसकी वजह से हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा यहाँ पर मिल रही थी। क्या मिल रही थी यहाँ पर, प्रेरित विद्युत धारा मिल रही थी।
आपको बताना यह है कि इस कुंडली में जो विद्युत धारा बहेगी, प्रेरित विद्युत धारा जो बहेगी कुंडली में, उसकी दिशा वामावर्त होगी कि दक्षिणावर्त। इसके लिए मैं बिल्कुल आपको सोचने का समय देती हूँ, क्योंकि I know यहाँ पर आपको थोड़ा कंफ्यूजन होगा कि देखो ये दो ऑप्शन तो कट जाएंगे। चलो मैं आप लोगों के लिए डबल डिप ऑप्शन भी ऑप्शन भी दे दिया मैंने, डबल डिप आपके लिए जो है बिल्कुल दे दिया मैंने, और दो ऑप्शन हटा दिए। अब वामावर्त होगा कि दक्षिणावर्त, जल्दी से बताओ। जब हम पास ला रहे हैं, है ना, तो यहां पर प्रतिकर्षण के विरुद्ध कार्य होगा जिसकी वजह से विद्युत धारा उत्पन्न होगी। अब हम क्या कर रहे हैं, विरोध में कार्य कर रहे हैं, पास लेकर के आ रहे हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब हम पास लेकर के आ रहे हैं तो क्या होगा, यहां पर वामावर्त होगा कि दक्षिणावर्त। सोचो सोचो और जल्दी से आंसर करो, सोचो और जल्दी से आंसर करो। बिल्कुल इसके लिए मैं आपको समय दे रही हूं। अगर ये चीज अगर आप अभी समझ गए तो आपका कंफ्यूजन ही खत्म हो जाएगा, इसलिए मैं आपको समय दे रही हूं। सोचा कुछ? बिल्कुल आपको समय दिया है मैंने सोचने के लिए, इसका आंसर आपको बताना है और बिल्कुल आपके आंसर का वेट कर रही हूं मैं, वेट कर रही हूं मैं, बिल्कुल यहीं पर हूं। सोचो आराम से और बताओ जल्दी से, शांत दिमाग से बताओ, सोचो और जल्दी से आंसर बताओ। चलो मैं बताती हूँ आपको इसका आंसर जो है होगा क्या, दक्षिणावर्त। क्या होगा इसका आंसर, दक्षिणावर्त। ऑलरेडी मैंने आपको आधा कॉन्सेप्ट तो बता ही दिया है, क्योंकि जब हम इसको पास लेकर के आ रहे होते हैं तो यहाँ पर जो है दक्षिण ध्रुव को पास लाने से दक्षिण ध्रुव ही यहाँ पर उत्पन्न होता है, और जब दक्षिण ध्रुव उत्पन्न होता है लेंज के नियम के अनुसार यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, विरोध में कार्य कर रहे हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर जब विरोध में हम कार्य कर रहे हैं तो यहाँ पर जब ये प्रेरित धारा जो उत्पन्न होगी, ये जो धारा होगी वो बिल्कुल इस तरीके से दक्षिणावर्त मतलब कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगी। दक्षिणावर्त मतलब कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिस दिशा में घड़ी आपकी घूमती है। तो इस चीज को अगर आप कंफर्म कर लोगे, अच्छे से याद कर लोगे, समझ लोगे, तो इसके विपरीत अगर आपको जो भी केस देगा, चार केस में से एक केस है, इसके विपरीत जो भी केस देगा तो वहां पर आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। इस चीज की आपको प्रैक्टिस करनी है, मैं पहले ही बता रही हूँ, ठीक है। तो आफ्टर the class आप इस चीज के लिए चारों केसेस के लिए प्रैक्टिस जरूर करना। अगले सवाल की तरफ जाते हैं। चुंबकीय प्रेरण के समय के साथ, चुंबकीय प्रेरण के समय के साथ बदलने की, मतलब यहाँ पे चुंबकीय प्रेरण में समय के साथ जो बदलाव हो रहा है, है ना, बदलने से किसी बिंदु पर उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? एक बार फिर से इस क्वेश्चन को समझते हैं। चुंबकीय प्रेरण के समय, है ना, मतलब कि जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण हो रहा है उस समय, है ना, समय के बदलने के साथ साथ, समय के बदलने के साथ साथ चुंबकीय प्रेरण के समय के साथ बदलने से किसी बिंदु पर क्या उत्पन्न होता है? गुरुत्वीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं? क्या उत्पन्न होता है?
ए, बी, सी या डी? थोड़ा सा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है मैम, तो मैं फिर से एक बार समझा रही हूं। चुंबकीय प्रेरण के चुंबकीय प्रेरण में, चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रेरण में जब समय बदलता है तो समय बदलने से किसी बिंदु पर क्या चीज उत्पन्न होता है? चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है कि विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? याद करो, समय के साथ फ्लक्स बदल रहा था। फ्लक्स क्यों बदल रहा था? चुंबकीय क्षेत्र बदलने की वजह से बदल रहा था। और क्या उत्पन्न हो रहा था? विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा था। क्या उत्पन्न हो रहा था? विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा था। और विद्युत वाहक बल की वजह से क्या उत्पन्न हो रहा है? प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। ठीक है, क्या उत्पन्न हो रही है? प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। तो विद्युत धारा के कारण क्या उत्पन्न होगा? चुंबकीय क्षेत्र। देखो गुरुत्वीय क्षेत्र तो होगा नहीं, क्या उत्पन्न होगा? चुंबकीय क्षेत्र की विद्युत क्षेत्र? प्रेरित विद्युत धारा की वजह से क्या उत्पन्न होगा? चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव की वजह से ही फ्लक्स में परिवर्तन होगा समय के साथ। तो समय के साथ जब चुंबकीय प्रेरण में, चुंबकीय प्रेरण में जब समय के साथ परिवर्तन होता है तो क्या उत्पन्न होता है? विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। और इस विद्युत वाहक बल की वजह से क्या उत्पन्न होता है? विद्युत धारा जो है प्रेरित होती है, विद्युत धारा प्रेरित होती है। और जब तक ये बदलते रहेगा तभी, अब विद्युत धारा के प्रेरित होने से मेरे ख्याल से तो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। मेरे ख्याल से तो ये विद्युत क्षेत्र आंसर होना चाहिए। प्रेरित विद्युत धारा के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा? विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। इसके जस्ट विपरीत हम लोगों ने इसके पहले के जो कॉन्सेप्ट्स पढ़े थे, जिसमें हम लोगों ने परिनालिका के बारे में पढ़ा था, तो परिनालिका के केस में क्या होता था? परिनालिका के केस में इस तरीके से हम लोग क्या लेते थे? एक कुंडली लेते थे। कुंडली में बहुत सारे फेरे लगे होते थे। यहाँ पर हम लोग क्या प्रवाहित करते थे? यहाँ पर हम विभवांतर लगाते थे, मतलब यहाँ पर विद्युत वाहक बल के कारण यहाँ पर क्या प्रवाहित होता था? विद्युत धारा प्रवाहित होती थी, जिसकी वजह से इसके बीच में क्या उत्पन्न होता था? इसके बीच में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता था। जबकि हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारे पास पहले से चुंबकीय क्षेत्र होता है। यहाँ पर हमारे पास क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे हम करते हैं, पहले से हमारे पास होता है चुंबकीय क्षेत्र, है ना, पहले से हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र होता है। और इस चुंबकीय क्षेत्र से, इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं और विद्युत धारा की वजह से फिर यहाँ पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होना चाहिए, है ना। क्या होगा? विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होना चाहिए। और विद्युत क्षेत्र और अंदर में यहाँ पर विद्युत धारा जैसे बहेगी, विद्युत धारा जैसे बहेगी, तो यहाँ पर विद्युत धारा के बहने के कारण, विद्युत धारा के बहने के कारण यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होगा, अंदर में चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होगा, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसका थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि आप चुंबकीय क्षेत्र लिखोगे यहाँ पर कि यहाँ पर विद्युत क्षेत्र, तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों ही उत्पन्न हो रहे हैं, है कि नहीं? विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र दोनों ही उत्पन्न हो रहे हैं, तो कोई बात नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। आप अगर दोनों एंगल से सोचो, अगर एक कॉन्सेप्ट के हिसाब से सोचो, ठीक है, तो इसका क्लैरिटी मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी, आगे बता दूंगी कि क्या होगा, ठीक है। तब तक के लिए इसको हम होल्ड पर करके रखते हैं और होल्ड पे करने के बाद अगले सवाल की तरफ हम जाते हैं, ठीक है। अगले सवाल की तरफ जाते हैं, प्रेरण कुंडली से क्या प्राप्त होता है?
ठीक है, तो प्रेरण कुंडली से क्या प्राप्त होता है, मेरे ख्याल से इस सवाल को हम लोगों को स्वप्रेरकत्व के टॉपिक के बाद करना चाहिए, तो इसलिए इस सवाल को भी अभी हम होल्ड करते हैं और हम आ जाते हैं अपने आगे के टॉपिक में जिसका नाम है स्वप्रेरण। क्या नाम है इसका नाम? स्वप्रेरण। स्वप्रेरण में आप लोगों को जो है काफी, आ, मतलब कि नई चीज पढ़ने के लिए मिलेगी जो आप लोगों ने इससे पहले कभी नहीं पढ़ा है, और आगे आप लोगों को प्रत्यावर्ती धारा में ये टॉपिक बहुत ज्यादा काम आने वाला है। आ, सबसे पहली बात, स्वप्रेरण का मतलब क्या होता है? स्वप्रेरण का मतलब क्या होता है? इसके पहले, इसके पहले हम लोग क्या करते थे, इसके पहले जब हम परिनालिका का जब हम कॉन्सेप्ट देख रहे थे, ठीक है, तो बिल्कुल परिनालिका के कॉन्सेप्ट में हमने क्या किया था, बिल्कुल यहाँ पर जो है विभवांतर लगाया था, जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर क्या मिली थी, विद्युत धारा मिली थी। और विद्युत धारा के बहने के कारण, विद्युत धारा के बहने के कारण अंदर में यहाँ पर क्या उत्पन्न हुआ था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ था, जो हर एक बिंदु पर अंदर में, परिनालिका के अंदर हर एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, समान होता है। चुंबकीय बल रेखाएं भी बनी थी बिल्कुल इस तरीके से, है ना। और धारा की दिशा के अनुसार वहां पर उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बनता था, और धारा की दिशा के अनुसार जब उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बनता था उसके अनुसार आप लोगों का यहाँ पर बल रेखाओं की दिशा होती थी, ठीक है। तो उसको तो अभी बल रेखाओं की दिशा पर बात नहीं करते हैं क्योंकि ऑलरेडी आप लोगों ने परिनालिका के टॉपिक में वो पढ़ लिया है। अगर भूल गए हो तो क्लास खत्म होने के बाद वापस से गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व के चैप्टर में परिनालिका को रिवाइज कर लेना थोड़ा सा, ठीक है। अब जब हम यहाँ पे स्वप्रेरण की परिभाषा की बात करते हैं तो जब किसी कुंडली में, जब किसी कुंडली में परिवर्ती धारा का मान प्रवाहित किया जाता है, मतलब कि बिल्कुल ये परिनालिका यहाँ पर हम लोगों ने अमीटर जो लगाया था इसके पहले फैराडे के नियम में, फैराडे का जो एक्सपेरिमेंट किए थे, वापस से हम लोगों ने परिनालिका के जैसे यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है कोई स्रोत लगा दिया है जिससे हम लोगों को विद्युत धारा मिल रही है। और यहाँ पर हम लोगों ने क्या, यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पर हम रियोस्टेट लगा सकते हैं, मतलब कि यहाँ पर हम लोग इस प्रतिरोध को कम ज्यादा करके क्या कर सकते हैं, इस प्रतिरोध को कम ज्यादा करके हम लोग क्या कर सकते हैं, इस विद्युत धारा को, जो विद्युत धारा यहाँ पर इसको कैपिटल I ले लेते हैं, कैपिटल I क्योंकि ये प्रेरित विद्युत धारा नहीं है, हम विद्युत धारा जो दे रहे हैं वो वाली विद्युत धारा है। तो ये विद्युत धारा जो प्रवाहित करते हैं, ये जो विद्युत धारा है वो कैसी विद्युत धारा है, परिवर्ती विद्युत धारा है, जो कि समय के साथ साथ क्या हो रही है, बार बार बदल रही है, ठीक है। तो अब इस परिवर्ती विद्युत धारा को जब हम लोग क्या कर रहे हैं, इस कुंडली में प्रवाहित कर रहे हैं, तो अंदर में क्या उत्पन्न होता है, यहाँ अंदर में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ठीक है, तथा जिसके कारण, जिसके कारण इससे संबद्ध परिवर्तनशील चुंबकीय फ्लक्स का मान क्या होता है, उत्पन्न होता है। अब क्योंकि ये विद्युत धारा जो है कैसी है, परिवर्ती है, इसी वजह से यहाँ पर जो चुंबकीय फ्लक्स होगा, इस, इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण जो चुंबकीय फ्लक्स बनेगा वो भी कैसा होगा, समय के साथ परिवर्ती होगा, समय के साथ परिवर्ती होगा। अब ये केस तो वही आ गया जो अभी तक के हम लोगों ने पढ़ा था। अब यहाँ पे परिवर्ती विद्युत फ्लक्स के कारण क्या उत्पन्न होगा, परिवर्ती विद्युत फ्लक्स के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, ठीक है। और इस विद्युत वाहक बल के कारण यहाँ पर जो है प्रेरित धारा, ठीक है, ये क्या है, प्रेरित धारा। इसके पहले जो धारा दे रहे थे वो हम स्रोत के रूप में जब यहाँ पर लगा रहे थे विभवांतर, उसकी वजह से धारा थी। ठीक है, तो यहाँ पर प्रेरित विद्युत धारा क्या होगी, उत्पन्न होगी। चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसके वजह जिस आ, जिसकी वजह से यहाँ पे हम लोगों को प्रेरित धारा मिलेगी। पर ये जो घटना है, ये जो घटना है वो क्या कहलाती है, ये घटना स्वप्रेरण कहलाती है। क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, अभी तक के हम क्या कर रहे थे, किसी भी कुंडली के पास हम लोग क्या कर रहे थे, किसी भी कुंडली के पास हम चुंबक को लेकर के आ रहे थे, तो इस चुंबक के कारण, इस चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर क्या उत्पन्न हो रहा था, प्रेरित विद्युत, यहाँ पर प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही थी। पर अब की बार क्या हुआ है, अब की बार इस कुंडली में ही हम लोगों ने यहाँ पर क्या दिया है, स्रोत लगा करके विभवांतर दिया है, विद्युत धारा बहाई है, और इस विद्युत धारा के कारण, इस कैपिटल I विद्युत धारा के कारण यहाँ पर क्या उत्पन्न हुआ, प्रेरित धारा स्मॉल आई उत्पन्न हुई। ठीक है, अब ये क्या कहलाया, ये घटना जो है स्वप्रेरण कहलाया। अब जाहिर सी बात है स्वप्रेरण कहलाया, पर इसके जस्ट पहले हम लोगों ने लेंज का नियम पढ़ा है, तो लेंज के नियम के अनुसार क्या होगा, ये प्रेरित विद्युत धारा, ये जो आई है, ठीक है, इस आई की मम्मी कौन है, इस आई की जो मम्मी है वो कैपिटल I है। अब ये क्या करेगी, जिसके कारण उत्पन्न हुई है, है ना, उसी का क्या करेगी, विरोध करेगी, उसी का क्या करेगी, विरोध करेगी। तो अभी जस्ट हम लोगों ने लेंज का नियम पढ़ा, इसलिए मैंने आपको रिलेट करके बता दिया। पर वापस से हम स्वप्रेरण की जब बात करेंगे तो स्वप्रेरण में क्या होगा, इसकी परिभाषा कर देखेंगे कि किसी कुंडली में धारा परिवर्तन के कारण, किसी कुंडली में धारा परिवर्तन के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। धारा परिवर्तन के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। इस घटना को हम क्या कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं। ठीक है, तो ये परिभाषा आपने दो लाइन में लिख दिया। अगर आपको इसको एक्सप्लेन करके लिखना है तो बिल्कुल इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हो, एक्सप्लेन करके लिख, लिख सकते हो। मैं साइड हो रही हूं, जल्दी से नोट कर लो, कर लो जल्दी से नोट। स्वप्रेरण बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तो यहां पर क्या हुआ है, खुद के क्वाइल के कारण, खुद के खुद के यहां पर जो है परिपथ के कारण यहां पर जो है प्रेरित धारा उत्पन्न हुई है। आगे देख लेते हैं, जैसे कि ये जो प्रेरित धारा है, इसका एक्सपेरिमेंट अगर आप लोगों को स्वप्रेरण के बारे में डिटेल में लिखने के लिए पूछा तो आप लोग इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, है ना, इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। यहाँ पर हम लोगों ने जो है बिल्कुल रियोस्टेट लगाया है, सप्लाई लगाया है, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया है बिल्कुल वही है, और यहाँ पर एक कुंजी लगा रखी है। ठीक है, तो जब हम क्या करते हैं, इस कुंजी को दबा देते हैं, जब इस कुंजी को हम लोग क्या करते हैं, दबा बंद कर देते हैं, मतलब कि यहाँ पे स्विच जो है बंद, स्विच दबा देते हैं। स्विच दबाने से क्या होता है, स्विच दबाने के कारण यहाँ पर जो है धारा बहेगी। ये जो है आई धारा, ये मुख्य धारा है। इस धारा के बहने के कारण क्या होता है, बीच में बिल्कुल क्या होगा, बीच में इस धारा के बहने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, और इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर क्या होगा, इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण इस, अगर हम इस आई धारा को क्या करेंगे, बार बार बदलेंगे, इस आई धारा को बार बार बदलेंगे तो आई धारा के बार बार समय के साथ बदलने के कारण यहाँ पर क्या होगा, जो चुंबकीय क्षेत्र अंदर में ये उत्पन्न हो रहा है, इसमें भी क्या होगा, इसके फ्लक्स में भी, इस चुंबकीय क्षेत्र के फ्लक्स में भी क्या होगा, परिवर्तन होगा।
और जिसकी वजह से क्या होगा, ईएमएफ विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा और ये विद्युत वाहक बल हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा देगी, ठीक है। यही आप लोगों को स्वप्रेरण की घटना बताती है। और उसके बाद लेंज के नियम के अनुसार क्या करेगी, ये प्रेरित विद्युत धारा जो है जिसके कारण उत्पन्न हुई है, ठीक है, जिसके कारण उत्पन्न हुई है, इन सब का विरोध करेगी, ठीक है, इन सब का विरोध करेगी। बस यही, अगर कुंज, कुंज हम लोग कुंजी को खोल देंगे तो खोलने के बाद क्या हो जाएगा, कुंजी को खोलने से यहाँ पर जो है विद्युत धारा का प्रवाह बंद हो जाएगा, मुख्य विद्युत धारा नहीं बहेगी तो चुंबकीय क्षेत्र भी नहीं होगा, ना तो चुंबकीय क्षेत्र के चुंबकीय फ्लक्स में कोई परिवर्तन होगा और ना ही हमको कोई विद्युत वाहक बल मिलेगा, ना ही कोई प्रेरित धारा मिलेगी। बस यही है स्वप्रेरण। और स्वप्रेरण अगर गुणांक की हम यहाँ पर बात करें, ठीक है, तो ये स्वप्रेरण गुणांक हमें कैसे मिलेगा, तो भाई स्वप्रेरण गुणांक यहाँ पर हम लोगों को जो, यहाँ पर जो हम लोगों की आ, आ, मतलब प्रेरित विद्युत धारा है, ये किस पर निर्भर कर रही है, जो फ्लक्स बदल रहा है, है ना, इस फ्लक्स पर निर्भर कर रही है। और ये फ्लक्स का जो परिवर्तन है, ये फ्लक्स का जो परिवर्तन है, ये किस पर निर्भर कर रहा है, ये फ्लक्स का परिवर्तन जो है आपका मुख्य धारा पर निर्भर कर रहा है, ठीक है, ये फ्लक्स का परिवर्तन आपका मुख्य धारा पर निर्भर कर रहा है। और जो प्रेरित धारा है, जो प्रेरित धारा है वो भी क्या है, इस फ्लक्स पर ही निर्भर कर रही है। वो प्रेरित धारा भी इस फ्लक्स पर ही निर्भर जब कर रही है तो यहां पर क्या रिलेशन हो सकता है, कोई बता सकता है? जल्दी से कमेंट करके बताओगे क्या रिलेशन हो सकता है, क्या हो सकता है रिलेशन, जल्दी से बताओ बेटा क्या रिलेशन हो सकता है, फटाफट से कमेंट करके बताओगे। हाँ भाई बिल्कुल, यहाँ पर ये जो फ्लक्स में जो परिवर्तन होगा वो मुख्य धारा के ऊपर निर्भर करेगी, ठीक है, मुख्य धारा के ऊपर निर्भर करेगी और ये मुख्य धारा पर निर्भर करती है। जो प्रेरित विद्युत धारा है वो भी फ्लक्स में परिवर्तन के ऊपर निर्भर करेगी, क्योंकि फ्लक्स में समय के साथ जो परिवर्तन होता है उसी के कारण हम लोगों को क्या मिलता है, विद्युत वाहक बल मिलता है। अब ये जो स्वप्रेरण गुणांक है, जो स्वप्रेरकत्व का जो स्वप्रेरण गुणांक है, बिल्कुल स्वप्रेरकत्व मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर बना देती हूँ, बिल्कुल इस तरह से अभी अभी हम लोगों ने देखा था, बिल्कुल परिनालिका जैसा ही है। और यहां पर जब इस समानुपाती के चिन्ह को हम हटाएंगे तो यहां पर हम लोग क्या लगाते हैं, एक यहां पर जो है गुणांक लगाते हैं। इस ये नियतांक है, ये नियतांक है, ये नियतांक ही क्या कहलाता है, स्वप्रेरण गुणांक कहलाता है। क्या कहलाता है ये, स्वप्रेरण गुणांक। बिल्कुल ये ऐसा ही है जैसा कि हम लोगों ने विद्युत धारा में पढ़ा था। क्या पढ़ा था, किसी चालक तार के दोनों सिरों पर जब हम क्या लगाते हैं, विभवांतर लगाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर विद्युत धारा उत्पन्न होता है। और बिल्कुल ये जो विद्युत धारा उत्पन्न हो रहा है विभवांतर के कारण, जो विभवांतर हमने लगाया उसके समानुपाती होता है। इस समानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर एक नियतांक मिलता था, जिसको हम लोग क्या बोलते थे, प्रतिरोध कहते थे। तो ये तो विद्युत धारा के केस में है। यहां पर जो स्वप्रेरण की घटना हम लोगों ने देखी तो स्वप्रेरण के कारण फ्लक्स में जो परिवर्तन हो रहा था, जिसकी वजह से विद्युत वाहक बल मिला और प्रेरित धारा हमको मिली, ठीक है, प्रेरित धारा हम लोगों को मिली। ये विद्युत फ्लक्स पर निर्भर करती है और ये विद्युत फ्लक्स स्वप्रेरण के केस में किस पर निर्भर करता है, स्वप्रेरण के केस में ये जो है मुख्य धारा जो हम लोगों ने लगाई है उस पर निर्भर करता है। समानुपाती के चिन्ह को हटाने से ये नियतांक स्वप्रेरण गुणांक कहलाता है, ठीक है, स्वप्रेरण गुणांक कहलाता है, ठीक है। तो ये है आपका प्रेरकत्व, ठीक है, ये है आपका प्रेरकत्व और यहाँ पर स्वप्रेरण की घटना हो रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल रहा है, स्वप्रेरण गुणांक मिल रहा है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, इसको एल से प्रदर्शित करते हैं। और ओम के नियम में जो पढ़ा था बिल्कुल वहां पर हम लोगों को इस तरीके से क्या मिल रहा था, प्रतिरोध मिल रहा था। क्या मिल रहा था, इस तरीके से प्रतिरोध। तो थोड़ा मिलता जुलता है, प्रतिरोध और प्रेरकत्व जो है मिलता जुलता है। जब हम लोग इसके संयोजन की बात करेंगे तो इस स्वप्रेरकत्व का जो संयोजन है आप लोगों का, ये लगभग आप लोगों के प्रतिरोध के संयोजन के जैसा ही है। और इन दोनों का जो संयोजन है, जो संधारित्र का संयोजन आप लोगों ने पढ़ा था, उसका जस्ट विपरीत है। ठीक है, तो इसीलिए मैं यहां पर आप लोगों को रिलेट करके बता रही हूं ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हो पाए। ठीक है, अब यहां पर ये जो, यहां पर ये जो कुंडली है जहां पर हम लोगों को स्वप्रेरण की घटना दिखाई दे रही है, कि कौन सी घटना दिखाई दे रही है, स्वप्रेरण की घटना दिखाई दे रही है। इस स्वप्रेरण की घटना में आदर्श रूप से हम ये मानते हैं कि इस, इस कुंडली का जो प्रतिरोध है वो नगण्य है। ठीक है, पर वास्तविकता में इस कुंडली का प्रतिरोध नगण्य नहीं होता, क्योंकि तार है भाई, चालक तार से ही तो हम लोगों ने कुंडली बनाई है। ठीक है, और कुंडली जब हम लोगों ने देखो, अब मैं आप लोगों को बहुत ही आसान भाषा में समझाती हूँ। एक सिंपल तार है, एक सिंपल तार में हम लोग जब यहाँ पर देख रहे थे, यहाँ पर विभवांतर लगा रहे थे, तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल रहा था, इस तार का प्रतिरोध मिल रहा था। ठीक है, अब इस केस में हम लोगों ने क्या किया है, इस केस में हम लोगों ने इस सिंपल तार को क्या बीच के हिस्से को थोड़ा लपेट दिया है। ठीक है, तो ये क्या बन गई, ये कुंडली बन गई। क्या बन गई, ये कुंडली बन गई। और इस कुंडली में हम लोगों ने स्वप्रेरण की घटना देखी और इस स्वप्रेरण की घटना में हम लोगों ने जो देखा तो ये, ये क्या कहलाया, ये कुंडली हमारा प्रेरकत्व कहलाया। क्या कहलाया, ये कुंडली हमारा प्रेरकत्व। और क्योंकि इसमें स्वप्रेरण मतलब खुद से यहाँ पर प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही है, जिसके कारण हम लोगों को यहाँ पर क्या मिला, स्वप्रेरकत्व मिला। इस स्वप्रेरकत्व को हम लोग क्या कहते हैं, इसको एल से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, एल से प्रदर्शित करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर प्रतिरोध था, वैसे ही यहाँ पर क्या है, स्वप्रेरकत्व है। वैसे ही यहाँ पर क्या है, स्वप्रेरकत्व, जिसको हम लोग क्या कर रहे हैं, एल से प्रदर्शित कर रहे हैं, स्वप्रेरकत्व इस, या फिर इसको स्वप्रेरण गुणांक भी कहते हैं। क्या कहते हैं, स्वप्रेरण गुणांक भी कहते हैं। ठीक है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं इंडक्टर, और ये आर क्या कहलाता है, रजिस्टर। ठीक है, तो ये कॉमन नेम भी आप लोगों को याद रखने हैं। बिल्कुल, ये रजिस्टर है, ये इंडक्टर है, हिंदी में स्वप्रेरकत्व कहलाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर है, स्वप्रेरण गुणांक का, स्वप्रेरकत्व का कैसे आया, ठीक है, कैसे आया, क्लियर है आप लोगों को। अब यहां से अगर, यहां से जैसे कि मैं फाई बराबर, फाई बराबर हम लोगों को क्या मिला, एल आई। ठीक है, यहां से अगर मैं क्या लिखूं, यहां से अगर एल बराबर लिखूं तो ये क्या हो जाएगा, फाई बटे I. L बराबर लिखूं तो क्या हो जाएगा, फाई बटे आई।
अगर, अगर मैं यहां पर जो धारा, मुख्य धारा जो दे रही हूं, इसको अगर मैं एक एम्पियर का दूं, अगर जो मुख्य धारा मैं दे रही हूं उसको अगर क्या करूं मैं एक एम्पियर की धारा दूं, तो ये जो स्वप्रेरण गुणांक या फिर जो स्वप्रेरकत्व है वो किसके बराबर होगा, फ्लक्स के बराबर होगा। तो अगर जब परिभाषा लिखने की बात आएगी स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक की, तो आप लोगों को पता है कि जब भी हम लोगों को परिभाषित करना होता है तो हम लोग क्या लेते हैं, जो नीचे का चीज है, जो अंश और हर में से जो हर में है, है ना, या डिनोमिनेटर में है, उसको एक अंक ले लेते हैं। वही किया है किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व, मतलब कि स्वप्रेरकत्व मतलब कि एल की जो संख्यात्मक मान है वो कुंडली में संबद्ध उस चुंबकीय फ्लक्स के बराबर होता है अगर हम कुंडली में क्या करते हैं, एकांक धारा प्रवाहित करते हैं। तो बस ये जस्ट परिभाषित करने के लिए इस रूप में परिभाषित किया जाता है। बाकी मैंने आप लोगों को पूरा जो भी समझाना था वो समझा ही दिया है। इसके अलावा इसके अलावा जो आपको मैं समझाना चाहती हूं वो है, हम लोगों ने आ, देखा था कि फ्लक्स में जब समय के साथ परिवर्तन होता है, है ना, फ्लक्स में जब समय के साथ परिवर्तन होता है तो हम लोगों को क्या मिलता है, विद्युत वाहक बल मिलता है। और ये विद्युत वाहक बल फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन के समानुपाती होता है। लेंज के नियम के अनुसार जब हम क्या करते हैं, ये फैराडे का द्वितीय नियम है, ठीक है, फैराडे का सेकेंड लॉ। अब जब हम लेंज के नियम के अनुसार जब इस समानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तो ये हम लोगों को माइनस यहाँ पर लगाना पड़ता है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, विरोध में कार्य करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, लेंज लॉ। इसके बाद, इसके बाद फाई बराबर, फाई बराबर एल आई हम लोगों को कहां से मिला, फाई बराबर एल आई मिला हम लोगों को स्वप्रेरण से, स्वप्रेरण से, है ना, स्वप्रेरण की घटना से हम लोगों को मिला, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहां पर हम लोग नहीं, यहां पर हम लोग क्या करेंगे, फाई के जगह में एल आई रखेंगे, रखो ई बराबर माइनस, ये क्या हो जाएगा D by D T, phi के जगह में रखो एल आई। अब यहां पर जो ये विद्युत धारा है, मुख्य धारा, ये परिवर्तनशील है। हम क्या कर रहे हैं, यहां पर विद्युत धारा को क्या कर रहे हैं, परिवर्तनशील विद्युत धारा यहां पर डाल रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को फ्लक्स में परिवर्तन मिल रहा है, है ना, फ्लक्स में क्या मिल रहा है, परिवर्तन मिल रहा है। और ये जो एल है वो क्या है, स्वप्रेरण गुणांक है, ठीक है। तो ये स्वप्रेरण गुणांक क्या होगा, नियत होगा, नियतांक होगा। इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं। ये क्या हो जाएगा आपका डी आई बटे डी टी। समझ में आया? तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो हम लोगों को स्वप्रेरण की घटना में जो विद्युत वाहक बल मिल रहा है वो मुख्य धारा में परिवर्तन के कारण मिल रहा है, ठीक है। ये जो विद्युत वाहक बल मिल रहा है ई बराबर, ये किसके कारण मिल रहा है, मुख्य धारा में परिवर्तन के कारण मिल रहा है, जिसमें एल जो है वो क्या है, ये एल जो है स्वप्रेरण गुणांक जो है प्रेरकत्व कहलाता है, इंडक्टर, इंडक्ट है ना, इंडक्टेंस बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, इंडक्टेंस।
अब इसके मात्रक की बात करें, ठीक है, इसके मात्रक की बात करें तो फैराडे जी ने हम लोगों को फैराडे का नियम दिया, ठीक है, फैराडे जी ने हम लोगों को फैराडे का नियम दिया। पर जब हम यहाँ पर स्वप्रेरकत्व की बात करते हैं, ठीक है, तो इसका जो मात्रक है ये हेनरी है, क्योंकि ये जो हम लोगों को डिस्क्रिप्शन मिला ये बिल्कुल हेनरी साइंटिस्ट का नाम है, आप सभी को पता है, इनके द्वारा हम लोगों को ये जो डिस्क्रिप्शन है वो दिया गया, इसलिए जो स्वप्रेरकत्व का जो मात्रक होता है वो हेनरी में होता है, ठीक है, स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी में होता है। और यहां से ये ये जो विद्युत वाहक, यहां से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं तो बता देती हूं मैं आप लोगों को कि ये जो E बराबर, E बराबर क्या है, minus L D I by D T, ठीक है। तो अगर हम क्या करेंगे, इस विद्युत धारा, मुख्य विद्युत धारा में जो परिवर्तन है, अगर वो एकांक परिवर्तन हो रहा हो, अगर क्या हो रहा हो, एकांक परिवर्तन हो रहा हो, तो जो विद्युत वाहक बल, जो विद्युत वाहक बल का परिमाण है, है ना, ये स्वप्रेरकत्व या फिर स्वप्रेरण गुणांक के बराबर होगा। अगर विद्युत धारा में परिवर्तन एकांक हो, परिवर्तन की दर एकांक हो तो, ठीक है, तो इस तरह से भी हम लोग लिख सकते हैं। यहां पर क्या है, D I by D T बराबर एक हम लोगों ने लिया है, ठीक। जल्दी से नोट कर लो फटाफट से। अब आगे क्या पढ़ना है हम लोगों को, हाँ बिल्कुल, ये परिभाषा जो अभी मैंने आप लोगों को लिख के बताई है कि किसी कुंडली में स्वप्रेरकत्व का संख्यात्मक मान है ना, स्वप्रेरकत्व का जो संख्यात्मक मान है वो क्या होगा, उसमें अगर उस संख्यात्मक मान जो है वो प्रेरित विद्युत वाहक बल के जो संख्यात्मक मान के बराबर होगा। कब होगा, जब हम लोग D I by D T को क्या लेते हैं, एकांक लेते हैं, एक लेते हैं तब, ठीक है, एकांक लेते हैं तब। इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है समतल वृत्ताकार कुंडली में स्वप्रेरकत्व। समतल वृत्ताकार कुंडली, तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया बायोसेवर्ट के बायोसेवर्ट के अनुप्रयोग जब आप लोगों ने पढ़ा था वृत्ताकार कुंडली, परिनालिका, तो इन कुंडलियों को जब हम लोग क्या करते हैं, बिल्कुल इस तरीके से करते हैं, तो ये क्या बन जाती है, बहुत सारी वृत्ताकार कुंडली मिलकर के परिनालिका बन जाती है। बहुत सारी वृत्ताकार कुंडली क्या बन रही है, परिनालिका बन रही है। पर केवल और केवल, केवल और केवल अगर हम क्या करें, केवल एक वृत्ताकार कुंडली की बात करें, ठीक है, तो एक वृत्ताकार कुंडली में यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, एक वृत्ताकार कुंडली में हम लोगों ने क्या किया था, बिल्कुल इस तरह से हम लोगों ने विद्युत धारा प्रवाहित करवाई थी, आई आई विद्युत धारा प्रवाहित करवाई थी हम लोगों ने। यहाँ पर जो है दिशा बदल जाएगी, बिल्कुल इस तरीके से प्रवाहित होगा, ये आई प्रवाहित होगा इस कुंडली में, सम, इस, इस समतल वृत्ताकार कुंडली में, ठीक है। अब इसकी वजह से यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आप लोगों ने पढ़ा था, याद है मैंने आप लोगों को वीडियो भी दिखाया था। तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बनाएंगे, बनेगी, और ठीक जैसे कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा बनेगी, और जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर मान लो कि क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम लोगों को क्या लगा देंगे, रियोस्टेट लगा देंगे, है ना, तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, विद्युत धारा मुख्य धारा जो बह रही है उसको बदल सकते हैं। तो मुख्य धारा में जो समय के साथ परिवर्तन होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, इसके चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय क्षेत्र में भी क्या होगा, परिवर्तन होगा। चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होगा बल रेखाओं में, तभी तो क्या होगा, फ्लक्स में भी क्या होगा, समय के साथ परिवर्तन होगा। और इस फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से क्या मिलेगा, यहाँ पर प्रेरित विद्युत धारा मिलेगी। ये कैपिटल आई मुख्य धारा है और एक कुंडली में प्रेरित धारा क्या होगी, आई होगी। ठीक है, तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम लोगों को स्वप्रेरकत्व कैलकुलेट करना है, मतलब स्वप्रेरकत्व मतलब इसके केस में अगर हम लोगों को एल कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम लोगों को क्या लेना पड़ेगा, जो हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा था, किसमें पढ़ा था हम लोगों ने, बायोसेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग में जब हम लोगों ने पढ़ा था तो वहां पर हम लोगों को क्या फॉर्मूला मिला था, जल्दी से याद करो, म्यू नॉट एन आई बटे दो, यही फॉर्मूला मिला था क्या, यस या नो, जल्दी से बताओ। आई बटे यहाँ पे क्या था, दो आर, है ना, यही फॉर्मूला मिला था। कुंडली की बात कर रहे थे तो एक हम लोगों ने लंबी लंबी चालक तार के लिए देखा था, एक हम लोगों ने क्या देखा था, कुंडली के लिए देखा था, है कि नहीं, याद है। अगर कुंडली में एन फेरे लपेटे हो तो यहाँ पे जो कैपिटल एन है, कैपिटल एन है, ये क्या है, फेरों की संख्या, फेरों की संख्या, ठीक है। तो ये चुंबकीय क्षेत्र का फॉर्मूला अगर हम लिख रहे हैं तो गतिमान आवेश और चुंबकत्व से ये हमारा हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर हमको क्या चाहिए, फ्लक्स चाहिए। तो फ्लक्स बराबर क्या होता है, बी, बी इंटू ए, बिल्कुल फ्लक्स बराबर यही होता है ना, क्षेत्रफल। तो यहाँ पर आर त्रिज्या लिया था हम लोगों ने, क्या लिया था याद है, आर त्रिज्या हम लोग इसका लेते थे। यहाँ पर हम लोगों ने कैपिटल आर लिखा है, तो यहाँ पे भी मैं क्या कर देती हूँ, कैपिटल आर यहाँ पर त्रिज्या लिख देती हूँ। ठीक है, क्या करती हूँ, कैपिटल आर यहाँ पर त्रिज्या लिख देती हूँ। अब यहाँ पर सॉरी स्मॉल आर त्रिज्या लिख देती हूँ। अगर स्मॉल आर त्रिज्या है तो यहाँ पर इस त्रिज्या मतलब इस कुंडली का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर का वर्ग हो जाएगा। कुंडली का क्षेत्रफल पाई आर का वर्ग हो जाएगा, कुंडली का क्षेत्रफल होगा कि नहीं होगा, यस और नो। ठीक है, तो यहाँ से ये जो फ्लक्स हम लोगों ने लिखा है इसके जगह में अगर हम क्या करें, बी और ए का अगर मान रख दे, है ना, यहाँ से ए का मान रख दूंगी, यहाँ से बी का मान रख दूंगी, तो ये क्या हो जाएगा, म्यू नॉट एन आई बटे दो आर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई आर का वर्ग, पाई आर का वर्ग हो जाएगा। एक आर और एक आर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, है ना, एक आर एक आर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। ठीक, और, और इसके आगे क्या कर सकते हैं हम लोग, इसके आगे क्या कर सकते हैं हम लोग, क्या पढ़ रहे हैं, हमको निकालना क्या है, स्वप्रेरकत्व। ठीक है, तो स्वप्रेरकत्व बराबर फाई बटे आई हम लोगों ने पढ़ा था। तो यहां पर मैं क्या करूंगी, ये हमारा फाई के बराबर है, है ना, इस आई को उधर पक्षांतर कर दूंगी, तो यहां पे क्या हो जाएगा, फाई बटे आई, फाई बटे आई बराबर म्यू नॉट एन और बटे में दो, और यहां पे क्या हो जाएगा, पाई आर होगा। अब इस फाई बटे आई के जगह में हम क्या लिख सकते हैं, एल लिख सकते हैं, एल बराबर म्यू नॉट पाई आर एन बटे दो, ये आ जाएगा आप लोगों का समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व। क्या आ जाएगा आप लोगों का ये समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व, ठीक है। ये केवल कुंडली की बात कर रहा है जब इस तरीके से है, ठीक है, इस तरीके से जब है तो। अब ये किस पर किस पर निर्भर कर रहा है, तो आप लोग देख सकते हो ये फेरों की संख्या पर निर्भर कर रहा है, कुंडली की त्रिज्या पर निर्भर कर रहा है, और किस पर निर्भर कर रहा है, ये बिल्कुल चुंबकशीलता पर निर्भर कर रहा है, कि निर्वात की चुंबकशीलता पर निर्भर कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हो कि तीन कारक है, त्रिज्या, त्रिज्या बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा, स्वप्रेरकत्व बढ़ेगा, त्रिज्या बढ़ेगा तो स्वप्रेरकत्व बढ़ेगा। लिख लेते हैं यहाँ पर L बराबर mu naught R pi capital N बटे क्या है, दो। तो त्रिज्या बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा, स्वप्रेरकत्व बढ़ेगा, फेरों की संख्या बढ़ेगी तो भी स्वप्रेरकत्व बढ़ेगा, और चुंबकशीलता अगर बढ़ेगी, निर्वात की चुंबकशीलता अगर बढ़ेगी तब भी यहां पर क्या बढ़ेगा, समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व बढ़ेगा, ठीक है। अब हम लोगों ने सिंपल कुंडली के लिए यहां पर देखा, ठीक है, जैसे हम लोगों ने गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व में कुंडली के बाद हम लोगों ने परिनालिका के बारे में पढ़ा था, उसी तरीके से यहां पर भी हम लोगों को कुंडली के बाद, है ना, कुंडली के बाद हम लोगों को परिनालिका का स्वप्रेरकत्व देखना है। क्या करना है, परिनालिका का स्वप्रेरकत्व देखना है। ये जो हमारी परिनालिका है यहां पर, ठीक है। अब यहां पर हम लोगों ने क्या किया है, बिल्कुल कुंडलियों को इस तरीके से अगर हम लोगों ने कर दिया, फेरों की संख्या एक के ऊपर एक लपेटना ये अलग बात है, एक के ऊपर एक लपेटना ये क्या है, कुंडली। और यहां पर हम लोगों ने तार को कैसे किया, ये देखो स्प्रिंग की तरह कर दिया। ये स्प्रिंग की तरह जब हम लोग कर देंगे तो ये क्या बन जाएगी, परिनालिका, ठीक है, क्या बन जाएगी, परिनालिका। अब इस परिनालिका में स्वप्रेरकत्व कैसे निकालेंगे ये हम लोगों को देखना है, ठीक है। इस परिनालिका में स्वप्रेरकत्व कैसे निकालेंगे, तो जाहिर सी बात है भाई, यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हो, यहाँ पर भी हम लोग क्या कर रहे हैं, आई विद्युत धारा बहा रहे हैं। तो आई विद्युत धारा बहाने के लिए हम लोगों को यहाँ पर जो है कोई स्रोत लगाना पड़ेगा, है ना, कोई स्रोत लगाना पड़ेगा, यानी कि विभवांतर यहाँ पर लगाना पड़ेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हो सके, विद्युत धारा उत्पन्न हो सके। और परिनालिका के केस में, अब परिनालिका के केस में जाहिर सी बात है भाई, यहाँ पर भी क्या उत्पन्न होगा, चुंबकीय क्षेत्र या फिर चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न होगी, जिसकी वजह से अगर हम यहाँ पर इस विद्युत धारा में परिवर्तन करेंगे समय के साथ विद्युत धारा में, तब जाकर के यहां पर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र में भी परिवर्तन होगा, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होगा, तब जाकर के क्या होगा, चुंबकीय फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा। चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की वजह से हम लोगों को स्वप्रेरण की घटना यहां पर दिखाई देगी और फैराडे के नियम से यहां पर क्या होगा, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा खुद के कारण खुद में, है ना। इस तार में खुद जो विद्युत विद्युत धारा बहाई जा रही है उसकी वजह से यहां पर क्या उत्पन्न होगी, प्रेरित धारा उत्पन्न होगी, जो कि अपने कारण का क्या करेगी, जिसके कारण अपने मम्मी पापा का विरोध करेगी, जिसके कारण उत्पन्न हुई है उसका क्या करेगी, विरोध करेगी, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोगों को स्वप्रेरकत्व निकालना है तो स्वप्रेरकत्व निकालने के लिए फिर से L बराबर फाई बटे आई हम लोगों को यहां पर इस्तेमाल करना होगा। और हम लोगों को ये निकालने के लिए फिर से जैसे इसके पहले हम लोगों ने किया था वैसे ही हम लोगों को यहां पर फाई बराबर बी ए, फाई बराबर बी ए हम लोग ले रहे हैं। और यहाँ पर परिनालिका के लिए चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र क्या होता है, किसी को याद है क्या होता है परिनालिका के लिए चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र? तो परिनालिका के केस में, परिनालिका के केस में चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र होता है mu naught N I, B बराबर म्यू नॉट एन आई। ये स्मॉल एन है, इस स्मॉल एन के जगह में हम लोग क्या लिखते थे, कैपिटल एन बटे एल और आई, ठीक है। तो ये जो एल है वो क्या है, तार की लंबाई जिससे परिनालिका बनी है, और उस तार की लंबाई से कितने फेरे लपेटे गए हैं ये कैपिटल एन दर्शाता है, है ना। कितने फेरे लपेटे गए हैं ये क्या दर्शाता है, कैपिटल एन दर्शाता है। अब क्योंकि यहाँ पर जो है मतलब कि ये बहुत बहुत सारे फेरे और बहुत सारी कुंडलियां भी है, ठीक है, एक समतल कुंडली नहीं है, यहाँ पर बहुत सारी कुंडली है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि इस कुंडली की त्रिज्या को तो स्मॉल are मान लेते हैं, कुंडली की त्रिज्या को स्मॉल are मान लेते हैं, ठीक है। पर हर कुंडली में भी कई फेरे हो सकते हैं, क्या हो सकता है, हर कुंडली में भी कई फेरे हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इनका जब क्षेत्रफल हम लोगों को लिखना होगा तो इसका क्षेत्रफल होगा एन पाई आर का वर्ग, क्योंकि यहाँ पर एक दो तीन चार पांच, मान लो कि ये आपका कैपिटल एन बराबर क्या है, पांच, है ना, पांच, पांच बार इसको इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया है, पांच बार इस तरीके से लपेटा है, ठीक। तो यहाँ पर जो क्षेत्रफल होगा तो इन इस पांचों कुंडली का होगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर परिनालिका पांच कुंडली से बनाई गई है, कई कुंडली हो सकती है, कई संख्याएं हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों का क्या हो गया, क्षेत्रफल हो गया। अब इनका मान, इनका मान हम लोगों को क्या करना है, इनका मान हम लोगों को रखना है यहाँ पर फ्लक्स के सूत्र में रख दो। फाई बराबर, फाई बराबर चुंबकीय क्षेत्र म्यू नॉट कैपिटल एन बटे एल जो है तार की कुल लंबाई, और विद्युत धारा मुख्य धारा कितनी बहाई गई, आई। क्षेत्रफल क्या हो गया, कैपिटल एन पाई आर का वर्ग। अब इसको सॉल्व करो, सीधी सी बात है, आई को हमको नीचे लाना है तो यहां से हम लोगों को स्वप्रेरकत्व मिल जाएगा एल। यहां पे क्या हो जाएगा, म्यू नॉट एन का वर्ग बटे एल, और क्या हो जाएगा ये पाई आर का वर्ग। देखो तो स्वप्रेरकत्व मिल गया हम लोगों को परिनालिका के केस में। लिख लो भाई, जल्दी से नोट कर लो, कहीं पर कोई डाउट है तो पूछो कमेंट में, कमेंट में लिख करके डाउट पूछ सकते हो। तो भाई यहाँ पर भी वही सेम चीज है कि आप लोगों का यहाँ पर त्रिज्या पर निर्भर करेगा और फेरों की संख्या पर, और यहाँ पर किस पर निर्भर करेगा, यहाँ पर चुंबकशीलता पर निर्भर करेगा। पर एक चीज यहाँ पर ऐड हो जाएगा कि यहाँ पर तार की लंबाई पर भी निर्भर कर रहा है, ठीक है, किस पर निर्भर कर रहा है, तार की लंबाई पर भी निर्भर कर रहा है, ठीक। तो ये हो गया आप लोगों का परिनालिका का स्वप्रेरकत्व। इसके बाद एक क्वेश्चन कर लेते हैं, सवाल बिल्कुल आप लोगों का जो प्रेरित विद्युत वाहक बल आप लोगों को ज्ञात करना है, और स्वप्रेरकत्व से यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है। क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। 240 फेरे, 240 फेरे और 12 सेंटीमीटर लंबी, एल बराबर 12 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर क्या दी हुई है, त्रिज्या वाली परिनालिका में धारा कितना दिया हुआ है, शून्य दशमलव आठ एम्पियर विद्युत धारा, जो कि शून्य नहीं, ये परिवर्ती विद्युत धारा है, D I by D T, है ना। क्या दिया हुआ है, परिनालिका में धारा जो है शून्य दशमलव आठ एम्पियर पर सेकेंड। अब मात्रक से देखो, एम्पियर पर सेकेंड मतलब कि ये क्या दिया हुआ है आप लोगों को, D I by D T का मान दिया हुआ है शून्य दशमलव आठ एम्पियर, ठीक है। इससे परिवर्तित हो रही है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान ज्ञात करना है। क्या निकालना है, प्रेरित विद्युत वाहक बल निकालना है। कैसे निकालोगे प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है। अब प्रेरित विद्युत वाहक बल निकालने के लिए सबसे पहली बात हम लोगों को पता है फैराडे के द्वितीय नियम से ई बराबर है ना, ई बराबर minus N D phi by D T, ये हम लोगों को फैराडे के नियम से पता था। इसके बाद जब हम लोगों ने स्वप्रेरकत्व पढ़ा तो फाई बराबर हम लोगों को मिला था क्या, एल आई, तो वहां से हम लोगों को ई एम एफ बराबर क्या मिल गया था, ई बराबर minus L D I by D T, ये मिल गया था। अब D I by D T का मान हम लोगों को यहाँ पर सवाल में दिया हुआ है, आ, और यहाँ पर हम लोगों को जो है स्वप्रेरकत्व, परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का जो सूत्र है अभी अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है, म्यू नॉट क्या था, म्यू नॉट एन स्क्वायर बटे एल और क्या था, पाई आर का वर्ग, है ना, पाई आर का वर्ग, यही था हमारा सूत्र। हाँ बिल्कुल यही सूत्र था, देख लेते हैं एक बार। हाँ बिल्कुल इसकी जगह हम लोग लिख सकते हैं म्यू नॉट एन स्क्वायर बटे एल और ये क्या है हमारा ए, बिल्कुल इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, बिल्कुल यही सूत्र है हमारा, ठीक। तो ये सूत्र हम लोगों को रखना है यहाँ पर एल के जगह पर, ई बराबर minus mu naught N square बटे एल और ये होगा आपका पाई आर का वर्ग और ये होगा D I by D T. बिल्कुल आपको, आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ वैल्यू रखना है। D I by D T का मान शून्य दशमलव आठ रख दो जल्दी से, शून्य दशमलव आठ और पाई आर का वर्ग कितना दिया हुआ है आप लोगों को, दो सेंटीमीटर, तो मीटर में कन्वर्ट करके यहां पर त्रिज्या का मान रख दो, पाई आर का वर्ग दशमलव आठ और यहाँ पे पाई आर का वर्ग क्या रखेंगे, पाई और दो सेंटीमीटर शून्य दशमलव शून्य दो का वर्ग, है ना, ये हो जाएगा पाई आर का वर्ग। और आप लोगों को क्या दिया हुआ है यहाँ पर, बटे में एल, एल कितना दिया हुआ है बारह सेंटीमीटर, तो बारह सेंटीमीटर को अगर हम लोगों को क्या करना है, मीटर में कन्वर्ट करना है, तो ये क्या हो जाएगा, दशमलव एक दो सेंटीमीटर हो जाएगा, दशमलव एक दो सेंटीमीटर, सॉरी दशमलव एक दो मीटर हो जाएगा, मीटर में कन्वर्ट कर दिया है यहाँ पे हम लोगों ने। और यहाँ पे फेरों की संख्या हम लोगों को दो सौ चालीस दी हुई है, दो सौ चालीस का वर्ग कर दो। म्यू नॉट का मान कितना होता है, चार पाई गुणा दस की घात माइनस सात, है ना, चार पाई गुणा दस की घात माइनस सात, ये पूरा आप लोगों का क्या है, ये आप लोगों का आ जाएगा विद्युत वाहक बल। बस कैलकुलेशन करना है आपको विद्युत वाहक बल। चलो जाइए फटाफट से करो भाई, कैलकुलेशन कर लो फटाफट से। क्या आ रहा है आंसर कमेंट में बताओ, सब कोई कमेंट में लिख करके आंसर बताओ क्या आएगा आंसर। तो यहाँ पे विद्युत वाहक बल का जो मान आएगा छह गुणा दस की घात माइनस चार वोल्ट, ठीक है। अगर अभी तक के कैलकुलेशन नहीं किया है तो जगह छोड़ सकते हो, कैलकुलेशन का पार्ट बाद में कर सकते हो। पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को क्वेश्चन में बता दिया है कि अगर प्रेरित विद्युत वाहक बल आप लोगों को कैलकुलेट करना है तो किस तरह से कैलकुलेट करना है। अब बात करते हैं प्रेरक कुंडलियों के संयोजन की, ठीक है। तो प्रेरक कुंडलियों के संयोजन की, तो प्रेरक कुंडली जो है हमारी, ठीक है, प्रेरक कुंडली ये हमारी क्या है, प्रेरक कुंडली। इस प्रेरक कुंडली में हम लोगों को क्या मिला, स्वप्रेरकत्व या फिर स्वप्रेरण गुणांक, ठीक है। अब हम लोगों को इनका संयोजन करना है, तो जब हमारे पास दो या दो से अधिक प्रेरक कुंडलियां होंगी, ठीक है, दो या दो से अधिक हमारे पास जब भी प्रेरक कुंडलियां होंगी तो हम लोग क्या करेंगे, इनका संयोजन जब करेंगे तो हम लोग दो तरह से संयोजन कर सकते हैं। एक हम लोग कर सकते हैं श्रेणी क्रम में, जैसे कि हम लोग प्रतिरोध के लिए करते हुए आए थे। दूसरा हम लोग कर सकते हैं समानांतर क्रम में, जैसे हम लोगों ने प्रतिरोध के लिए और संधारित्र के लिए किया था, है कि नहीं। तो जब हम लोगों को श्रेणी क्रम में यहाँ पर संयोजन करना होगा तो हम क्या करेंगे, दोनों को क्या करेंगे, इस तरह से जो है जोड़ेंगे, जैसे हम लोगों ने प्रतिरोध को जोड़ा था। देखो मैं प्रतिरोध से यहाँ पर रिलेट करके आप लोगों को बता रही हूँ, बिल्कुल इस तरीके से जोड़ा था हम लोगों ने। इसका पूरा एक्सप्लेनेशन हमने ऑलरेडी देख लिया है, इसलिए मैं बहुत डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूंगी क्योंकि ऑलरेडी प्रतिरोध और संधारित्र दोनों ही पढ़ लिया आपने, ठीक है। जब हम लोग इस तरीके से जोड़ेंगे तो यहाँ पर जो है प्रेरक, दो प्रेरण कुंडली का हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर दिया, संयोजन कर दिया। और इसका स्वप्रेरकत्व पहले वाली कुंडली का हम मान लेते हैं एल वन, दूसरी वाली का एल टू, ठीक है। और यहाँ पर जब हम लोग समानांतर क्रम में जब संयोजन करेंगे तब कैसे करेंगे समानांतर क्रम में संयोजन, तो समानांतर क्रम में संयोजन करने के लिए बिल्कुल एक दूसरे के समानांतर जोड़ेंगे इसको। ये हो गया हमारा समानांतर क्रम में संयोजन, इसका एक का L1 और एक का L2, ये समानांतर क्रम संयोजन हो गया, ठीक है। जल्दी से देख लो श्रेणी क्रम समानांतर क्रम संयोजन। अब याद करो जब आप लोगों ने आ, जब आप लोगों ने प्रतिरोध के लिए जब किया था तो वहां पर आप लोग क्या इस्तेमाल करते थे, ओम का नियम V बराबर आर आई। जब आप लोगों ने किसके लिए किया था, संधारित्र के लिए किया था, तो Q बराबर CV, ये वाला फॉर्मूला आप लोग यूज करते थे। जब हम लोग स्वप्रेरण, यहाँ पर प्रेरकत्व की बात करेंगे, है ना, तो प्रेरक कुंडली जब हम लोग लेंगे तो यहाँ पर हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, फाई बराबर एल आई। क्या यूज करेंगे, फाई बराबर एल आई, ठीक है। तीनों ही प्रतिरोध हो गया और यहाँ पे धारिता हो गई और ये प्रेरकत्व हो गया, तीनों ही क्या है यहाँ पर, तीनों ही जो है वो नियतांक है जिसका हम लोगों ने यहाँ पर जो है संयोजन देखा है। और जब हम लोग यहाँ पर श्रेणी क्रम संयोजन की बात करेंगे तो एक एक करके देख लेंगे हम। सबसे पहले जब हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन में देखेंगे, श्रेणी क्रम संयोजन, किसका? स्वप्रेरकत्व का, किसका? स्वप्रेरकत्व का, ठीक है। तो इस तरीके से जो हम लोगों ने कनेक्शन देखा है, ये पहली प्रेरक कुंडली, ये दूसरी प्रेरक कुंडली, इसका प्रेरकत्व जो है स्वप्रेरकत्व L1, इसका L2। अब ये श्रेणी क्रम संयोजन में इस तरीके से अगर जुड़ा हुआ है तो अगर हम क्या करेंगे, इसमें अगर हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, आ, परिवर्तनशील विद्युत धारा के कारण यहाँ पर फ्लक्स उत्पन्न होगा, फ्लक्स उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है हम लोगों को क्या मिलेगा, एल आई। तो ये क्या हो जाएगा, एल वन आई, ठीक है। क्या होगा ये एल वन आई होगा, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या मिल रहा है यहाँ पे, फाइव वन मिल रहा है, ठीक है। जब हम दूसरी प्रेरक कुंडली की बात करें, दूसरी प्रेरक कुंडली में हम लोगों को क्या मिलेगा, यहाँ पर फाइव टू बराबर हम लोगों को यहाँ पर मिलेगा एल टू आई। अब क्योंकि यहाँ पर समानांतर क्रम है तो विद्युत धारा तो एक जैसी प्रवाहित हो रही है, क्या समानांतर क्रम है तो यहाँ पर क्या हो रही है, विद्युत धारा एक जैसी प्रवाहित हो रही है। तो अगर हम लोगों को यहाँ पर तुल्य प्रेरकत्व निकालना है, क्या निकालना है, तुल्य प्रेरकत्व मतलब कि इक्विवेलेंट निकालना है, तो क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, है ना, कुल फ्लक्स फाइव बराबर phi one plus phi two, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, एल आई बराबर, नीचे लिख देती हूं, एल आई बराबर ये हो जाएगा एल वन आई प्लस ये हो जाएगा एल टू आई। आगे क्या करेंगे, आगे क्या करेंगे, एल आई बराबर यहां पर हम लोग क्या करेंगे, विद्युत धारा को कॉमन निकाल देंगे, ये हो जाएगा L one plus L two, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, आई और आई जो है कैंसिल हो जाएगा और ये आप लोगों का तुल्य प्रेरकत्व आ जाएगा, तुल्य L one plus L two. ये किसके केस में आ गया, श्रेणी क्रम संयोजन के केस में आ गया, जब हम लोगों ने श्रेणी क्रम संयोजन में प्रेरक कुंडलियों को जोड़ा, ठीक। तो बिल्कुल आप लोग इसका निष्कर्ष लिख सकते हो, निष्कर्ष का लिख सकते हो कि श्रेणी क्रम संयोजन में जो तुल्य प्रेरकत्व का संयोजन है वो क्या होता है, दोनों के प्रेरकत्व के योग के बराबर होता है। तुल्य प्रेरकत्व दोनों के प्रयोग के बराबर होता है, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन। अगर हम बात करते हैं समानांतर क्रम संयोजन की, ठीक है, बिल्कुल प्रतिरोध की तरह है समानांतर क्रम संयोजन। यहाँ पे आप लोगों का क्या हो जाएगा, बिल्कुल इस तरीके से हम लोग दोनों प्रेरक कुंडलियों को समानांतर क्रम में जोड़ देंगे, इनका स्वप्रेरकत्व L1 और L2। यहाँ पर हम जब विद्युत धारा प्रवाहित कराएंगे तो क्या होगा, क्योंकि अब ये समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ है तो जो ये आई धारा प्रवाहित होगी वो क्या होगी, दो हिस्सों में बट जाएगी, ठीक है। तो पहली वाली कुंडली में जो धारा जाएगी उसको हम लोग क्या मान लेते हैं, I1 मान लेते हैं। दूसरी वाली कुंडली में जब धारा जाएगी उसको क्या मान लेते हैं, I2 मान लेते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये जो कुल विद्युत धारा है I बराबर ये दोनों धाराओं का क्या होगा, योग होगा। अब यहाँ पर जो ईएमएफ उत्पन्न होगा जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर प्रेरकत्व मिलेगा वो किसके कारण मिलेगा, अगर हम ये जो धारा प्रवाहित कर रहे हैं इसमें अगर समय के साथ परिवर्तन होगा तो बिल्कुल ये D I by D T बराबर D I one by D T plus ये क्या हो जाएगा D I two by D T, ठीक है, D I two by D T. अगर इसको नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि पिछले वाले केस में जब हम लोगों ने श्रेणी क्रम संयोजन में पढ़ा था तो वहां पर भी विद्युत धारा में परिवर्तन तो होगा ही, तभी हम लोगों को क्या मिलेगा, स्वप्रेरकत्व। और जैसे ये विद्युत धारा जो है ये तो आप लोगों का जो है बिल्कुल हम लोगों ने यहाँ पर इस चीज को इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पर जो है दोनों कुंडलियों में अलग-अलग धारा जा रही है, अलग-अलग धारा जा रही है, तो हम लोगों को यहाँ पर एक्सप्लेन करके लिखना ही पड़ेगा, क्योंकि जो पहले वाले, ये जो पहला वाला कुंडली है इसमें क्या होगा, आप लोगों का जो ईएमएफ उत्पन्न होगा, है ना, विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल जो उत्पन्न होगा, ये विद्युत वाहक बल क्या होगा, ई होगा, ई होगा, ये होगा आप लोगों का minus L one D I one by D T, ठीक। और जो दूसरा वाला विद्युत वाहक बल होगा ये minus L two D I two by D T. और आप लोगों को पता है ये जो विद्युत वाहक बल है, है ना, इन दोनों का जो विद्युत वाहक बल है वो क्या होगा, दोनों समानांतर क्रम में जुड़े होने के कारण दोनों का विद्युत वाहक बल एक जैसा ही होगा, है ना, क्योंकि समानांतर क्रम संयोजन में विभवांतर जैसे एक जैसा होता था वैसे ही यहाँ पर जब विद्युत वाहक बल की बात करेंगे तो भी क्या होगा, दोनों का विद्युत वाहक बल जो है एक जैसा ही होगा, क्योंकि समानांतर क्रम में जुड़े हैं, ठीक है, समानांतर क्रम में जुड़े हैं। अब ये जो है आप लोगों का, यहां से आप लोग क्या कर सकते हो, D I one by D T बराबर आप लोग क्या लिख सकते हो, ई बटे एल वन माइनस ई बटे एल वन, और यहां पर D I two by D T बराबर क्या लिख सकते हो, माइनस ई बटे एल टू लिख सकते हो। हाँ, इसके बाद ये तो लिख लिया आप लोगों ने, क्या मिल गया हम लोगों को, I one और आई टू मिल गया। उसी तरीके से आप लोगों का जो ई है, ई बराबर ये माइनस एल, ये जो आपका तुल्य, तुल्य को मैं इक्विवेलेंट लिख रही हूं, ये हो जाएगा आपका D I by D T, ठीक है। तो यहां पर ये वाला जो फॉर्मूला है, यहां पर हम लोगों का क्या हो सकता है, ये जो फॉर्मूला है इसमें हम लोग यहां पर लिख देते हैं, ये हो जाएगा हमारा ये D I by D T बराबर आप लोग लिख सकते हो माइनस ई बटे एल इक्विवेलेंट, है ना। और यहां पर जब आप लोग यहाँ पे वैल्यू रखोगे तो ये हो जाएगा माइनस ई बटे तुल्य या फिर इक्विवेलेंट, ये हो जाएगा माइनस ई बटे L one plus minus E बटे एल टू। क्या किया है हम लोगों ने यहाँ पर, इनका मान रख दिया है, इनका मान रख दिया है, है ना, वैल्यू रख दिया है। वैल्यू रखने के बाद अगले स्टेप में क्या कर सकते हैं हम लोग, इसको कॉमन निकाल के लिख सकते हैं, माइनस ई एक बटे एल वन प्लस एक बटे एल टू, ठीक है। यहां से क्या हो जाएगा आपका ये वाला और ये वाला कैंसिल हो जाएगा, माइनस भी हट जाएगा, माइनस भी हट जाएगा और क्या आ जाएगा आप लोगों का, एक बटे एल इक्विवेलेंट बराबर आ जाएगा एक बटे एल वन प्लस एक बटे एल टू, बिल्कुल प्रतिरोध की तरह, ठीक है। तो मैंने बताया था ना कि प्रतिरोध और प्रेरकत्व एक जैसा होता है, है ना, प्रतिरोध और प्रेरकत्व एक जैसा, संधारित्र में जस्ट उल्टा था, है ना, संधारित्र में जस्ट उल्टा था, याद कर लो। बिल्कुल मैं एक बार आप लोगों को रिमाइंड करवा देती हूँ। जैसे हम लोगों को यहाँ पर श्रेणी क्रम में एल इक्विवेलेंट बराबर L one plus L two मिला है ना, समानांतर क्रम में हम लोगों को क्या मिला, ये श्रेणी है और ये समानांतर है, है ना। यहाँ पर हम लोगों को एक बटे एल वन प्लस एक बटे एल टू मिला, कब, हम लोगों को स्वप्रेरकत्व के केस में। और अगर जब रजिस्टर की केस की बात कर रहे थे तो श्रेणी में हम लोगों को आर इक्विवेलेंट बराबर R one plus R two मिल रहा था, और क्या मिल रहा था यहाँ पे, एक बटे आर इक्विवेलेंट बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to, ठीक है। जब हम लोग धारिता की बात कर रहे थे तो धारिता के केस में हम लोगों को श्रेणी क्रम में क्या मिल रहा था, इस तरीके से मिल रहा था। कंक्लूजन मैंने आप लोगों को बता दिया, और समानांतर क्रम में इस तरीके से मिल रहा था, ठीक है। तो तीनों को आप लोग नोट कर सकते हो। हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं। तो आगे अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है, बिल्कुल जैसे हम लोगों ने प्रतिरोध के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन किए थे, वैसे ही हम लोगों ने धारिता से भी बहुत सारा क्वेश्चन किया था। ये भी बिल्कुल इसी तरीके से होगा। यहाँ पे आप लोगों को एल वन का मान दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, शून्य दशमलव सात पांच दिया हुआ है, ठीक है। एल टू का मान काफी ब्लर है, I think आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा होगा, मुझे भी दिखाई नहीं दे रहा है, कोई बात नहीं, हम कुछ सिंपल मान ले लेते हैं, कुछ सिंपल मान लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि शून्य दशमलव शून्य पांच हेनरी, ठीक है, क्योंकि प्रेरकत्व का जो आ, मात्रक होता है वो हेनरी होता है, प्रतिरोध का ओम में होता है, है ना, और धारिता का क्या होता है, धारिता का क्या होता है, फैरेड, धारिता का क्या होता है, फैरेड में होता है, है कि नहीं। तो ये हेनरी में लिखा हुआ है, मान लो एल वन बराबर आपका शून्य दशमलव पांच है, एल टू बराबर आपका मान लो क्या है शून्य दशमलव छह है, और आपका एल थ्री बराबर भी मान लो क्या है शून्य दशमलव छह है, ठीक है। तो करना क्या होगा, अगर हम लोगों को इसका तुल्य तुल्य प्रेरकत्व निकालना है, क्या निकालना है, तुल्य प्रेरकत्व निकालना है, तो सबसे पहले हम लोगों को इन दोनों का क्या करना होगा, इन दोनों का हम लोगों को समानांतर क्रम में सॉल्व करना होगा। तो क्या हो जाएगा, एल टू गुणा ये क्या हो जाएगा एक बटे एल टू प्लस एक बटे एल एक बटे एल वन प्लस एक बटे एल टू, ठीक है। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो है ये एल बराबर क्या आ जाएगा, L one into L two. जल्दी से आंसर बताओ मेरे को, कमेंट में आंसर बताओ क्या होगा। ये इस तरीके से एल हमारा यहाँ पर निकल जाएगा जो समानांतर प्रतिरोध का है, है कि नहीं। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, L one plus L two into L three बटे क्या लिख सकते हैं, L two plus L three, है कि नहीं, क्योंकि ये जो समानांतर क्रम संयोजन है इसके साथ किसमें है, इसके साथ यहाँ पर श्रेणी में है, तो ये जुड़ेगा, ये वाला हिस्सा क्या होगा, जुड़ेगा। लिख लो आंसर, बिल्कुल आप लोगों को वैल्यू रखना है और आंसर आ जाएगा। आप लोगों को यहाँ पर परिणामी यानी कि इक्विवेलेंट तुल्य प्रेरकत्व या इक्विवेलेंट प्रेरकत्व मिल जाएगा।
चलो बिल्कुल आसान है और ये क्वेश्चंस हम लोगों ने प्रतिरोध के केस में काफी ज्यादा प्रैक्टिस हम लोगों ने करी है। आपको खुद से ये चीजें प्रैक्टिस करनी होंगी आ, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत प्रैक्टिस कर लिया है और भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा आप लोगों को अपने एग्जाम के लिए। आगे के टॉपिक में आते हैं अन्योन्य प्रेरण या फिर यहाँ पर अन्योन्य प्रेरण या फिर प्रेरकत्व। ठीक है, अभी तक हम स्वप्रेरकत्व की बात कर रहे थे जो खुद के खुद के कुंडली में प्रेरण के कारण उत्पन्न हो रहा था। अन्योन्य प्रेरण या फिर प्रेरकत्व का मतलब क्या होता है? अन्योन्य प्रेरण का मतलब ये होता है कि दूसरी कुंडली के कारण, जैसे कि अभी तक हमारे पास सिंगल एक कुंडली थी, ठीक है, क्या थी? सिंगल एक कुंडली थी जिसमें हम लोग क्या कर रहे थे, विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो रहा था, स्वप्रेरकत्व जो है उत्पन्न हो रहा था। इसके बाजू में मान लो एक और कुंडली रख दी मैंने और यहाँ पर बिल्कुल मैंने एम्पियर मीटर लगा, एम्पियर लगा, अमीटर लगा दिया। क्या लगा दिया? अमीटर लगा दिया, ठीक है, अमीटर लगा दिया। अब दोनों को मैंने क्या कर दिया, एक दूसरे के पास में रख दिया है, ठीक है। अब इसमें विद्युत धारा जो प्रवाहित हो रही है, ये मान लो आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। अगर जैसे कि हम चुंबक को पास में लेकर के आ रहे थे इस कुंडली के, ठीक है, ये भी एक चुंबक की तरह ही कार्य कर रहा है। आप लोगों ने पढ़ा है कि परनालिका भी जब उसमें हम विद्युत धारा प्रवाहित कराते हैं तो अस्थायी रूप से वो चुंबक बन जाता है। सेम वैसा ही होगा जैसे हम लोग यहाँ पर चुंबक को लेकर के आ रहे थे, पास लेकर के आ रहे थे, दूर लेकर के जा रहे थे, लेंज का जो नियम, फैराडे का जो एक्सपेरिमेंट, सारी चीजें जो भी हम लोगों ने देखी, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर क्या होगा, इस कुंडली के कारण इसमें प्रेरण होगा। अभी तक के किसी चुंबक के कारण प्रेरण हो रहा था, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, दूसरी कुंडली के कारण यहाँ पर इस कुंडली में प्रेरण हो रहा है। तो जब पड़ोसी के कारण यहाँ पर प्रेरण होता है तो ये क्या कहलाता है, अन्योन्य प्रेरक, अन्योन्य प्रेरण। क्या कहलाता है, अन्योन्य प्रेरण या फिर अन्योन्य प्रेरकत्व। इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं कैपिटल एम से। अभी तक के हम लोग एल से प्रदर्शित कर रहे थे, अब इसके कारण जब इसमें प्रेरण की घटना होगी तो यहाँ पर जो गुणांक आएगा उसको हम लोग एम से प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर जो गुणांक आया था स्वप्रेरण गुणांक, जिसको एल से, और यहाँ पे दूसरे पड़ोसी के कारण जब यहाँ पर प्रेरण की घटना हो रही है जिसकी वजह से प्रेरकत्व उत्पन्न हो रहा है, उसको हम क्या करेंगे, कैपिटल एम से प्रदर्शित करेंगे। इसको अंग्रेजी में कहते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस। क्या बोलते हैं, एम फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस, ठीक है। और एल जो है, एल क्या कहलाता है, सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं। एक विद्युत परिपथ में धारा बदलने पर क्या होता है, दूसरे विद्युत, दूसरे परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। कहानी वही है, कहानी वही है, प्रेरित धारा भी उत्पन्न हो रहा है, प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण उत्पन्न हो रहा है, पर इस बार जो प्रेरित विद्युत वाहक बल है वो यहाँ पर पड़ोसी से उत्पन्न हो रहा है। किससे उत्पन्न हो रहा है, पड़ोसी से उत्पन्न हो रहा है, जिसके कारण यहाँ पर क्या हो रही है, प्रेरित धारा प्रवाहित हो रही है। अब ये प्रेरित धारा की जो दिशा है वो पहले वाले कुंडली में जो विद्युत धारा की दिशा है उस पर निर्भर करेगा। सेम जैसे हम लोगों ने फैराडे एक्सपेरिमेंट में पढ़ा, बल्ब बिल्कुल वैसा ही है। इसमें बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी बार बार हम इसको डिस्कस कर चुके हैं।
दूसरे शब्दों में अगर हम लिखे, यदि दो कुंडलियों को पास पास रखकर उनमें एक कुंडली में क्या करते हैं, इस बहने वाली धारा में, पहली कुंडली में इस बहने वाली धारा में क्या करते हैं, समय के साथ अगर परिवर्तन करते हैं तो उसके कारण क्या होता है, दूसरी कुंडली में क्या उत्पन्न होता है, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। दूसरी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है ये, और इस विद्युत वाहक बल से क्या होता है, यहाँ पर प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। तो इस विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना को क्या कहते हैं, इस घटना को अन्योन्य प्रेरकत्व, पड़ोसी के कारण। बस बात वही है कि अगर पड़ोसी, पड़ोसी अगर क्या है, खुश है, तो उसका अगला पड़ोसी दुखी हो जाता है, ठीक है, तो बस वही है, है ना। चलो हो गया अन्योन्य प्रेरकत्व। बिल्कुल इसमें अन्योन्य प्रेरकत्व में बिल्कुल ये जैसे हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट देखा था, यही चीज अभी मैंने आप लोगों को समझाई है। अगर एग्जाम में पूछेगा तो ऐसे डायग्राम बना करके जो थ्योरी मैंने आप लोगों को बताया है उसको प्रॉपरली आप लोगों को क्या करना है, इसी तरह से एक्सप्लेन करना है। पर यहाँ पर इस बार जब हम लोग इसमें जो है अन्योन्य प्रेरकत्व का, अन्योन्य प्रेरकत्व का जब हम लोग यहाँ पर सूत्र लिखेंगे, ठीक है, तो ये किस पर निर्भर करेगा, यहाँ पर ये जो एम है वो किस पर निर्भर करेगा, इसमें जो विद्युत धारा परिवर्तित हो रही है इस पर निर्भर करेगा, है ना। इसमें विद्युत धारा जो परिवर्तित हो रही है, एक बार फिर से कहानी देख लेते हैं। जैसे पहले वाले कुंडली में मैं क्या कर रही हूँ, विद्युत धारा में परिवर्तन कर रही हूँ, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हुआ, बिल्कुल यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ और इस चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारा जैसे परिवर्तन होगा उसकी वजह से यहाँ पर फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा। क्या होगा, फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा। और ये क्या करेगा, एक चुंबक की तरह, छड़ चुंबक की तरह कार्य कर रहा है। क्या कर रहा है, छड़ चुंबक की तरह कार्य कर रहा है अस्थायी रूप से। कैसे, अस्थायी, ठीक है, अस्थायी छड़ चुंबक का कार्य कर रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, अब ये जो बाजू वाली कुंडली है, दूसरी कुंडली जो है, दूसरी कुंडली में क्या उत्पन्न हुई, दूसरी कुंडली में भी क्या हुआ, बिल्कुल यहाँ पर जो है फ्लक्स में, अ, चुम-, अ, क्या हुआ, यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुई, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हुई। क्या हुई, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हुई। अब ये जो प्रेरित धारा उत्पन्न हुई ये हमको कैसे पता चलेगा, तो बिल्कुल यहाँ पर अमीटर या गैल्वेनोमीटर अगर हम लगाएंगे तो उसमें जो विक्षेप उत्पन्न होगा उससे हम लोगों को यहाँ पर पता चलेगा, विक्षेप से। अब इसके लिए जो ये एम की बात मैं कर रही हूँ, ठीक है, ये जो एम की बात मैं कर रही हूँ ये कहलाता है आपका अन्योन्य प्रेरण गुणांक। बिल्कुल मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था, पर यहाँ पर जो अन्योन्य प्रेरकत्व जो है या अन्योन्य प्रेरण गुणांक जो है एम, बिल्कुल जैसे हम लोगों ने आ, मतलब इसके पहले आ, फ्लक्स जो है, फ्लक्स जो है, फ्लक्स में जो परिवर्तन है वो किसके कारण, किस पर निर्भर कर रहा था, जो मुख्य धारा हम बहा रहे थे उस पर निर्भर कर रहा था। तो यहां पर जो मुख्य धारा बहा रहे हैं, ठीक है, तो ये हम लोग पहली वाली कुंडली को प्राइमरी लिखते हैं और पी फॉर प्राइमरी, ठीक है, क्या लिखते हैं, P for primary, M for secondary, ठीक है, तो यहाँ पर जो प्राइमरी पहले वाली कुंडली की जो धारा है, इस पहले वाली कुंडली की जो धारा है इसको हम लिखते हैं आईपी, इसको लिखते हैं क्या, IS, P for primary, S for secondary. ठीक इसी तरीके से जो फ्लक्स है, पहली वाली कुंडली का जो फ्लक्स है वो आपका फाई पी कहलाएगा, दूसरी वाली कुंडली का जो फ्लक्स है वो क्या कहलाएगा, फाई एस कहलाएगा। और यहाँ पर इसमें जो प्रेरित धारा उत्पन्न हुई है तो ये दूसरी वाली कुंडली के फ्लक्स में परिवर्तन के वजह से हुई है। ठीक है, तो मतलब दूसरे वाले में जो फ्लक्स में जो परिवर्तन हो रहा है समय के साथ, उसके वजह से क्या उत्पन्न हुआ, उसके वजह से उसमें प्रेरित धारा उत्पन्न हुई, प्रेरित धारा। ठीक है, और इस इस दूसरे कुंडली के फ्लक्स में परिवर्तन किसके कारण हो रहा है, तो इस दूसरे कुंडली के जो फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है वो पहले वाले कुंडली में जो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो हम लोग मुख्य धारा लगा रहे हैं इसमें परिवर्तन के वजह से उत्पन्न हो रहा है। तो जब हम अन्योन्य प्रेरण की बात, अन्योन्य प्रेरण के गुणांक की जब बात करेंगे तो यहाँ पे हम लोगों को क्या लिखना होगा, ये लिखना होगा हम लोगों का दूसरे वाले कुंडली के फ्लक्स में जो परिवर्तन है पहले वाले कुंडली के विद्युत धारा में, मुख्य धारा में परिवर्तन के वजह से हम लोगों को यहाँ पर मिलेगी। और यहाँ पर जब हम इस समानुपाती के चिन्ह को हटाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को अन्योन्य प्रेरकत्व या फिर म्यूचुअल इंडक्टेंस इसको बोलते हैं, अन्योन्य प्रेरकत्व या फिर म्यूचुअल इंडक्टेंस बोलते हैं, ये हम लोगों को मिलेगा। और ये जो अन्योन्य प्रेरकत्व है एम, ये हो जाएगा आप लोगों का दूसरे वाले कुंडली का जो चुंबकीय फ्लक्स है बटे क्या हो जाएगा, पहले वाले कुंडली में जो विद्युत धारा, मुख्य धारा हम दे रहे हैं, ये ये आप लोगों का हो जाएगा क्या, म्यूचुअल इंडक्टेंस या फिर अन्योन्य प्रेरकत्व। ठीक, अब यहाँ पर इसको परिभाषित करने के लिए भी बस वही कर देंगे कि अगर हम क्या करेंगे, जो पहले वाले कुंडली का जो मुख्य धारा है उसको अगर हम एक एम्पियर लेंगे तो दूसरे वाले कुंडली में उत्पन्न जो अन्योन्य प्रेरकत्व है वो किसके बराबर हो जाएगा, दूसरे वाले कुंडली के फ्लक्स के बराबर हो जाएगा। ये आप लोग लिख सकते हो, बिल्कुल इसको थ्योरी के रूप में लिख सकते हो आप लोग, जो भी मैंने आप लोगों को बताया है। और बाकी सारी चीजें बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप लोगों ने स्वप्रेरकत्व में पढ़ी है। ठीक है, बिल्कुल ये लिखा हुआ है, चाहो तो नोट कर लो, अभी मैंने जो एक्सप्लेन किया बिल्कुल वही लिखा हुआ है। और यहां पर जैसे कि हम लोगों ने उसमें एक समतल वृत्ताकार कुंडली देखी थी, यहां पर हमारे पास क्या होना चाहिए, कम से कम दो, है ना, दो से ज्यादा भी हो सकती है, कम से कम दो, तभी यहां पर क्या होगा, अन्योन्य प्रेरकत्व उत्पन्न होगा, है ना, क्या होगा, अन्योन्य प्रेरकत्व। तो वहां पर हम लोगों ने जो देखा था कुंडली के लिए बी बराबर म्यू नॉट एन आई बटे दो आर, ये हमारा फॉर्मूला था समतल कुंडली के लिए। तो यहां पर दो कुंडली है, दो कुंडली है और यहां पे ये आर, दो कुंडली है, ठीक है। और पहले वाली कुंडली में जो धारा होगी वो मुख्य धारा होगी, दूसरे वाले कुंडली में जो धारा होगी वो क्या होगी, प्रेरित धारा होगी। तो इस प्रेरित, यहां पर इसको हम I P लिख लेते हैं, इसको हम लिख लेते हैं I S, secondary, primary और सेकेंडरी। बाकी सारी चीजें बस बिल्कुल वैसे ही होगी, बस मैं इसका फाइनली आप लोगों को लिख देती हूं कि यहां पर m बराबर फाई एस बटे I P हमारा आएगा, जैसे हम लोगों ने पहले किया था वैसे ही आप लोग इसको खुद से कर सकते हो। यहाँ पर केवल फेरों की संख्या एक थी, यहाँ पर क्या हो जाएगी, दो फेरों की संख्या हो जाएगी, एन वन और एन टू, क्योंकि दोनों अलग अलग कुंडलियां हैं वृत्ताकार, तो दोनों में फेरों की संख्या भी अलग अलग हो सकती है। क्या हो सकती है, बिल्कुल दोनों में फेरों की संख्या अलग अलग हो सकती है। और इसके अलावा दोनों की त्रिज्याएं भी अलग अलग हो सकती है, ये आर वन और ये are to, दोनों की त्रिज्याएं भी अलग-अलग हो सकती है। तो यहाँ पर फेरों की संख्या और यहाँ पे आ जाएगा क्या, आर वन आ जाएगा, आर वन आ जाएगा। और यहाँ पर जब क्षेत्रफल की बात करेंगे तो ये हो जाएगा क्या, are to का वर्ग, ठीक है। तो वहां पर क्या हो गया था, एक ही त्रिज्या थी तो दोनों कैंसिल हो गया था, यहाँ पर अलग-अलग त्रिज्या है। इसको आपको खुद से करना है क्योंकि मैंने स्वप्रेरकत्व के लिए आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है। अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के लिए आपको खुद से ट्राई करना है, क्योंकि जब यहां पर हम दूसरे वाले फ्लक्स की बात करेंगे फाई एस बराबर दूसरे वाले फ्लक्स की बात करेंगे तो ये जो दूसरा वाला फ्लक्स जो उत्पन्न हो रहा है ये आप लोगों के पहले वाले चुंबकीय क्षेत्र से उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, पहले वाले चुंबकीय क्षेत्र से उत्पन्न हो रहा है और पहले वाले चुंबकीय क्षेत्र से और बी वन, और यहाँ पर जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल वो दूसरे वाले कुंडली का क्षेत्रफल होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा समझना और खुद से करना आसान है, कुछ भी नहीं है, है ना। आ, इसके बाद इसके बाद आप लोगों को दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के बीच में जो अन्योन्य प्रेरकत्व है वो किस पर किस पर निर्भर कर रहा है, एन वन एन टू दोनों पर निर्भर कर रहा है, त्रिज्या आर वन पर भी निर्भर कर रहा है, क्षेत्रफल ए पर भी निर्भर कर रहा है, है ना। और यदि बिल्कुल दो कुंडलियों के भीतर अगर नर्म लोहे की एक छड़ अगर रख दी जाए तो अन्योन्य प्रेरकत्व क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि फ्लक्स में परिवर्तन भी बढ़ जाएगा, है ना। तो वहां पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल अन्योन्य प्रेरकत्व भी आप लोगों का बढ़ जाएगा। दो लंबी परिनालिकाओं के बीच में अन्योन्य प्रेरकत्व, तो अभी तक के जब हम लोगों ने एक सिंपल परिनालिका के समतल कुंडली के बाद हम लोगों ने क्या देखा था, एक समतल परिनालिका के लिए देखा था। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, दो परिनालिका। अब इस दो परिनालिका को क्या कर दिया गया है, बिल्कुल एक के अंदर एक, बिल्कुल, या तो फिर आप इसको इस तरीके से भी बना सकते हो, ये इस तरीके से भी बना सकते हो, ठीक है। तो ये क्या हो गया, दो परिनालिकाएं हो गई आप लोगों की, ठीक है, दो परिनालिकाएं हो गई। और बिल्कुल इसके लिए भी आप लोगों को क्या करना है, आ, अन्योन्य प्रेरकत्व आप लोगों को देखना है और जैसे हम लोगों ने स्वप्रेरकत्व निकाला था ठीक वैसे ही इसका भी होगा, तो इसका भी मैं आप लोगों को डायरेक्टली सूत्र अन्योन्य प्रेरकत्व का लिखवा दे रही हूँ, उसको आप लोगों को खुद से ट्राई करना है। जैसे कि हम लोगों को वहां पर एन बटे एल आया था, तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों के फेरों की संख्या पर निर्भर करेगा, एन वन एन टू, और ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, ये हो जाएगा आप लोगों का क्षेत्रफल। बट हाँ, यहां पर आप लोगों का जो है त्रिज्या आर, क्योंकि एक ही जैसी कुंडली है, एक ही जैसी परिनालिका है, ठीक है, एक ही जैसी परिनालिका है दो, एक ही जैसी दो परिनालिका है, तो यहाँ पे आर का मान एक जैसा है, ठीक है, यहाँ पे जो दोनों की त्रिज्या है आर, ये त्रिज्या एक जैसी है, बस इतना ही अंतर है, ठीक है। तो इसको भी खुद से आप ट्राई कर सकते हो। और इसके बाद हम लोग देखेंगे क्या, अब बिल्कुल निर्भर किस पर करती है, तो जो जो फॉर्मूला में लिखा है उसी उसी पर क्या करेगी, यहाँ पर निर्भर करेगी। इसके बाद स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में संबंध क्या है, ठीक है। स्वप्रेरण में क्या हो रहा था, खुद कुंडली में बहने वाली खुद की धारा में परिवर्तन करने से उसमें खुद में प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही थी, ये घटना स्वप्रेरण कहला रही थी। अब इसमें क्या हो रहा था, पहली कुंडली में जो बहने वाली धारा में परिवर्तन है वो अपने पास रखी दूसरी कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न कर रही थी, तो इस घटना को हम लोग क्या कर रहे थे, पड़ोसी के कारण जब हो रहा था तब अन्योन्य प्रेरण हो रहा था, है ना। प्रेरित धारा कुंडली की मुख्य धारा को सीधे प्रभावित करती है, मतलब कि जो अब इसमें क्या हो रहा था, पड़ोसी में उत्पन्न हो रहा था, इसमें क्या खुद के में उत्पन्न हो रहा है, तो ये क्या करेगा, अपने अपने मम्मी पापा का विरोध करेगा। अब इसका मम्मी पापा तो दूर है, पड़ोसी है, है ना, तो प्रेरित धारा दूसरी कुंडली में बहती है, प्राथमिक कुंडली की मुख्य धारा को सीधे प्रवाहित करती है, है ना, पहले वाली की। तो अब मतलब अपने मतलब उस खुद के अंदर का जो धारा है प्रेरित धारा, उसको प्रभावित ना करके अपने पड़ोसी की धारा को जिसके कारण उत्पन्न हुई है अपने कारण का विरोध करती है। स्वप्रेरण के लिए एक कुंडली आवश्यक है, इसमें क्या होना चाहिए, कम से कम कम से कम दो कुंडली होनी चाहिए, कम से कम दो कुंडली होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का स्वप्रेरक स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में संबंध। और इसके अलावा अगर मैं यहाँ पर आप लोगों का जो स्वप्रेरकत्व L है और जो अन्योन्य प्रेरकत्व M है, इन दोनों के बीच संबंध की अगर मैं बात करूं तो इसके लिए मैं आप लोगों को डायरेक्टली जो है फॉर्मूला लिखवा देती हूँ, क्योंकि इसका डेरिवेशन आप लोगों के काम का नहीं है। फॉर्मूला आप नोट कर सकते हो यहाँ पर, ये हो जाएगा M बराबर K वर्गमूल L1 और L2, ठीक है। L1 L2 क्या है, कम से कम दो कुंडलियां चाहिए हम लोगों को अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए, ठीक है, अन्योन्य प्रेरण की घटना के लिए। तो दोनों का स्वप्रेरकत्व L1 और L2 है, दोनों के बीच का अन्योन्य प्रेरण जो है वो आपका M है, और K यहाँ पर नियतांक है, K की वैल्यू आप लोगों को एग्जाम में दी रहेगी कि कितनी है, L1 L2 का मान दिया रहेगा, या फिर आप लोगों को K का मान पूछ सकता है, या आप लोगों को M का मान पूछ सकता है, L1 कुछ भी पूछ सकता है, पर यह फॉर्मूला को आप लोग नोट कर लो, ये फॉर्मूला को आप लोग अच्छे से नोट कर लो कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, इसके रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। बाकी आप लोगों का जो एल इक्विवेलेंट आप लोगों ने श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम में जो पढ़ा, इसके रिलेटेड आप लोगों का श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम का क्वेश्चन आएगा।
ठीक है, वैसे ये आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है, फिलहाल अभी आप इसको नोट कर लो। दोनों के बीच का रिलेशन है ये, स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व के बीच का। और इसके रिलेटेड एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी हम लोग देख लेते हैं कि एक बेलनाकार छड़ पर दो कुंडलियां हैं, ठीक है, एक बेलनाकार छड़ है, ठीक है, इस पर क्या है, दो कुंडलियां, ये एक कुंडली, ये दूसरी कुंडली, ठीक है, दो कुंडलियां, एक पर दूसरी लपेटी गई है, ठीक है, क्या एक के ऊपर दूसरी लपेटी गई है, बिल्कुल जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा ना परिनालिका वाले का केस, एक के ऊपर ही दूसरी लपेटी गई है। तो यहाँ पर अन्योन्य प्रेरण गुणांक कितना होगा? अन्योन्य प्रेरक गुणांक मतलब कि m का मान आप लोगों को पूछ रहा है कितना होगा। अभी जो मैंने आप लोगों को सूत्र बताया है वही सूत्र आप लोगों का इस्तेमाल होगा, यहाँ पे वही सूत्र इस्तेमाल होगा। आप लोगों को प्रत्येक कुंडली का प्रेरकत्व दिया हुआ है शून्य दशमलव एक हेनरी, ठीक है, मतलब आप लोगों को यहाँ पर L1 का मान दिया हुआ है शून्य दशमलव एक हेनरी, L2 का मान दिया है आप लोगों को शून्य दशमलव एक हेनरी, और आप लोगों को जो है यहाँ पर K का मान तो दिया नहीं है, है ना, K का मान लिखा नहीं है, बेलनाकार छड़ जैसे बोला है एक पर ही लपेटा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर K का मान हम एक लेंगे, ठीक है। और ये सारी तीनों वैल्यूज जब हम रखेंगे तो यहाँ पर एक वर्गमूल आप लोगों का आ जाएगा शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक, हल कर लो, आ जाएगा आंसर आप लोगों का अन्योन्य प्रेरकत्व। जल्दी से आंसर बताओगे कमेंट में लिख करके, ठीक है, आंसर आ जाएगा, बिल्कुल आप लोग लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आप होमवर्क में ले सकते हो, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल आप लोगों को निकालना है। अन्योन्य प्रेरण की घटना हो रही है स्वप्रेरकत्व के लिए, जैसे हम लोगों ने किया बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। अब ये जो हम लोगों ने अन्योन्य प्रेरण और स्वप्रेरण हम लोगों ने जो देखा, ठीक है, इसके रिलेटेड हम देख लेते हैं एक बढ़िया सा, आ, एक बढ़िया सा क्वेश्चन, बिल्कुल एक बढ़िया सा क्वेश्चन हम देख लेते हैं यहाँ पर। चलो, ये क्वेश्चन आपके सामने जो स्क्रीन पर है, सॉल्व करो। स्वप्रेरण, सॉरी कहाँ गया भाई, हाँ ये है आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, प्रेरण कुंडली से प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है प्रेरण कुंडली से? उच्च धारा और प्रबल विद्युत वाहक बल, निम्न धारा और प्रबल विद्युत वाहक बल, प्रबल धारा निम्न विद्युत वाहक बल, या फिर निम्न धारा या फिर निम्न विद्युत वाहक बल। जल्दी से बताओगे, चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। क्या प्राप्त होता है प्रेरण कुंडली से? ए, बी, सी या डी?
यहाँ पे क्या हो रहा था, जो प्रेरण कुंडली हम पढ़ रहे थे, चाहे वो स्वप्रेरकत्व का केस हो चाहे अन्योन्य प्रेरकत्व का केस हो, जो हम जो है एक्चुअल में जो हम लोग स्रोत से जो विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे उसके वजह से प्रेरण की घटना से क्या हो रहा था, चाहे वो स्वप्रेरण हो चाहे अन्योन्य प्रेरण हो, प्रेरण की घटना से विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा था और इस विद्युत वाहक बल के कारण क्या उत्पन्न हो रहा था, प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही थी। तो यहाँ पर ये जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा था, ये जो होगा वो क्या होगा, प्रबल विद्युत वाहक बल होगा और इस प्रबल विद्युत वाहक बल की वजह से जो प्रेरित विद्युत धारा होगी उसका मान कम होगा। ठीक है, प्रेरित विद्युत धारा का मान कम होगा, निम्न धारा उत्पन्न होगी। आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ में आ गया? चलो अब अगले सवाल की तरफ हम जाते हैं। अगला सवाल आपका, दो कुंडलियां एक दूसरे से बंद रखी जाती है, दो कुंडलियां एक दूसरे से बंद रखी जाती है, कुंडलियों की जोड़ी का पारस्परिक अधिष्ठान निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? वह दर जिस पर दो कुंडलियों में धाराएं बदल रही है, सापेक्ष स्थिति और अभिविन्यास पर निर्भर करता है, कॉइल के तारों की सामग्री पर निर्भर करता है, दो कुंडलियों में धाराओं पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? जब एक दूसरे से एक दूसरे पर बंद रखी जाती है, बिल्कुल जैसे कि हम लोगों ने देखा एक दूसरे पर इस तरीके से जब रखी जा रही थी दो कुंडलियां, तो किस पर निर्भर कर रहा था उनका जो पारस्परिक अधिष्ठान, मतलब कि जो अन्योन्य प्रेरण हो रहा था वो अन्योन्य प्रेरण किस पर निर्भर कर रहा था? जल्दी से आंसर बताएंगे, फटाफट आंसर बताएंगे जल्दी से, क्या होगा आंसर? ए बी सी या डी? जल्दी से क्या होगा आंसर, ए बी सी या डी? तो भाई इसका आंसर होगा बी। ठीक है, दोनों की सापेक्ष स्थिति कैसी है और उनका अभिविन्यास कैसा है, मतलब कि हम लोगों ने देखा था कि स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य अन्योन्य प्रेरकत्व में किस पर निर्भर कर रहा है, तो हम लोगों ने देखा था फेरों की संख्या पर, लंबाई पर, है ना, बिल्कुल उनकी त्रिज्या पर निर्भर कर रहा था, चुंबकशीलता पर निर्भर कर रहा था। तो कैसे क्या होगा इसका आंसर? सापेक्ष स्थिति और अभिविन्यास किस पर निर्भर कर रहा है? सापेक्ष स्थिति और अभिविन्यास। अगले सवाल पर जाते हैं। अगला सवाल क्या है हमारा? स्वप्रेरकत्व एल के दो शुद्ध प्रेरक अगर श्रृंखला मतलब कि श्रेणी में अगर जुड़े हों तो क्या होगा उनका शुद्ध अधिष्ठापन, मतलब कि कुल प्रेरकत्व, तुल्य प्रेरकत्व कितना हो? एल है उसका स्वप्रेरकत्व दो एल है, ठीक है, अगर वो श्रेणी क्रम में जुड़े हो तो ये तो बहुत आसान है यार, ए बी सी या डी, जल्दी से क्विकली आंसर करेंगे, इसके लिए तो बिल्कुल टाइम नहीं दूंगी, ये देख के आंसर करने वाला है। इसका आंसर होगा आपका दो एल, है ना, तुल्य आपको निकालना है यहाँ पर, प्रत्येक का आपको एल और एल दिया हुआ है, दोनों जुड़ जाएंगे, योग के बराबर होगा, तो आपका जो तुल्य प्रेरकत्व है वो आ जाएगा two L, option B is the right answer. ठीक है, इसके बाद, इसके बाद अगला सवाल, विद्युत वाहक बल की ध्रुवता किसके द्वारा दी जाती है? विद्युत वाहक बल की ध्रुवता किसके द्वारा दी जाती है? एम्पियर के परिपथीय नियम से, बायोसेवर्ट के नियम से, लेंज के लॉ से, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। विद्युत वाहक बल की ध्रुवता मतलब कि उसकी दिशा है ना, विरोध में होगी कि साथ में होगी? दिशा अभी पढ़ा हम लोगों ने, क्या होगा? देख के आंसर करो, ए बी सी या डी, जल्दी क्विकली। अरे भाई ये तो बहुत ही आसान है, इसका आंसर होगा लेंज लॉ। क्या होगा? लेंज लॉ। ई बराबर minus L D I by D T या फिर ई बराबर minus N D phi by D T. ये किससे मिल रहा था हम लोगों को? लेंज के नियम से मिल रहा था, है ना, लेंज के नियम से मिल रहा था। अगला सवाल, एक गतिमान चालक कुंडली एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करता है, यह किसके अनुसार होता है? लेंज के लॉ से, फैराडे के नियम से, कुलाम के नियम के या एम्पियर के नियम से? विद्युत वाहक बल किसके कारण होता है? यह भी बहुत ही आसान सवाल है भाई, ये होता है, इसका आंसर क्या होगा? सेकंड, फैराडे का नियम। दो नियम हम लोगों ने पढ़ा ना, तो फैराडे के द्वितीय नियम से क्या होता है? बिल्कुल फैराडे के द्वितीय नियम से यहाँ पर हमारे को क्या मिल रहा था? विद्युत वाहक बल मिल रहा था, ठीक है, द्वितीय नियम से। द्वितीय नियम यही था ना, द्वितीय नियम एन लिखा हुआ है, ये एन एन, ठीक है, एन लिखा हुआ है। तो हो गया भाई। इसके बाद और कोई क्वेश्चन है क्या? देख लेते हैं, और कोई क्वेश्चन होगा तो है भाई। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार क्या होता है? ऑप्शन ए, विद्युत क्षेत्र समय में परिवर्तनशील होता है, परिवर्तनशील चुंबकीय प्रवाह द्वारा उत्पन्न होता है विद्युत क्षेत्र। चुंबकीय क्षेत्र अलग अलग समय के विद्युत प्रवाह द्वारा निर्मित होता है। चुंबकीय क्षेत्र गतिमान आवेश से जुड़ा होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या आएगा ऑप्शन? देखो, विद्युत क्षेत्र समय परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्पन्न होता है, तो भाई विद्युत चुंबकीय प्रेरण में चुंबकीय क्षेत्र अलग अलग समय के विद्युत प्रवाह द्वारा निर्मित होता है। चुंबकीय क्षेत्र गतिमान आवेश, आवेश से तो अभी यहाँ पर कोई कनेक्शन है नहीं उतना ज्यादा। ये ऑप्शन ए बी सी या डी, जल्दी से आंसर करो, क्या आएगा? चलो डबल टिप दे देती हूँ, ये और ये हट गया। ए या बी, जल्दी बताओ, ए या बी, फटाफट कौन बताएगा आंसर? तो भाई इसका आंसर जो होगा ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ऑप्शन बी, चुंबकीय क्षेत्र अलग अलग समय के विद्युत प्रवाह द्वारा, है ना, तभी तो क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन से ही चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित धारा उत्पन्न होगी। क्या होगी? चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका ऑप्शन बी करेक्ट। ठीक है, हो गया। चलो, तो ये तो हो गया आप लोगों का, ये तो हो गया आप लोगों का ऑब्जेक्टिव अब हम जो है बिल्कुल काफी जल्दी से देख लेते हैं। ये देखो बिल्कुल काफी, ये जो कॉइल अभी हम लोग पढ़ रहे हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा एनिमेशन देख लेते हैं, थोड़ी मस्ती हो जाए, थोड़ी मस्ती हो जाए, थोड़ा एनिमेशन देख लेते हैं। ये जो कॉइल है बहुत काम की चीज है और बिल्कुल ये जो है बिल्कुल सोलेनाइड की तरह बिहेव कर रही है, जिसमें क्या उत्पन्न हो रहा है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। इसको बिल्कुल हम लोग जो है चोक कुंडली भी बोलते हैं, चोक कुंडली भी बोलते हैं। इसके बारे में अभी जो भी हम लोगों ने पढ़ा यहाँ पर, जो हम लोगों का स्वप्रेरकत्व, अन्योन्य प्रेरकत्व जो भी हुआ, फेराडे का एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने देखा था, वहां पर बिल्कुल इस तरीके से हो रहा था। यहाँ पर क्या हो रहा था, जो प्रेरित विद्युत धारा है उसकी दिशा जो है बार बार दूर पास ले जाने से बदल रही थी। तो बिल्कुल मैं ये एनिमेशन आप लोगों को दिखाना चाहती थी जो सारा ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब जो सेल्फ इंडक्शन हम लोगों ने पढ़ा है इसको हम थोड़ा क्विकली देख लेते हैं। काफी क्विकली अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो खुद में कैसे जो भी हम लोगों ने स्वप्रेरकत्व पढ़ा वो कैसे हो रहा है, ध्यान से देखो। बिल्कुल इस तरीके से हम लोग क्या कर रहे हैं, विद्युत धारा बहा रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हो रहा है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। और जब हम लोग जो विद्युत धारा यहाँ पर बहा रहे हैं, इसमें अगर हम क्या करेंगे, समय के साथ परिवर्तन करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, समय के साथ परिवर्तन करेंगे, ठीक है। तो देखो समय के साथ परिवर्तन करेंगे, ये परिवर्तन हम लोगों को इस बल्ब से देखने के लिए मिलेगा, बल्ब से देखने के लिए मिलेगा। जैसे ही हम विद्युत धारा कम करेंगे तो ये बल्ब में क्या हो जाएगा, लाइट डीम हो जाएगी, है ना। और जैसे ही विद्युत धारा को बढ़ाएंगे तो ये क्या होगा, चमकीला हो जाएगा। तो इस तरीके से समय के साथ क्या हो रहा है, समय के साथ विद्युत धारा में परिवर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होगी, क्योंकि यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा। आप देख पा रहे हो बल रेखाएं कम ज्यादा हो रही हैं, क्या हो रही है, कम ज्यादा हो रही है। ये जो ब्लू कलर की लाइन दिखा रही है ये प्रेरित धारा है, जिस धारा में मुख्य धारा बह रही है उसके विपरीत दिशा में उत्पन्न होगा, अपने ही मम्मी पापा का क्या कर रहा है, विरोध कर रहा है। तो ये क्या कहलाया आप लोगों का, स्वप्रेरकत्व कहलाया। ये क्या कहलाया आप लोगों का, बिल्कुल स्वप्रेरकत्व कहलाया, ठीक है। स्वप्रेरकत्व देख लिया आपने। अब हम लोग देख लेते हैं अन्योन्य प्रेरकत्व। अन्योन्य प्रेरकत्व में क्या हो रहा है, बिल्कुल यहां पर देख लो, दो कुंडलियां होंगी, यहां पर क्या होंगी, दो कुंडलियां। अब ये दो कुंडलियों में एक में हम लोगों ने क्या करा है, प्राइमरी कुंडली में हम लोग यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। और ये चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आने के कारण यहाँ पर भी क्या हो रहा है, चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होगा इस दूसरे वाले कॉइल में, सेकेंडरी कॉइल में। और जब इसमें चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होगा और ये भी समय के साथ परिवर्तनशील रहेगा, अगर हम क्या करेंगे, इसमें जो हम विद्युत धारा लगा रहे हैं इसको अगर हम क्या करेंगे, बार बार समय के साथ बदलेंगे तो ठीक है, ये समय के साथ बदलेंगे तो यहाँ पर भी जो फ्लक्स होगा वो परिवर्तनशील फ्लक्स होगा, जिसके वजह से दूसरे वाले कॉइल में, ये दूसरे वाले कॉइल में क्या होगा, यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। ये प्रबल विद्युत वाहक बल और निम्न धारा उत्पन्न होगी, चाहे स्वप्रेरण में हो चाहे अन्योन्य प्रेरण में हो। अभी अभी हम लोगों ने एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखा था और बिल्कुल ये हम लोगों को कहां से पता चलेगा, ये जो अमीटर हम लोगों ने दूसरी कुंडली में लगा रखी है, ये अमीटर जो दूसरी कुंडली में लगा रखी है, यहाँ पर जो विक्षेप है ये हम लोगों को बताएगा। यही क्या है, म्यूचुअल इंडक्टेंस का कॉन्सेप्ट है। क्या है, म्यूचुअल इंडक्टेंस का कॉन्सेप्ट है। अब इसके आगे, इसके आगे हम लोगों को क्या पढ़ना है, इसके आगे हम लोगों को पढ़ना है गतिक विद्युत वाहक बल। गतिक विद्युत वाहक बल क्या होता है, पहले सबसे पहले तो जल्दी से डायग्राम बना लो। इस डायग्राम में क्या दिखाई दे रहा है आप लोगों को कि चुंबकीय क्षेत्र, जाहिर सी बात है क्रॉस और डॉट, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व अध्याय आप लोगों को याद होगा। इस तरह से जब भी हम लोग क्या करते थे, चुंबकीय क्षेत्र को अंदर की ओर जब हम लोगों को दर्शाना होता था तो अंदर की ओर दर्शाने से हम लोग क्या करते थे, क्रॉस से प्रदर्शित करते थे। और जब हम लोग डॉट बनाते थे, है ना, जब इस तरीके से हम लोग क्या बनाते थे, डॉट बनाते थे, तो वहां पर हम लोग चुंबकीय क्षेत्र को बाहर की ओर प्रदर्शित करते थे। तो जब हम लोगों को आ, ये डायग्राम बनाना है तो सबसे पहले चुंबकीय क्षेत्र तो आप लोगों को याद ही होगा। अब गतिक विद्युत वाहक बल, गतिक विद्युत वाहक बल, इसका मतलब ये विद्युत वाहक बल तो हम लोगों ने पढ़ लिया, फैराडे के नियम से हम लोगों को विद्युत वाहक बल मिल रहा है। पर यहां पर गतिक विद्युत वाहक बल कैसे मिलेगा, तो ये इस तरह से अंदर की ओर जब हम एक चुंबकीय क्षेत्र लेंगे और इस चुंबकीय क्षेत्र में मान लो कि हम जो है इस तरीके से क्या रखते हैं, एक तार, एक तार को जब हम क्या करते हैं इस तरीके से यहां पर रखते हैं, ठीक है, इस तरीके से हम लोगों ने तार को रखा है और ये तार एक तरफ से खुला है, एक तरफ से खुला है, और इस एक तरफ से खुले हुए तार में, इस एक तरफ से खुले हुए तार में अगर हम एक चालक तार, ये भी एक चालक तार ही है, और एक और चालक तार लेते हैं, उसको बिल्कुल इस तरीके से ऊपर से हम चिपका करके रखते हैं, ठीक है, बिल्कुल ऊपर से चिपका करके रखते हैं, है ना। तो अब यहाँ पर ये जो ऊपर से चिपका करके हम लोगों ने रखा है, अब हमको करना क्या है, इसको हम लोगों को आगे पीछे करना है, ठीक है। क्या करना है हमको, इसको हम लोगों को आगे पीछे करना है। तो मतलब इधर आगे करेंगे तो क्या होगा, इधर आगे करेंगे तो इधर, इधर क्या होगा, विस्थापन होगा। अगर इधर आग, इधर पीछे करेंगे तो क्या होगा, इधर, इधर विस्थापन होगा, है ना। तो यहां पर, यहां पर जब इस तरीके से कर रहे हैं, होगा क्या, देखो समझना बात को, ठीक है। पहले जब हम लोग येलो कलर का जो चालक तार रखे थे ना सिर्फ, तब हमारे पास बंद परिपथ नहीं था, ठीक है। अब इस येलो कलर के चालक तार के ऊपर जब हम लोगों ने ये पिंक कलर का जो चालक तार को ऐसे जोड़ के रख दिया, चिपका के रख दिया, ठीक है, तो अब हम लोगों को क्या बन गया, बंद परिपथ बन गया, ठीक है। क्या बन मिल गया यहाँ पर हम लोगों को, बंद परिपथ मिल गया, ठीक है। अब ये जो चुंबकीय क्षेत्र है, ये चुंबकीय क्षेत्र है। अब इस चुंबकीय क्षेत्र में अगर हम क्या करेंगे, इस चुंबकीय क्षेत्र में अगर हम, अगर हम क्या करेंगे, यहां पर ये जो हमारा आ, मतलब कि ये हम लोगों ने जो चालक तार लिया है, इसको अगर हम क्या करेंगे, इस तरह से बिल्कुल आगे पीछे आगे पीछे बार बार क्या करेंगे, मूव करेंगे, है ना। बार बार क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर, इसको मूव कर रहे हैं। तो यहाँ पर मूवमेंट की वजह से क्या उत्पन्न होगा, मूवमेंट की वजह से यहाँ पर जो है मोशन, है ना, मोशन होगा। और यहाँ पर इस मोशन की वजह से क्या होगा, ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, उत्पन्न होगा, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। तो ये मोशन की वजह से यहाँ पर जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, मतलब कि गति की वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हो रहा है, विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, जो गतिक विद्युत वाहक बल कहला रहा है। क्या कहला रहा है, गतिक विद्युत वाहक बल कहला रहा है। तो जैसे कि हम लोगों ने विद्युत वाहक बल के लिए जो है फैराडे के नियम से हम लोगों को ई बराबर, है ना, ई बराबर minus N D phi by D T हम लोगों को मिला था, ठीक है। यहां पर ये जो मोशनल ईएमएफ है, ठीक है, ये मोशनल ईएमएफ है। जब मोशनल ईएमएफ हम लोग निकालेंगे तो वहां पर इसको डिराइव करने के लिए हम लोगों को क्या-क्या चाहिए होगा। तो सबसे पहले ये जो आ, लंबाई है एल, मतलब ये जो लेंथ है, ये हम इसको क्या करेंगे, हम लोग स्मॉल एल कंसिडर करेंगे। और ये जो चुंबकीय क्षेत्र है, ये चुंबकीय क्षेत्र को हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र को हम बी कंसिडर करेंगे, ठीक है। अब यहां पर ये जो दूरी है, इस दूरी को हम ले लेते हैं क्या, स्मॉल एक्स दूरी ले लेते हैं। और जैसे कि जब इसको हम लोग क्या करेंगे, इस चालक तार को, पिंक कलर की तार को जब हम लोग आगे पीछे मूव करेंगे, तो जब इधर मूव करेंगे तो क्या होगा, ये एक्स की दूरी जो है क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और जब हम लोग इधर मूव करेंगे, है ना, जब इधर मूव करेंगे तो क्या हो जाएगी, एक्स की दूरी कम हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा, आगे पीछे मूव करने की वजह से यहां पर मोशनल ईएमएफ उत्पन्न होगा। पर इसका डेरिवेशन हम लोग छोटा सा डेरिवेशन करेंगे, ठीक है, छोटा सा डेरिवेशन करेंगे किस तरीके से गतिक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है। पर इसके लिए हम जल्दी से इसका एक छोटा सा बढ़िया सा एनिमेशन हम इसका देख लेते हैं, जिससे आप लोगों को बहुत ही आसानी से एकदम से अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब इस एनिमेशन में क्या किया गया है, आप लोग देख सकते हो कि ये जो चुंबक रखा गया है, ये जो पहले से चुंबकीय क्षेत्र जो हम लोगों ने अंदर की ओर लिया है, वो अंदर की ओर चुंबकीय क्षेत्र दिखाने के लिए यहां पर क्या किया गया है, बिल्कुल चुंबक रखा गया है। यहां पर अमीटर लगाया गया है। तो ये जो अमीटर लगाया गया है वो इसलिए लगाया गया है ताकि यहां पर जो गतिक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से विद्युत धारा उत्पन्न होगी। तो ये विक्षेप से हम लोगों को जो है गतिक विद्युत वाहक बल का मान जो है इस प्रेरित धारा से यहाँ पे हम लोगों को मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आप लोगों को दिखाई गई है, अंदर की ओर यहाँ पर रखा गया है और यहाँ पे चालक तार के ऊपर जो पिंक कलर की लाइन मैंने खींची थी, बिल्कुल उसी तरीके से ये जो पिंक कलर की लाइन है, है ना, ये क्या करेगी, ऊपर से जब हम लोग रख देते हैं इसको यहाँ पर, तो ये बंद परिपथ बन जाता है। अब चुंबकीय क्षेत्र में ये बंद परिपथ मौजूद होने के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जो जिसकी वजह से प्रेरित धारा उत्पन्न होगी। और ये जो प्रेरित धारा उत्पन्न होगी, ठीक है, ये जो प्रेरित धारा उत्पन्न होगी ये गतिक विद्युत वाहक बल के वजह से उत्पन्न हो रही है। और यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल रहा है, गतिक विद्युत वाहक बल का कॉन्सेप्ट मिल रहा है।
और इस गतिक विद्युत वाहक बल के कॉन्सेप्ट को हम लोग जो है फ्लेमिंग का जो दाएं हाथ का आ, नियम था, बिल्कुल फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, जहां पर हम लोग क्या करते थे, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, बल की दिशा, तो बल की जो दिशा है वो जो मोशन की दिशा होगी वही आपके लिए क्या होगी, यहाँ पर जो मोशन की दिशा होगी वही आपके बल की दिशा होगी। और बल की दिशा, और यहाँ पर क्या हो रहा है, गति हो रही है, गति की वजह से यहाँ पर समय के साथ विस्थापन में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। अब समय के साथ जो विस्थापन में परिवर्तन हो रहा है वो क्या कहलाता है, वो क्या कहलाता है, बिल्कुल वेग कहलाता है। इस वजह से यहाँ पर क्या आ गया आप लोगों का, वेग आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों के फैराडे के नियम, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल और आप लोगों का जो बिल्कुल यहाँ पर विस्थापन जो समय के साथ परिवर्तन हो रहा है, विस्थापन में समय के साथ परिवर्तन, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, वेग उत्पन्न हो रहा है। तो अब जब ये गतिक विद्युत वाहक बल हम लोग जब कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, ये गतिक विद्युत वाहक बल यहाँ पर किस पर किस पर निर्भर कर रहा है, चुंबकीय क्षेत्र पर निर्भर कर रहा है, ठीक है, और विस्थापन जो हो रहा है उस पर निर्भर कर रहा है। तो इसका सूत्र हम लोगों को डिराइव करना है, कैसे करेंगे इसका सूत्र डिराइव, जल्दी से बताओ फटाफट से, कोई बता सकता है क्या कैसे कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग, कैसे कर सकते हैं यहाँ पर? तो भाई इसके लिए सबसे पहली बात, इसके लिए अब यहाँ पर जो विद्युत वाहक बल होगा, मोशनल विद्युत वाहक बल मतलब कि गतिक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, ये किसकी वजह से हो रहा है, फ्लक्स में परिवर्तन की वजह से, है ना, किसकी वजह से हो रहा है, फ्लक्स में परिवर्तन की वजह से। अब यहाँ पर ये जो फ्लक्स में परिवर्तन होगा, ये जो फ्लक्स में परिवर्तन होगा वो चुंबकीय क्षेत्र तो है, यहाँ पर एक चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है। अब ये चुंबकीय क्षेत्र और ये जो क्षेत्रफल सदिश, इसका क्षेत्रफल सदिश कहाँ से आएगा, इसका जो क्षेत्रफल निकलेगा, सबसे पहले ये जो L लंबाई हम लोगों ने लिया, ये क्या लिया, L लंबाई जो हम लोगों ने लिया, और ये जो विस्थापन रहेगा x, ठीक है, ये विस्थापन रहेगा, यहाँ से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, क्षेत्रफल सदिश मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र और क्षेत्रफल की जगह में क्या रख सकते हैं, बिल्कुल इस तरीके से बी एल एक्स, ठीक है, ये एल एक्स क्या है, क्षेत्रफल है। अब आगे हम लोग क्या करेंगे, इसका मान जब हम लोग यहाँ पर रख देंगे, ठीक है, तो यहाँ पे फेरों की संख्या तो एक है, ठीक है, फेरों की संख्या क्या हो गई यहाँ पर, एक हो गई, इसलिए हम लोग इसको लिख सकते हैं माइनस ये d बाई डी टी और फाई के जगह में हम लोग रख देंगे बी एल एक्स, ठीक है, क्या रख देंगे, बी एल एक्स। अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो लंबाई हम लोगों ने ली है, ये लंबाई तो फिक्स है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र जो हम लोगों ने लिया है वो भी फिक्स है, अंतर किसमें हो रहा है, इसको हम क्या कर रहे हैं, बिल्कुल आगे पीछे कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आगे पीछे कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हम लोग इसको जो है इस डायरेक्शन में ध्यान देना, यहाँ पर ध्यान देना कि जब हम लोग क्या करते हैं, इसको इस डायरेक्शन में मूव करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो एक्स दूरी हम लोगों ने लिया है इसमें क्या हो रही है, कमी हो रही है, ठीक है, एक्स दूरी लिया है वो कमी ली हो रही है, और ये एल और ये बी क्या है, फिक्स है, तो यहाँ पर एल और बी फिक्स है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इसको बाहर ले लेंगे। सबसे पहले बी और एल फिक्स है, माइनस हो गया, ये बाहर हो गया, परिवर्तन किसमें हो रहा है, तो विस्थापन में परिवर्तन हो रहा है, किसमें परिवर्तन हो रहा है, विस्थापन में परिवर्तन हो रहा है। और जब ये विस्थापन में परिवर्तन हो रहा है तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये कम हो रहा है, क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। इस वजह से यहां पर जब यहाँ पे हम इस डायरेक्शन में कर रहे हैं तो यहां से हम लोग माइनस चिन्ह हटाएंगे, कारण इसका क्या है? कारण इसका ये है क्योंकि विस्थापन क्या हो रहा है, x जो है वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। और हम लोगों ने पढ़ा था कि जब फ्लक्स में बढ़ोतरी होती है तो विपरीत दिशा में जो है विद्युत धारा उत्पन्न होती है, जब फ्लक्स में कमी होती है तो समान दिशा में क्या होता है, समान दिशा में विद्युत धारा, प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? समान दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। और क्योंकि हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, विस्थापन को कम कर रहे हैं, जिसकी वजह से इससे गुजरने वाला फ्लक्स में, क्योंकि क्षेत्रफल कम हो रहा है, क्षेत्रफल कम हो रहा है तो क्या होगा, जो, अ, फ्लक्स है, फ्लक्स में क्या आएगी, कमी आएगी, जिसकी वजह से समान दिशा में यहाँ पर क्या होगा, विद्युत धारा उत्पन्न होगा। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पर माइनस चिन्ह को हटा दिया है। अब ये जो है विस्थापन में जो समय के साथ परिवर्तन है वो किसके बराबर होगा, इस इसका जो ये रॉड जो है इसको जो आगे पीछे हम कर रहे हैं, ये रॉड को जो हम क्या कर रहे हैं, आगे पीछे कर रहे हैं, ठीक है, तो इसके वेग के बराबर होगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं क्या, क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, बी एल वी, ठीक है, क्या लिख सकते हैं, बी एल वी। तो यहाँ पर जो ई एम एफ आ गया, जब हम लोग क्या कर रहे हैं, रॉड को इधर खसका रहे हैं, ठीक है, रॉड को हम लोग क्या कर रहे हैं, इधर खसका रहे हैं, तो जो यहाँ पर मोशनल ई एम एफ जो उत्पन्न हो रहा है वो होगा क्या, बी एल वी, ठीक है, क्या होगा, बी एल वी। अब इसी के साथ अगर हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग यहाँ पर रॉड को इस साइड में अगर करेंगे, ठीक है, इस साइड में करेंगे, तो यहाँ पर जो हम लोगों को ई एम एफ मिलेगा ये होगा माइनस बी एल वी, ठीक है, माइनस बी एल वी को मैंने रेड कलर से लिखा है, और इसके बाद अगर इधर होगा तो मैं इसको लिख देती हूँ ब्लू कलर से, ई बराबर क्या, बी एल वी। कलर से आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल कलर से आप लोग देख सकते हो, दोनों को आप लोग लिख सकते हो, नोट कर सकते हो, है ना। कारण भी मैंने आप लोगों को बता दिया, क्योंकि जब हम लोग क्या कर रहे हैं, राइट साइड में मूव कर रहे हैं, तो राइट साइड में मूव करने के कारण यहाँ पर क्षेत्रफल बढ़ रहा है, क्षेत्रफल बढ़ने की वजह से क्या बढ़ेगा, आपका फ्लक्स बढ़ेगा, फ्लक्स बढ़ेगा तो जो प्रेरित विद्युत धारा है वो विरोध में उत्पन्न होगी, और जब क्षेत्रफल कम होगा, है ना, इधर मूव करेंगे तो क्षेत्रफल कम होगा, फ्लक्स भी कम होगा, तो समान दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होगी, समान दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होगी, इस वजह से वहां पर क्या आ रहा है, माइनस का साइन जो है वो बिल्कुल हट जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को क्या मिल रहा है यहाँ पर, इस तरह से आप लोगों को प्रेरित विद्युत धारा मिल रहा है। लिख सकते हो सारी थ्योरी आप लोग इसको, है ना, लिख सकते हो आप इसकी सारी थ्योरी लिख सकते हो। ये हो गया आप लोगों का गतिक विद्युत वाहक बल, ठीक। इसके बाद ये कॉन्सेप्ट हमारा हो गया। इसके बाद हम लोगों को जो अगला कॉन्सेप्ट पढ़ना है, भंवर धाराएं, ठीक है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। भंवर का मतलब बिल्कुल जैसे चक्रवात आता है ना, उसी तरीके से यहाँ पर क्या आता है, विद्युत धाराओं का, विद्युत धाराओं का चक्रवात आता है, प्रेरित विद्युत धारा का चक्रवात आता है। अब ये कैसे होता है, तो उसके लिए हम बढ़िया एक एनिमेशन देख लेते हैं, जिसके बाद अगर हम इसको समझेंगे तो बहुत ही आसानी से हमको समझ में आएगा, ठीक है। बहुत आसानी से जब हमको समझ में आएगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हम लोगों ने क्या है, परिवर्तनशील विद्युत धारा यहाँ पे प्रवाहित हम कर रहे हैं, ठीक है। तो बार बार यहाँ पे क्या हो रहा है, कम ज्यादा, कम ज्यादा यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। क्या कम ज्यादा हो रहा है यहाँ पर, जो विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं वो कम ज्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से इसमें इस, इस कुंडली में, इस कुंडली में जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बन रही है वो भी क्या हो रही है, बार बार कम ज्यादा हो रही है। देखो यहाँ पे परिवर्तनशील प्रत्यावर्ती धारा हम लोग यहाँ पर प्रवाहित कर रहे हैं, जो अगले अध्याय में आप लोगों को बहुत डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। ये परिवर्तनशील विद्युत धारा ये गई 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 कॉइल में आई, इसमें यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं उत्पन्न होंगी। तो यहाँ पर जब ज्यादा धारा होगी तो ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं उत्पन्न होगी, जब धारा कम होगी तो कम चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो बार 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 यहां पर क्या हो रहा है, कम ज्यादा कम ज्यादा, लगातार लगातार कम ज्यादा कम ज्यादा हो रहा है, ठीक है, लगातार कम ज्यादा कम ज्यादा हो रहा है, ठीक है। अब इसके कारण अब लगातार यहां पर चुंबकीय क्षेत्र कम ज्यादा होने के कारण फ्लक्स में भी परिवर्तन, एक बार फ्लक्स बढ़ेगा एक बार घटेगा, एक बार बढ़ेगा एक बार घटेगा, तो बार बार क्या हो रहा है, फ्लक्स में भी परिवर्तन हो रहा है। अब अगर हम क्या करेंगे, इसके पास एक जो है इस तरीके से एक चौकोर एक चौकोर वर्गाकार हम लोगों ने कॉइल रख दिया, ठीक है। ये वर्गाकार जब हम लोगों ने कॉइल रख दिया तो जाहिर सी बात है कि इस चुंबकीय क्षेत्र के कम ज्यादा होने के कारण, फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण यहाँ पर क्या होगा, अन्योन्य प्रेरकत्व के कारण, अन्योन्य प्रेरकत्व के कारण यहाँ पर विद्युत धारा प्रेरित होगी, विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा, ठीक है, विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा। देखो यहाँ पर हो रहा है। अब देखो इस विद्युत बार बार क्योंकि कम ज्यादा हो रहा है तो इसकी वजह से यहां पर क्या होगा, फ्लक्स बढ़ेगा घटेगा, बढ़ेगा घटेगा, और बढ़ने घटने के कारण जब फ्लक्स बढ़ती है तो विपरीत दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, जब फ्लक्स घटती है तो समान दिशा में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, जिसकी वजह से बार बार घटने बढ़ने की वजह से जो प्रेरित धारा है, प्रेरित धारा देखो यहाँ पे कम ज्यादा हो रही है, और कम ज्यादा होने के कारण, कम ज्यादा होने के कारण आप लोग देख पा रहे हो इस तरीके से भंवर, है ना, बिल्कुल चक्रवात में जैसे बिल्कुल हवा का भंवर होता है उसी तरीके से यहाँ पर प्रेरित धारा का भंवर उत्पन्न हो रहा है। यही क्या कहलाता है, भंवर धारा कहलाता है। क्या कहलाता है, भंवर धारा कहलाता है। और इसका रियल लाइफ में बहुत सारा यूज है, रियल लाइफ में इसका बहुत सारा यूज है, पर पहले इसकी थ्योरी को हम लोग समझ लेते हैं कि जब एक चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है, परिवर्तन किया जाता है, ये फ्लक्स बार बार क्या हो रहा है, एक बार बढ़ रहा है एक बार घट रहा है, है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है, चालक में जो प्रेरित धारा उत्पन्न हो रही है उसके क्या होते हैं, उसके कई चक्करदार प्रेरित धाराएं, बिल्कुल कम ज्यादा फिर कम फिर ज्यादा, इस तरीके से क्या हो रहा है, बार बार घटने के कारण इस तरीके से भंवर उत्पन्न हो रहे हैं, ठीक है। क्या उत्पन्न हो रहे हैं, भंवर उत्पन्न हो रहे हैं। तो ये भंवर इस तरीके से जो धाराओं का भंवर उत्पन्न हो रहा है ये क्या कहलाती है, भंवर धाराएं कहलाती है। अंग्रेजी में इसको कहते हैं एडी करंट, ठीक है। इसका बहुत, इसका उपयोग करके बहुत सारे इक्विपमेंट्स बढ़ा बनाए गए हैं, आगे देखेंगे हम। जिन चालकों का प्रतिरोध क्या होता है, अधिक होता है, उनमें भंवर धाराओं का मान क्या होता है, कम होता है। कई जगह ऐसे होते हैं जहां पर हम लोगों को भंवर धाराओं को, जैसे कि आगे आप ट्रांसफार्मर के बारे में जब पढ़ोगे तो वहां पर हम लोगों को भंवर धाराओं को कम करने की जरूरत पड़ती है। तो ऐसा भी कंडीशन आता है कि वहां पे हम लोगों को भंवर धाराओं को कम करने के लिए प्रतिरोध को बढ़ाना पड़ता है, और कहीं पर भंवर धाराओं का उपयोग करके कई यंत्र बनाए जाते हैं। तो भाई ये सिचुएशन की डिमांड के हिसाब से होता है जो भी होता है, और बहुत आसान है ये भंवर धाराएं। इसके गुण हम लोग देख लेते हैं, गुण देख लेते हैं कि भंवर धाराओं का चक्रण सदैव कब होता है, बंद पथों में होता है। तो सीधी सी बात है भाई, यहाँ पर जो भी हो रहा है बंद पथ में हो रहा है। मोशनल ईएमएफ गतिक विद्युत वाहक बल भी हम लोगों ने जब देखा था तो हम लोगों ने क्या किया था, एक चालक तार से उस परिपथ को जब बंद किया था तब जाकर के उसमें क्या उत्पन्न हुआ था, प्रेरित धारा उत्पन्न हुआ था। और यहां पर बोल रहा है कि ये जो एडी करंट्स है, भंवर धारा है, अब इतना बार उसमें चेंज आ रहा है, कम ज्यादा कम ज्यादा करके गोल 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 सर्कल में बन रहा है, बिल्कुल इस तरीके से गोल गोल सर्कल में बन रहा है, तो उनका मापन असंभव है, मापन असंभव है। और भंवर धाराओं का चक्रण ताल आरोपित बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के क्या होता है, लंबवत होता है, बिल्कुल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत होगा। और सामान्यतः धात्विक वस्तुओं में प्रतिरोध अल्प होता है। धात्विक वस्तुओं में मतलब कि जो कि कंडक्टिंग वस्तुएं हैं, ठीक है, चालक वस्तुएं हैं, उसमें प्रतिरोध कम होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, परिणाम स्वरूप भंवर धाराएं ज्यादा होती है, ठीक है, भंवर धाराएं ज्यादा होती है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, धातु की जो चीज है, जो चालक धातु है, वो क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो कभी-कभी हम लोगों को, को भंवर धाराओं को कम करने के लिए प्रतिरोध को बढ़ाना पड़ता है, मैंने बताया ऑलरेडी। धात्विक वस्तु गर्म होकर पिघल भी सकती है, पिघल जाएगी तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है, है ना, काफी सारा नुकसान भी हो सकता है। धात्विक वस्तु पर कार्यरत विरोधी भंवर बल लेंज नियम का प्रबल विरोध करता है, ठीक है, मतलब ये जो लेंज का नियम था उसका विरोध करेगा, है ना, विरोध करेगा लेंज के नियम का भंवर बल। और इसके उपयोग है प्रेरण भट्टी, विद्युत ब्रेक, है ना, रुद्ध दोल धारा मापी, कार स्पीडोमीटर, ऊर्जा मापी, तो ये सब इसके उपयोग है। और आपका ये होमवर्क है, मैं हमेशा आप लोगों को प्रैक्टिकल चीजें आप लोगों को बताती हूँ। आप लोगों को ये एडी करंट या फिर जो भंवर धाराएं हम लोगों ने अभी पढ़ा, ठीक है, इसका रियल लाइफ में क्या यूज है, बहुत सारा यूज है, बहुत इंटरेस्टिंग है ये, ठीक है। एडी करंट भंवर धाराएं ही इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल चक्रवात जैसे हवा के कारण उत्पन्न होता है ना, तो वो दाब में परिवर्तन के कारण होता है, वायुमंडलीय दाब में, हवा के दाब में परिवर्तन के कारण। और यहाँ पे क्या हो रहा है, बार बार फ्लक्स में परिवर्तन की वजह से हो रहा है, कम ज्यादा होने की वजह से, ठीक है। तो ये भंवर धाराओं से जो क्वेश्चन है आप लोगों को एक दो नंबर का क्वेश्चन ही आएगा और आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें देखने के लिए मिल सकता है। और बाकी जो मोशनल ईएमएफ है इसके रिलेटेड आप लोगों को क्वेश्चन अगर आएगा तो ये आप लोगों का फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होगा। आप लोगों को यहाँ पर बीएलवी में क्या रखना होगा, मान रखना होगा। और अगर आप लोगों को कैलकुलेशन करने के लिए न्यूमेरिकल भी पूछेगा तो बस यही पूछेगा। बाकी हम लोग ये सारी क्वेश्चंस तो हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है। और अगर क्लास अच्छी लगी है तो जल्दी से आप लोगों को कमेंट में बिल्कुल आप लोगों को बताना है कि आज की क्लास कैसी रही। इस पूरे चैप्टर में हम लोगों ने जो है पूरा कंप्लीट कर लिया है। क्या कंप्लीट कर लिया भाई, क्या तो बिल्कुल electromagnetic induction जो आप लोगों का वैद्युत चुंबकीय प्रेरण जो चैप्टर है, ये हम लोगों ने पूरा खत्म कर लिया है। और इसी के साथ आज की इस क्लास को मैं खत्म करती हूँ। मिलते हैं हमारी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बच्चों।